माइक लेने की पुड़ा जल्दी ना किजिएगा क्यूंकि QA राउंड है वो बाद में शुरू होगा तो सबको बाद में जितने प्रश्णा है वो उचित जवाब देने का प्रयास हमारे गेस्ट करेंगे तो पहले उनका जो भी उपनिंग स्टेटमेंट है और यह सब देंगे बाद में गवरो जी भी जूड़े है अंकुर जी भी जूड़े है तो उसके बात करेंगे क्यूंकि सब्सक्राइब क्या होता है कि बहुत सारे तकलिफ आ जाती है स्पेस में प्रिकल देने के बाद उपर गलत तरह के वीडियो चिपका दिये जाते हैं और सब इस्यूस होते हैं तो कोई बुरा मत मानिएगा आप सबसे हमें बहुत प्यार है पर आज कोड़ा हमें वो बचा क सब्सक्राइब करने के बाद और हमारे वीचार इतने मिलते हैं और कुमार जी इतने soft spoken है और बहुत प्रेक्टिकल व्यक्टी है और बहुत अच्छा काम कर रहे है बैग्राउंड में तो कुमार जी को कहां से प्रेणा में दी और क्यूं आपने सोचा कि भई अल्रेडी जो सेंटर में तथा कती थे क्रास्टवादी और हिंदुवादी सर का जो ट्वीटर पर सुने दिता है पार्टी तो के लाइप नहीं तो उसको परित्याग करके आपने कुत नहीं अनिर्मार करने का आपको वीचार कैसे है जी हर्दीक जी ये कहानी बहुत लंबी तो नहीं है क्योंकि काशी विद्वन्स में जो कॉलिडर के नाम पर जो विद्वन्स हुआ है वहीं से मेरी भी आखें खुलनी शुरू है आई थिंक संदीब जी का भी वही सेम कहानी है तो प्रेना क्या आप सब की तरह से हम भी जो है बड़े ही प्रकर समर्थक थे और काफी मेहनत की थी हमने भी वैगराउंड में हमें साब वैगराउंड में हम काम करते हैं फ्रंट पर कभी नहीं कहलते लेकिन काफी हमने महनत किया था इस तो 14 में और 19 में भी लेकिन वही कासी मेरे लिए ट्रिगर पॉइंट था और वहीं से जो है बहुत सारे मास्टर स्टोक वादियों का भी भेद खुलने लगा तो वही मतलब एक के ऊपर प्रते प्याज के त्रिखिरकों के तरह प्रते खुलती चली गई और उसके सबसे बड़े हमारे प्रणा सोत बने संदीब देव जी जो कि प्रवाह के उल्टा जाते हुए उन्होंने प्रते खोलनी जारी रखी और हम तो हम तो हम ने सुचा कि ये देवी कृपा है कि इनो ऐसे इस्थिती में जहां हमारे पास कोई चारा नहीं था हर जगह ये प्रस्णूर सता कि विकल्प क्या है तो एक विकल्प उठकर एक सामने आया है तो हमें लगा कि वही या कोई तो है जो कम से कम सत्य के लिए खड़ा होने का प्रयास कर रह है और आप सब लोगों का सव्योद के लग रहा है कि हम लोग विजय यवश्य होंगे सनातन हमेशा विजय होगा इसमें हमें कोई संद्य नहीं अंदेरा चुटेगा बस इसी के साथ बहुत बहुत धंगनेवाद मैं से पुशने के लिए एंड बैक टियो इसमें में मेरा फ पर शोवेश जिस दिन अकलाग की मिल्टी पर रोना आया तभी से शुरू हो गया था मन के अंदर एक अलग सा भाव की नहीं कुछ तो गरबढ़ है फिर दीरे-दीरे बढ़ता गया और बढ़ा तो इस लिए बढ़ा कि हमारे हाथ में कुछ नहीं रहा था तो मैंने तो पर शुरू हुआ है तो आप जूड़िये और मज़ा आएगा हम लोग बाते करेंगे लाइक मैंने लोग तो मैं एक और अकाउंट से मैंने जूड़ा फर्स ताइम और फिर क्या हुआ कि मैं आया तो काफी लोग को मालूम भी पड़ा तो तो बेसिकली फिर जब मैं नहीं तो काफी बीजेपी वाले मित्र गवर्नते बहुत सारे है आज भी है उनके लिए बहुत सम्मान है मेरे मन में तो वो लोग जुड़ना शुरू है तो प्रत्तों स्पेस नहीं नहीं शुरू होए तो बहुत प्लीच वाले बहुत प्रप्रॉब्लम वाले उते बड़े- से प्त्राइबितली पूछता था कि यह तो क्या हो रहा है यह हो रहा है तो मुझे वह कहानी सुनिया na वो उतार अट नहीं ऊपर बैठ जाता है ससा बैठ जाता है ट्रैबिट और या तो मंकी जो भी था और वा उनजीर का लेकर कि वह चलता रहे गा अंजीर चाने का ट्रा बहुत अच्छे मित्र है, बहुत गनिष्ट मित्र है, और वहां से जो information gathering हो रही थी, बहुत ही shocking थी, बिपस्त थी, और उस पे इन लोगों का, जैसे इन लोग ये जवाब हीन हो गये थे, और किसी को भी बोले नहीं दिया गया था, एवन एक संदेशा मिल गया था, उनकी पार्टी की और से, कि इस विशे वस्तु पे कोई बात ही नहीं करेगा, तो मेरा वो मेरी लाइफ का टर्निंग पॉइंट था, और मैंने फिर खुले आम प्रशना पूछना शुरू कर दिया, और जब मैं बोलना शुरू किया, तो मैं तो यानि बहुत बविशे वर्तमान बहुत कुछ जानता हूँ, तो प्रशना भी ऐसे आते थे, जिनके इनके पास सवाल भी कभी नहीं सुने होगे, तो हाँ फिर लोग कि जवाब तो मेरा, लोग सटकना हो गए, दूर भागने लगे मेरे से, तो मुझे मालूम पढ़ गया कि भई, ये तो बहुत बड़ी दिक्कत वाला है, और तो मैंने फिर मेरा मन तो ऊट चूका था, और मैं ये मेरा अकाउंट वापिस आने के बाद भी मैं इतना आटेच नहीं कर पा रहा था, क्योंकि हमारे रग रग में खिंदुतों का भाव है, और जब तक उस पे काम नहीं करते तो हमें मन को शान्ती नहीं मिलते, और सिर्फ क्रिटिसाइज करने से कोई कंस्ट्रक्टिव काम जैसे आप इनको जोइन हो जाओ, और यहीं सही रहेगा, अंदर से ही लोग थे, और मैं जब सबसे बात की, काफी लबी-लंबी बात हुई, मेरी कुमार जी की, सतिष अन्ना की, और अंकुर जी की सबकी बहुत लंबी बात हुई, और मैंने जाना, कि नहीं, यह हमारे लाइ जी जुड़े हैं, बहुत प्रखर प्रवक्ता है, और उन्होंने ग्राउंड पे हिंदू हीत के लिए बहुत कारिये किये हैं, और उन्होंने भी अपनी जीवन की आहुती दी है, बड़े लंबे समय से, डॉक्टर प्रवीत दोकडिया जी से जुड़े हुए है, जी जी बोलेंगे तो हमारे अहुबाग्यों होगा है, जो सब्ता आने के बाद हिंदू बने हैं, उनको धरा तल्प का कुछ भी नहीं पता होता है, और उनको शायद उनके बाजुवाला भी नहीं जानता कि ये हिंदुत्व के लिए काम करते हैं, ऐसे कुछ नकली हिंदू जो अगर कल सरकार बदल जाती है तो शायद कॉंग हम आज भी वरतमान की सरकार ने हमारे सपनों के जो तीन विशे थे, उनमें से जो दो पूर्ण किये समझिये, कि हां हमारे लिए श्री राम मंदिर का निरने, हम चाहते थे कि वह निरने संसत से हो, लेकिन वो सर्वोच्चे नयाले से किया, ठीक है, दूसरा कश्मीर के नहीं क्यों नहीं हो, उन्होंने पूरे किये, शायद को कॉर्मन सिभील कोड भी पूर्ण करेंगे, लेकिन हमारे मंदिरों के अधिक रहन के बारे में, इस देश में माइनोरिटी का कोई डेफिनेशन बनाने के बारे में, बहुत सारी बाते हैं, जिनके उपर हिंदू हो रहा है, और उसकी आवाज जो उठाएगा, उस संगटन के साथ हो अटैज होगा, राजनेतिक संगटन जो बनेंगे, उनमें भी डिवाइड ना होते हुए, जो प्रकर राश्ट्र वक्त और कटर हिंदू स्ववादी उम्मीदवार होंगे, उनके साथ ही जाना चाहता है हम सब लोगों को, इसी लिए मैं सुशील जी पंडित जी को बहुत मानता हूँ, वे एक ऐसे व्यक्ती है, जो सही को सही कहते है, गलत को गलत कहते है, बहुत सारे 2014 के बाद नए नए बने हिंदू, उन्होंने जब किसी की गलती दिखाते हैं तो बड़े व्यतित होते हैं, उनको लगता है कि किसी के विरोध में जा रहे हैं, ऐसे नहीं रहता, कोई भी व्यक्ती परफेक्ट नहीं है, उसकी जो सही चीजे हैं, उसे सही कहना चाहिए, जो गलती है, वो ध्यान में लाकर देनी चाहिए, ताकि करेक्शन्स हो, और अगर करेक्शन्स नहीं होते हैं, तो उस गलती को बदलना चाहिए, उस व्यक्ति को बदलना चाहिए और सही व्यक्ति उस थान पर लाना चाहिए तो कृपया आपने बहुत बहुत अच्छा स्पेस रखा है और आप सभी भूमिकाए अदर्श रखते हो हम आपके साथ है और राजनीती में भी एक से ज्यादा हिंदुत्वाजी दल होने चाहिए ऐसा मेरा भी विचार है क्योंकि राष्ट्रिय स्वयम सेवक संग जहां पे हम भी तैयार हुए वह खुद भी कहता है कि हिंदुत्व के लिए पहला संगठन राष्ट्रिय स्वयम सेवक संग नहीं है हिंदुओं के लिए एक में वन और उनली संगठन राष्ट्रिय स्वयम सेवक संग नहीं है हिंदुों के लिए राश्ट्रिय स्वैम सेवक संग से पहले भी बहुत सारे रुशी, मुनी, अखाडे, मठ, आरिय समाज रहे है साथ में भी कोई रामकुष्णा आशरम रहा है, स्वामी विवेकानन्द मिशन रही है बाद में भी कोई स्वाभिमान भारत हुआ है, आर्ट आफ लिविंग है ऐसे बहुत सारे संगटनों के साथ समनवे रखके हिंदु राश्ट्र के लिए काम हम सब करते है तो अगर राश्ट्रिय स्वैम सेवक संग की यह भूमी का है तो राजनीती में ज्यादा हिंदु तुवादी संगटन होने चाहिए इसकी एक तरीके से पुरस्कार राश्ट्रिय स्वैम सेवक संग करता है और हमें राजनीती में भी हिंदुओं को एक से ज्यादा ओप्शन्स चाहिए सपरदा होनी चाहिए कि कोई ज्यादा बड़ा हिंदु तुवादी है और कोई सच्मुच में हिंदु तुवादी उम्मीदवार देता है और हर वयास्कबीट पर चाहे वो विधान सबा हो चाहे वो संसद हो वहां पे ऐसे ही लोगों को रखता है ऐसे ही विधायक बनाता है, मंत्री बनाता है, मुख्य मंत्री बनाता है, सांसत बनाता है, प्रधान मंत्री बनाता है, राष्ट्रपती बनाता है, उसे ही सब लोगों का वोट जाना चाहिए, सिरफ वोट डिवाइड होने से डरिये मत हिंदू समाज भी अब मैचुरिटी से क ले सकता है हारदिक जी आपका बहुत बहुत अभिनंदन आपके साथ बना हुआ हूँ जैश्री राम हरहर महादेव जै माभवादी आपको प्रात्मिक जो अभी भाशन है उसको हम कंप्लीट कर ले बाद में क्योंकि फिर ग्लीच अल्री आ रही है कुछ और प्रब्लेम्स भ करें और वहां से देखें अगर आडियो क्लियर होती है नहीं तो कुमार जी शायद आपसे बात करी रहे तो फिर से मैं आता हूँ कि बंगाल के बाद जो हुआ तो मेरी आखे खुल गई और मैं अलग डंग से सोचने लगा ये नीचे केतन भाई आया है केतन भाई जिनको मैं जानता हूँ ट्विटर पे बड़े लंबे समय से जानता हूँ और इन लोग को भी मालूम है कि शुरू से हमारा काम सिर्फ हिंदूत्व के लिए रहा है ना किसी पार्टी के लिए ना किसी व्यक्तिक विशेश के लिए हमने कारिय किया है हमें लगता था कि जिस इटालियन सरकार के क्लचिस में हम पसे है उसके लिए यहाँ कारिया करना उस समय पे जरूरी था पर हमने कभी नहीं सोचा था कि कुछ कारिया ऐसे होंगे जो हिंदू अहित की और ले जाएंगे हमें और उसकी वज़न से अहिंदू जो हमें बताया गया तभी सावर करजी की और से कि ना हमें मुझे मुझे मुसलमानों से डर लगता है ना इसाइयों से लगता है अगर मुझे डर लगता है तो अहिंदू हिंदू उसे लगता है तो वही अभी हो रहा है वैसा हमें प्रतीत हो रहा है और वो हमें प्रैक्टिकली अब तो दिखना शुरू हो गाए मेरी उस समय पे ही यानि आप समझ लिजिए कि 2017-18 के आसपास कोई दिल्ली से जो हिंदुवादी पत्रकार है उनका फोन आया था और बड़ा लंबा बारता लाफ हो आप वो बता रहे थे कि यह सचर कमीटी रिपोर्ट तुमको अर्डिक मालूम है यह तो चार गुना इंप्ल मेरी डॉक्यूमेंट्स और मेरे लिए बोलने को भी कुछ नहीं बचा था इसे पढ़ाएंगे उनके वहां पे डॉक्टर अलग रखेंगे वहां पे पूलिस वाले अलग होंगे उनके वहां कलेक्टर यानि स्टेट विदिन स्टेट का डेवलोप्मेंट हो रहा था और जै करोड का भार हम उचकने वाले हैं नहीं और जो लोग ने बैठके जो अपना जो जिहादी मालसिक्ता है उसको नहीं छोड़िये और फिर भी ये लोग मालूम नहीं क्यों ऐसा कर रहा है कि उनको मेंस्ट्रीम किया जाए और जब भी मेंस्ट्रीम हो है तो याद रखे कि जि संदिर जी से फिर से सुनना चाहेंगे अगर उनका ओडियो का इश्यू रिजॉल हो चुका हो तो संदिर जी आप सुन पा रहे हैं अभी थांक्यो हार्दिक जी आपने ये स्पेस रखा और मैं स्पेस पे कम सक्रिये हूं तो थोड़ा कहिए कि मैं विलकुल नया नया ही हू कम एक दो तीन एक स्पेस पे मैंने भाग लिया है या पर जो एक वो कलब हाउस होता है तो ये अच्छा कि आप लोगों ने रखा है इसके लिए हम सभी हिंदू का बहुत धन्यवाद करते हैं कि एकम सनातन भार सब की अपनी पार्टी है और सब अपने अपने तरफ से प्र प्रयास कर रहे हैं कि इसको हम हिंदू तक ले जाएं हिंदू तक एक मैसेज दें और जो प्रयास है वो प्रयास है कि जो आजादी के बाद से हिंदू हितों के मुद्दों को कभी अड्रेस नहीं किया गया हिंदू को ये बताया नहीं गया कि ये तुम्हारे मुद्दे हैं ये देखो तुम्हारे लिए ये मुद्धे हैं ये पहली बार इस पार्टी ने कुछ सिध्धान सामने रखकर ये कहा है कि ये तुम्हारे मुद्धे हैं तुम कहां भटक रहे हो हिंदू को हमेशा बर्ग लाया गया जातियों में बाटके जब भी आप देखेंगे कि जाती ठंड़ा पढ़ने लगता है हिंदू समाज एक होने लगता है फिर से जाती बाद उभाड दिया जाता है चाहे वो आप मंडल कमिशन के रूप में लें जब उसको बनाया 78 में फिर जब उसको लागू किया या फिर सेष्टि एक्ट को लेकर आप देख लें पिर आप देखें कि अलग अलग जातियों को लेकर जो जीतने अभी बाला कृश्टन कमिटी बना दिया अब हमारे जाति में फिर मुस्लिम इशाय लाने का प्रयाबधान जो है OBC कहा जाता है OBC करके हिंदूओं को लड़ाया गया पर OBC में मुस्लिम मेसायों को कितना वरा भाग दिया जा रहा है ये सब हिंदू समाज से एक तरफ से अंधेरे में हिंदू समाज का बहुत वरा हिस्सा जानता ही नह हितों की पार्टी है पर भाती जनता पार्टी ने सुरू से अपने स्टैंड क्लियर रखे गलत पहम हमें हुई अगर हम देखते हैं अल्फ संख्यक आयोग की बात देखें तो समीधान यह जो वेवस्था आप देख रहे हैं यह एक पैरलर वेवस्था है यह समीधान की वे ही नहीं है समीधान ने अल्फ संख्यक बहुत संख्यक से खुद को दूर रखा था और समीधान सवा में जब शुविधा देने की बात आई तो सरदार पटल ने का है स्टी स्टी के लावा किसी को नहीं मिलेगा लेकिन यह लेकर आए और आश्चर की वात है कि यह कॉंग्र तो वे बीज रोपा था बाजबेईक जी और इसमें जन संख के नबे नबे सांसत थी जब यह बात किया गया तो उस समय के ग्री मंत्री से चोदरी चरांग सिंग के पास गए और उनने कहा कि यह क्या किया आप लोगोंने ये तो इस तरह से आप हिंदूओं से सिक्ष को अल कि बात है और ये बलाजमदों की बायोग्राफी में है मैंने कहीं इदर उदर नहीं पढ़ा है बायोग्राफी में उन्होंने कहा आपके नबे सांसद हैं एक सांसद भी इसके वीरोध में बोलता तो मैं इसको खारिज करने वाला था लेकिन एक सांसद इसके वीरोध में नही तो राजीव गांदी की सरकार जब आई को लेकर आप देखें कि बाक्प एक्ट में जो पहली बाहस हो रही है उसमें भाजपा के एक सांसद हैं कर नाम मैं भूलना हूं हिंदू सांसद हैं तो बाहस था कि अब बाक्प में 30 साल के लिए मुसल्मानों को यह राइड दिया जाए मतलब जमीन जो लैंड पे उनका अध लिकार दीजी यह कौन मांग कर रहा है भाजपा का सांसद है आप फिर उसका देखिए नकभी के बयान देखिए साहनवाज के बयान के बयान देखिए साहनवाज कॉंग्रेस को कह रहा है कि आप ठीक से लागों नहीं कर पा रहे हैं 2019 के बयान से पहले हम इस सा के बयान सिर्व एक दो पार्टी को दोस्त दे दे हम उससे काम चलने वाला नहीं सारा पॉलिटिकल पार्टी प्रो इस्लामिस्ट और एंटी हिंदु है कस्मीर के मामने में देखिए कस्मीर में हम नरसंगार भारत में अकेली बत्तब अपने ही देश में सरनार्थी का दर्द क्या होता आए कस्मीरी पंडित बता सकते हैं उस वक्त भी सत्ता में कौन थे आप देखिए बीपी सिंग और भाजपा बाहर से सपोर्ट कर रहे थे 85 सांसत थे उसके और मुफ्ती के विरोध में कि मुफ्ति गिर्मंत्री नहीं बनेगा भाजपा का एक वी संसत का विरोध नहीं है उ आरोप लगता है कि बाजपी कि नहीं सो करोर रुपे दिये थे मुफ्ति को खरा करने के लिए तो उसके लिए काम किस ने किया तो नाम आता आजी डुवाल का और वो आपको आजी डुवाल की का ऐसे ही नहीं आप उसके दुलत की किताब में उसको पढ़ सकते हैं दुनों एक टीनायन में वो राममंदिर पर सवार होते हैं अब उसके पहले अस्ची में भादपा बन चुकी है अस्ची में भादपा का जो प्रताम उसके अस्थापना हुई बंबे का अदिवेशन था जैसे हम लोग अभी हरद्वार में रखने जा रहे हैं तो प्रताम हिंदू हटाने के लिए संसद में उनको भी लाता है देश भर में आंदोलन करवाते हैं जो आदमी हिंदू सब्द का भी रोदी है वो भाजपा के प्रतम अधिवेशन का द्यक्ष होता है तो भारत ये जनता पार्टी ने कभी भी हमें धोका नहीं दिया हिंदू को हिंदू ने धोका खाया है भाजपा के उस कालनेवी स्वरूप से कि जब उनको लगा कि जब भी उनको लगा कि अब हम उठने ही शक्तित हिंदुत तो नहों ने पकर लिया जैसे आज देख लिए अब उनको करनाटक हारने का डर सता रहा है एकम सनातन भारत अपने साब सब सिध्धान गोसित कर रही है तो दस साल अब होने को है उनको पूरे मैजूरिटी है आज हम इसा बैठा कर रहे हैं कि हम यूसी सी लेके आएंगे मतलब हर बार हुए हिंदुों को धोका देते हैं नवासी में रामंदिर आंदोलन जब असवक चिंगल जी ने कहा उनको और रामंदिर आ सामिल हो गए मुझे असवक चिंगल जी ने एक बर बताया था और इस बात की पूश्टी आपको तोगडिया जी भी कर देंगे तो जब यह बाबरी टूटा तो बाबरी जब टूटा तो असवक सिंगल जी को बहुत ज़्यादा मानित किया संग और भाजपाने अंदर की को कमीटी थी उससे बाहर किया उनको उनका कहना था यह तूट गया तो हम आगे वोट कैसे लेंगे और आपने तो तो आप इसको तोड़वा दिया तो आप कमीटी से बाहर रहे यानि भाजपा का हमेशा हिंदूों को बरगला कर वोट लेना रहा इससे और असपस्ट होता है और जब हम लिबराहन आयोग की रिपोर्ट देखते हैं तो लिबराहन आयोग की रिपोर्ट में देखे हैं अडवानी हो बात पे सब इसको कलंक कहते हैं और कलंक कहने वाले एक आएक अब राम मंदिर पे अपना कॉपी राइट लेकर आ जाते हैं तो बराश्चर होता है न भूमी पूजन एक बार हो चुका है बुटा सिंग रा और राजी गंधी किसा में हो चुका वहां फिर से भूमी पूर्जन कड़ाने के लिए प्रकट हो जाते हैं तो हिंदू को वो बार बार चल रहे हैं और वो बता भी रहे हैं हिंदू खुद धोका खा रहा है उसकी है कि उसको जाना कहा है कहां पहुंचना है और ये पॉलिटकल पार्टियों ने उसके साथ जो किया है हिंदू ने गांधी को अपना नेता मान लिया गांधी ने मौपला माला बार में नरसंगार करा दिया भारत के विभाजन करा दिये हिंदू ने नेहरू को नेता मान लिय नेहरू ने हुन्दू कोड़ बील हिंदू के साथ जो कस्मीर का की समस्या जो इतनी समस्या दी उसके वाथ हिंदू बाहर आय तो दक्चिन-पन्ती का जाता प्राम हम दे राप के पाकिस्तान में रौ के जिन्टों को साफ करवा देता है, वो हमारे लिए दक्षिन पंती था, उसके बाद हम फिर आते हैं, भाजपा का इस्तितिया आपने देखी लिया, किल्फ तंख्या गायोग पहले लेकर आती है, मंडल कमीशन लेकर आती है, उसको एक मुसलमानों के लिए है भारत एक सेकुलर देफ है इस देफ में एक पंथ के लिए कोई कमिटी नहीं बन सकती लेकिन आप देखिए वही मोधी फरकार सच्चर कमिटी लागू करती है धरादर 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 यह जो आप बजीफा देख रहे हो यह 40-40 जनाय देख रहे हो आप यह सारा सच्चर कमिटी की संस्कति है 31 मार्च 2019 को संसद में सच्चर कमिटी की रिपोर्ट रखी गई कि हम इनने को क्रियानवीद कर चुके हैं इनने को हम लागू कर चुके हैं उसके आद बिसनु जन गए कोट में उन्होंने अलप संक्या कायों को चुन दिमों को बचाना जरूरी है तो कोट ने पूछ लिया कि कोई कोई आधारत होगा यह कमजोड है तो वही सच्चर कमिटी डिट्टो को वाँ फुलिस टॉप बदले चारी कर दिया इतना बरा दोगलापन इतना बरा धोगा हिंदु समाज के साथ कि आप 12-1200 लोगों को आई शिविल सर्विसे में धाई परसेंट है मुसलिम और एकार एक सॉला के बाद आप देखिए पांच परसेंट हो गए आप से चार पांच साल में डवल कर दिये तो अगर हम 67 साल इस पार्टी को सत्ता में दें तो हमें तो खतना कराना पड़ेगा गोल टोपी पहनना संभीधान में ये प्रावधान है कि आप SCST में कोई और SCST में नहीं आएगा SCST में मुस्लिम और इसाईयों का इसाई सुप्रिम कोट गए थी इस अधिकार को मांग करने के लिए और जिसको संग की पत्रिका औरिगनाईजर मनमुहन सरकार के समय लिख रही थी क्रिप्टो क्रिश्चन चीफ जिस्टिस इंडिया जो थे बाला क्रिश्चन अब एक एक वो संगी हो गए और उनके अध्यक्स्ता में एक पैनल गठीट कर दिया स्टी में ज़रा ढूंडिये कि मुस्लिम और इसायों को कैसे हम पादे दे सकते हैं प्रदान मंतरी बड़े गर्व से काते हैं OBC में हम सतर सतर मुस्लिम जातियों को हम अपने गुजरात में आज तक गुजरात से बाहर नहीं निकल पाए वो भले प्राइम निस्टर हो जाएं मंता बनरी जी पूरी पुरी पुलिस फोर्स की ट्रेनिंग में भरती है मुस्लिमों को OBC में तो आप सोचकर देखिए कि कल ठाने में कल डंगे होंगे तो ठाने में केस लिखवाने जाओगे मुस्लिम उपर सिकात लेके जाओगे SP कलेक्टर मुस्लिम और अब कलेजियम खटम करके वो मुस्लिम को भरना चाते हैं खुद किरन रिज्जी का बयान है कि अलसंख्यक इसमें नहीं है SPST में नहीं है तो हिंदू कहां जाएगा हिंदू के बच्चे किदर जाएंगे और आज जो सबसे ज़्यादा भारत की नागरिकता हिंदू ने छोड़ी है इसी के इनी के कारकाल में हिंदू इस दुज़सा को भोग रहा है लेकिन हिंदू को एक ऐसी अफिम चटा दी गई है कि हमको राम मंदिर दे दिया 370 दे दिया जो सरकार राम मंदिर को अठकाने की बार बार कोसिज करती रही उसके नाम पे राम मंदिर दे दिया का बिलफार रहे है राम मंदिर पर सुप्रिम कोट का फैसला क्या है राम मंदिर पर सुप्रिम कोट उस जो जिसको विवादित जमीन कहा गया धायेकर उस धायेकर को 2010 के इलावाद हाई कोट के निरने को ही तो उसने एजिटिज लागो किया है तो हम क्या कह सकते हैं 2010 में सोनिया और मनमोन ने फैसले दिलवाए थे जब हम यह नहीं कह पा रहे हैं तो अभी कह से कह रहे हैं कि मोधी ने फैसले दिलवाए सिर्फ जमीन के डिविजन को उन्होंने अलग किया कि धायेकर के अलावा जो जमीन था वहाँ पर उन्होंने दो हिस्से किये थे इसके वज़ में इन्होंने पांच एकर अलग दे दिये हैं फैसला धायेकर पर तो वो धायेकर वो हिंदू को ही मिला था तो जब धायेकर इलाहबाद हाई कोट के 2010 के फैसले को ही एजिटी सुप्रिम कोट रख रही है तो मोधी ने कैसे दिलबा दिया फिर मनमोहन को आप सरे क्यों नहीं दे रहे हैं मनमोहन को भी सरे दे जिजिए और फिर आप याजका करता को आप देखिए 2019 का चुनाओ था 2019 का चुनाओ था उसमें हिंदूों को ठगने के लिए ये फिर एक याजका डालते हैं सुप्रिम कोट में कि उस जो बिवादास्पत जमीन इसको रहने दीजी आप जो बिवादास्पत नहीं है 66 ठेकर जमीन वो हमें दे दीजिए ताकि हम कुछ बना सकें और याजका करता को जो डेली हीरिंग की मांग कर रहे तो उनको तीन साल तक लटकाया गया सरकार जबाब नहीं दे रही थी जैसे अभी कासी ग्यानवापी 36 पे जबाब नहीं दे रही है रोज इलहाबाद हाई को डपट रहा है कि आप जबाब नहीं दे रहे हैं आप नो क का डाली कि वो जो धाई एकर जमीन है वो रिलेटेड पार्टी को लोटा दिया जाए जिस धाई एकर जमीन का अधिगरा ने किया निर्समाराओ की सरकार ने उसको लोटा दिया जाए रिलेटेड पार्टी को यानि फिर उलजाने का प्रयात जिस वेक्ति ने उलजाया जिसकी सरकार ने बुल जाया उसको हम रामंदिर का स्रे दे रहे हैं यह तो राम के साथ द्रो हम कर रहे हैं इतना वरा पाप कर रहे हैं लेकिन रामंदिर मोधी जी ने दे दिया तो अगर रामंदिर मोधी जी ने दे दिया सुप्रिम कोड के फैसले मोधी जी करवा रहे हैं तो अभ पर वह जबाब आपको नहीं देंगे, तो ये हमें सच हिंदु समाज को बताना पड़ेगा, बिरोध जिलना होगा, लेकिन कभी इंद्रा, राजीव, नहरू, गांधी का बिरोध करने वाले को भी बिरोध जिलना पड़ता था, लेकिन बिरोध जिलने वाले सच सावित हुए तो बिरोध जिलना होगा लेकिन हमारा जो प्रतम प्रयास होना चाहिए कि हिंदूओं को बताएं तुम्हारे मुद्दे क्या है हम तुम्हारे सिध्धान्त और सिध्धान्त का मतलब है हम इस पे अटल हैं हम प्रान दे सकते हैं हम इससे बदल नहीं सकते हम उद्देश सिमाल हिंदु समाज के साथ आप जो कह रहे हो उस भरोसे को दिखाते हैं और हिंदु समाज के अंदर ये आप यह बरोसा जगा पाओ कि आपके यही मुड़्े है तो मुझे लगता है आधी लडाए आप जीत जाओगे बाद में अप चुनाओ और यह सब जीतते रहोगे लेकिन हिं क्या है तुम्हें जातीयों में बांट के कैसे खतम किया गया है और हिंदुत्य के नाम पर तुम्हें हमेशा ही गुमरा किया गया है 370 आप का रहे हैं 370 मोधी जिलिये आए अब 370 में फिर से डुमिसाइलेक्ट है एक अगरीकल्चर सर्टिफिकेट जोड़ दिया है तो 370 ज सबस्थिजब जो नदी मर्ग नरसंगार हुआ था उसके वाद 2022 में सबस्थे ज्यादा 29 मारे गए हैं टार्गेट किलिंग में तो 370 जो आप कहा रहे हैं तो टार्गेट किलिंग का भी तो जवाब देना हो गया 19 हिंदू मारे गए हैं और 2022 में एक और हिंदू संजे मर गए हैं 20 मर चुके हैं अभी तक टार्गेट किलिंग में और जो मर रहे हैं उनके पक्ष में जो लोग उतर रहे हैं उनके कहा जा रहा है शैलरी काट दूँगा उनको कहा जा रहा है कि आप बोल नहीं सकते सोसल मीडिय पर जाके वरना यह राम्मंदिर Imre 1070 का यह जो धोखा गांधी के नील आंदोलन वाला धोखा है नहरू के अजादी दिलाने जैसा धोखा है इस धोखे से अगर हिंदू समाज को बाहर निकाल सकता है तो वो हिंदू समाज स्वता जो लोग जागरुक लोग हैं सनातनी है वो इसे निकालने के लिए एक मंच बना है एक पॉलिटिकल पार्टी बनी है एकम सनातन भारत यह हर सनातनी की अपनी पार्टी है उनका अपना यहां कोई भी आला कमान नहीं है कोई भी नहीं है जो कॉंग्रेस को तो कहते रहे गांधी परवार और यहां दो गुजराती मिलके सा पट दिया जाता है एक सांसद बोल नहीं पा रहा है सांसद में आपके 6-8-8 हिंदू के गले काटे गए अभी अनुपुर के बाद एक सांसद आपका हिंदू है जिसने बोला होके उठके कि महोदे देश में यह भी हुआ है दो मिनट मौन रख लेते हैं जब एक सांसद हिंदू है नहीं जो आपके लिए आवाज उठाए तो कैसे हिंदू पार्टी हो गई इसलिए आईए एकम सनातन भारत की को हम लोग हर हिंदू का अपना हर सनातनी का अपना पार्टी बनाए इस अवियान को बढ़ाएं और यदि हम हिंदूों को उनके लक्ष समझा दिए ह हिंदू को समझा दें कि तुम्हारे मुद्दे क्या हैं तो हम आधी जाराई जीत जाएंगे इतना इची के साथ मैं अपने वानी को विराम देता हूं आप सब का बहुत बहुत धन्यवाद धन्यवाद संदीव जी आपके अनुबव आपका संगर्श और यह हमारे ज्यान में है सायर संदीव जी का उनलाइन हुने का भी समय है तो कम समय दे पाएंगे वो उन्होंने पहले ही बता दिया था पर जितना भी समय वो दे पाए वो सही वे हमारे काफी सारी आखे को नहीं किसी ने क्या वह तो मुझे बहुत ऱंबे समय से ग्या थै और इसके साथ अन्कुर जी भी जूड़गे और सुषिल जी आज हमारे की स्पीकर है वर कुर जी तो हमारे तारान सार मुझे तो अभी लग रहे है कि अगर हमारी आगे वाली पीडियों को बचाना है तो हम में अंकुर जी के दिखाईवे मार्क पे चलना पड़ेगा और सब को साथ में मिलके एक स्वतंत्र हिंदू की लड़ाई लड़नी पड़ेगी यह सही में दुरबाग किया है कि इतने सालों बाद भी हिंदू का संगर्ष कम नहीं होता और बहुत दुख की बात है कि जो कश्म पाइस के जरी हमें सब मालूम पड़ा और जिसको बहुत ही सजे हुए अंदाज में बहुत ही प्रकर तरीके से मीडिया के सामने लाना सब जगा बात करना और अपने भाव के साथ जो पीड़ा मैंने सुशिर जी के बड़े लंग्वेज में देखी है उनकी आवाज में दे सबसे घ्यानी लोग क्योंकि कश्मीर का योगदान बहुत सारे च्षेत्रों में बहुत ही ज्यादा है वो जब फिनिश हो गया पिछले 50-70 साल से तो कश्मीर से कुछ नया इनोवेशन हुआ हो या संस्कृति के लिए कुछ किया हो जो शैवत्य का गड़ है वहां पे कुछ नहीं बचा और उसी हालत में उसी लड़ाई में जहां पे लोग अभी बात भी नहीं करें कि पाकिस्तान भी हमारी भूमी थी बढ़ा कश्मीर हमारी आज भी भूमी असी बात तो एक लिस्ट हो रही है और उस सब्पक्पे भी रखने में सुशिर जी का बहुत बड़ा यो इसको एकम सनातिन भारत की स्थापना के लिए बहुत-बहुत बढ़ाई और शुब कामना है मुझे हार्दिक जी ने संपर्क किया इस ट्विटर स्पेस पर संभाद के लिए हार्दिक जी आपका आभार मैं सुन रहा था अब तक जो कुछ कहा गया इस विशए में कुछ बातें साफ होना बड़ा आवश्यक है और ये हमारी देश की जो राजनेती की आत्रा रही है उनिस सो सेंपालिस के बाद और उसमें जो कुछ पड़ाव आए हैं उनको ध्यान में रखते हुए हमें आगे का मार्क देखना होगा देश में हिंदू की क्या स्थिती है उस पर तो जिन्ना को भी तरस आ गया था 1946 में जब विभाजन हो रहा था और कॉंग्रेस का पाखंट चल रहा था कि इस देश का विभाजन नहीं होने पाएगा जब जिन्ना ने ये कहा था कि मुसल्मानों का प्रतिनधित्व मुस्लिम लीग करती है और कॉंग्रेस एक हिंदू पार्टी है तो कॉंग्रेस ने 1940 में ही उधर लाहॉर में मुसलिम लीग का ये संशोध ये पास हुआ एक रेजलूशन कि हमें पाकिस्तान चाहिए क्योंकि मुसल्मानों का हिद कॉंग्रेस के हाथ में सुरक्षित नहीं है क्योंकि कॉंग्रेस एक हिंदू पार्टी है तो कॉंग्रेस ने हाथों हाथ अपना अध्यक्ष मौलाना अब्दूलकलाम आजाब को चुन लिया और कहा कि देखिये साहब अब हमारा भी अध्यक्ष एक मुसल्मान है और ये मुसल्मान हमारा अध्यक्ष है तो हम अब मुसल्मान पार्टी हो गए और उन्होंने तब जिन्ना को लक्ष करते हुए कहा था कि देखिये साहब वहां तो वो अर्दु ठीक से नहीं बोल पाता क्योंकि जिन्ना को अरदु अच्छे से नहीं आती थी बंबई में पड़े बड़े थे अंग्रेजी मे जादा बोलते थे अंग्रेजी लिबास पहनते थे वकील थे और इधर मुलाना को तो अर्बी आती थी उर्दु में क्या फर्राटेदार तक्रीर देते थे फिर उन्होंने कहा कि ये तो पूरा मुसल्मान भी नहीं है ये तो शराब भी पीता है नजायस भी खाता है सुवर का गोश्ट खाते थे बहुत रुची से जिन्ना और ये हमारा जो अध्यक्ष है ये तो मक्का में पैदा हुआ है शेरवानी पहनता है तुर्की टोपी लगाता है इसको उर्दु तो छोड़िये अर्बी और कुरान कंठस्त है ये कुरान की आयतें बिना लिखे बिना पढ़े बिना किताब खुले देख के बता सकता है तो जब ये कंपैरिजन्स होने लगे तो जिन्ना की और से कहा गया ये कंग्रेस के दिखाने के चेहरे हैं दिखाने के दाथ हैं उस वक्त रफिय अहमत किद्वई हुआ करते थे उस वक्त आसफ अली हुआ करते थे मुरान आजाद के इलावा और भी कुछ कंग्रेस के लीडर्स थे उनको कहा कि ये दिखाने के भर के चेहरे हैं बेसिकली ये गांधी और नेहरू की पार्टी है, बनिया ब्राह्मन पार्टी है और हिंदुों की पार्टी है लेकिन गांधी और नेहरू ये सिध्ध करने में लग गए कि हम हिंदू नहीं हैं किसी भी अंगल से उस वक्त जो पाखंड हुआ वो ये था कि कॉंग्रेस में अध्यक्ष एक साल के लिए चुना जाता था बहुत हुआ तो किसी ने चुनाओ लड़ लिया दो बार चुनाओ दो साल के लिए अध्यक्ष हो गया लेकिन ये मौलाना आजाद खुद गांधी एक साल के लिए अध्यक्ष थे उननिस सो चौबिस में एक बार अध्यक्ष बने एक ही साल के लिए ये मौलाना उननिस सो चालिस में अध्यक्ष बने उननिस सो च्छालिस तक साड़े छे साल अध्यक्ष रहे एक के बाद एक साल लगाता है और ये दशक भारत के स्वतंतरता आंदोलंगा दशक नहीं था ये भारत के विभाजन के आंदोलंगा दशक था और इसमें कॉंग्रेस ये सिद्ध करने में लगी रही के वो एक मुसल्मान पार्टी है उसका एक अध्यक्ष जो है वो मुसल्मान है 1946 के चुनाओं के बाद जब रिजल्ट्स आ गए और ये पाया गया कि अब कॉंग्रेस को पहुमत मिला है 900 से अधिक सीटें जीत गई है और जो कॉंग्रेस का अध्यक्ष बनेगा वो अंतरिम सरकार का अध्यक्ष होगा तब मुलाना आजाद को हटाया गया और नहरू को कॉंग्रेस का अध्यक्ष बनाया गया क्योंकि उन्हें अंतरिम प्रधानमंत्री बनना था और उसका सारा किस्स आप जानते हैं कैसे पटेल बनने वाले थे और वो नहीं बने और उन्हें हटा करके ये एक जो सामराजवादी साजिश थी जिसमें वो अपने गिने चुने लोगों को सत्ता सौंप के जाना चाहते थे और शायद गांधी को ये जतला दिया था मांट बै लेकिन ये पाखंड जो था इसने देश को तूटने से नहीं बचाया सोचा था इस पाखंड के चलते वो देश के मुसल्मान को रिजहा लेंगे देश का विभाजन बचा लेंगे और बाद में इसी गांधी और नहरु ने देश के विभाजन के लिए सहमती दी विभाजन स जानते हुए भी कि देश का मुसल्मान उनके साथ नहीं है, उन्हों ने मुसल्मान को रिजहाना बंद नहीं किया, वो तुष्टी करन से त्रिप्ती करन तक तब भी पहुँच गए थे, आज भी अगर आप हैदराबाद के भाशन में सुनते हैं, कि वो आपको वोट दे ना आपको उनके पास जाना है, और उनकी रजामंदी लेनी है, उन्हें खुश करना है, उनकी खुशामत करनी है, उनके तरले करने है, वो चाहे आपको दुदकारें, दरवाजा आपके मुँपे बंद करें, आपको ये काम करते रहना है, ये जो सनक है, ये सनक नहीं नहीं है, ये सनक चालिस के दशक में कॉंग्रेस पर हावी थी और उनको लगता था कि ये उनकी युक्ति है युक्ति शब्द जो है इस विचार परिवार में बहुत प्रचलित है ये सोचते हैं कि बुद्धि मता का एकाधिकार यदि ईश्वर ने किसी को दिया है तो वो इन्हें दिया है और सभी युक्तियां इन्हें सूजती हैं और उनकी युक्तियों को कोई भाप नहीं पाएगा इनके कहे कुसव आँख मूंद के सुन लेंगे मान लेंगे और उनकी युक्तियां परवान चड़ जाएंगी यही भर्म तब कांग्रेस में था सनातनी कहे जाने वाले महात्मा में था यही भर्म आज के हुवे समराटों में भी है और यह सनक्ति की हद तक है उसके बाद भी विभाजन होने के विभाजन की तरासदी को अपनी खुली आँखों से देखने के बाद भी वो जिस क्रम में बंद गए थे जिन्होंने अपने को जिस विचार से बांध लिया था यह भी एक अजीब मनोविज्ञान है इस पर शायद ठीक से मैंने तो कम से कम नहीं पढ़ा है अगर कुछ लिखा गया है तो कैसे जब आप एक वैचारिक अधिश्ठान के प्रती निष्ट नहीं होते आप दास हो जाते हैं आप अपना विवेक अपना तर्क आँखों से दिखने वाले तथ्य अपना अनुभव जनित ज्ञान ये सब ताक पर रख देते हैं क्योंकि आपको ये नहीं लगता कि आप को गलती स्विकार करनी चाहिए ये कभी मान लेना चाहिए कि आप भ्रम में थे आपको देखने में गलती हुई आपको समझने में गलती हुई जब आप इस अहम में उस गलती पर परदा डालना चाहते हैं उसको नहीं देखना चाहते हैं नहीं स्विकार करना चाहते हैं आप वैसी ही और गलती दोहाते हैं ये ठिठाई एक ठिठरई उसके लिए कौन सा शब्द प्रचले था मुझे मालूम नहीं यह उसकी पराकाष्टा है और आप उसपर कोई भी कीमत चुगाने को तैयार हो जाते हैं यह पहली बार नहीं हो रहे हैं यह उसकी पुनराबृत्ति हो रहे हैं सबसे बडिदी प्रदिक यही है कि ऐसा पहली बार नहीं हो रहा है, यह ऐक Roberto. यह एक कंडिशन यह एक प्रक्रिया है जिसमें से हमारा नेतर्फ जिसे आप हिंदु समाज का नेतर्फ कहें, देश का नेतर्फ कहें, वह गुजरता है, बार बार गुजरता है. तो कश्मीर में जो गलतियां नहरू ने की और उन्हों ने तो एक बार उस गलती को स्विकार करके शेख अब्दुल्ला को हतकडियां पहनाई उसको शासन से निकाला उसको कश्मीर से निकाला और फिर उसको पुनस्थापित किया उसको छोड़ा उसपर कोई मुकदमा नहीं चलाया आप जानते हैं उसपर बहुत गंभीर आरूप लगा करके छोड़ा था और वो आरूप थे कि वो अमेरिका और बिटन के साथ मिलकर या शड़ियंत्र कर रहा है कि कश्मीर को स्वतंत्र गोशित कर दिया जाए और पाकिस्तान से मिलकर कश्मीर को भारत से तोड़ लेने की पूरी साजिश पूरी स्कीम तयार थी इस आरूप में उनको कश्मीर के शासन से हटा कर कश्मीर से हटा कर अग्यादवास में और डिटेंशन में देश के बाहर कभी बैंगलो और कभी दिल्ली में रखा गया उस विक्ति को नहरू नकेवल मुक्त करते हैं बलके जैनरल अयूब प्रेजिडन्ट अयूब के पास कराची जो उस समय के पाकिस्तान की राजधानी थी भेजते हैं और क्या करने के लिए भेजते हैं कि कश्मीर के विशे पर वारता कर ली जाए और कुछ लेकर देकर शांती स्थापित की जाए इसके लिए वो शेख अब्दुल्ला को तयार करते हैं और शेख अब्दुल्ला जाते हैं कराची वो उनके साथ वारताइं कर रहे होते हैं ये क्या प्रभाव पड़ता ये वारता है पूरी नहीं हुई और यहां नहरु जी ने आखें मून ली तो शेख अब्दुल्ला को दोड़े-दोड़े अपना सब बात ची क्योंकि एजेंडा और मैंडेट तो नहरु का था अब नहरु नहीं रहे तो इस पर कौन काम करेगा सब पड़ गया तो उन्हें वापिस लोट के भागते हुए आना पड़ा उनकी अंतेश्टे में शामिल होने तो ये नियती ने देश को बचाया इसी तरह नियती बार-बार बचाती रही 2004 में जो मुशर्फ के साथ बात्चीत चल रही थी आगरा की बात तूटने के बाद वो परवान चड़ जाती अगर अड़ल जी कुने सत्ता में आते 2004 के बाद फिर नियती ने बचाया क्योंकि मुशर्फ के साथ जिन मुद्दों पर एक राय हो गई थी जो बहुत खतरनाक एक राय थी उस आधी पौनी बात्चीत को सत्ता से जाते हुए अटल जी मनमोहन सिंग को सौप गए और मनमोहन सिंग ने उन तारू को वहीं से उठाया और मुशर्फ मनमोहन डायलॉग एक पैकेज डील तक पहुँचा और उस पैकेज डील में भारत को सियाचिन से अपने फौज हटानी थी सरक्रीक पर पाकिस्तान को उसकी मनचाही सीमा देनी थी कश्मीर को एक पीस का एरिया एलो सी को इर्रेलेवंट बॉर्डर घोशित करना ये सब तै था एक चिनाब प्लान था शेर्ड सॉवरिनिटी और जॉइंट मैनेजमेंट इन सब की तज्वीजें जो आपको मुझफर बेग द्वारा ओथर्ड पीडीपी के सेल्फ रूल डॉक्यमेंट में पढ़ने को मिल जाएंगी उस सब को शेह देने वाले पीडीपी को सिर्फ बनवाया ही नहीं अटल जी की सरकार ने ब्रजेश मिश्रा की सरकार थी वो उसको अटल जी की सरकार कहना गलत होगा अटल जी के साथ ये अन्याय नियती ने किया कि जिस आयू में उनको और जिस स्वास्तिकी परिस्थिती मे उनको सत्ता मिली, वो देश के साथ तो अन्याय था ही उनके साथ भी अन्याय था, वो कभी स्थिती में नहीं रहे कि बड़े फैसले सोच समझ कर, जानते बूचते वोगे खुद कर पाते, ऐसी परिस्थिती में ब्रजेश मिश्रा, डी फैक्टो प्राइम मिनिस्टर थे और उन्होंने जैसे चलाया, जो जो किया, उसका प्रमाण ये है कि मृत्यू से पहले कॉंग्रेस ने उनको पद्मविभूशन दिया, वो भाजपा के नाशनल सेक्योर्टी अडवाईजर थे और आटल बिहारी वाजपेईजी के प्रिंसिपल सेक्रेटरी थे, सबसे पावरफ सकते हैं कि वह व्यक्ति अंत में इंडो यूएस नुकलियर डील जिस पर कि वो भाजपा की तरफ से विरोध करने वाले और विरोध का तर्क और नीती और सिध्धन समझाने वाले तीन नामों में से एक थे, अरुम शोरी, यश्वन सिनहा और ब्रजेश बिश्रा, उस पर तैयार किये, भाजपा की नीती तैयार की और आखिर में जाकर पलट गए, और कॉंग्रिस का समर्थन के उन से पूछा कि ऐसा क्या बदला है, इस डील में, कि आपने अपने विचार बदल लिये हैं, तो उन्होंने का नहीं, अब मेरा आकलन दूसरा है, क्या बदला है, कु उस समय जो ये तैय हुआ, फिर नियती ने एक और बार भारत को बचाया, कि ये मुशर्फ मनमोहन डायलॉग आगे बढ़कर क्रियानवित होता, उधर मुशर्फ की सब्ता चली गई, और पहला काम, जर्दारी और उस समय यूसुफ गिलानी हुआ करते थे, प्रधानमंत्र और जर्दारी होते थे, राश्रपती पाकिस्तान के, तो नैशनल असेंबली में पाकिस्तान की उस समय की सरकार ने ये प्रस्ताव पास करके इस पूरी डील को खारिज किया, कि हमें कोई समझोता नहीं करना है कश्मीर पर, हम पूरा का पूरा कश्मीर लेके मानेंगे, सरकार को के हम सियाचिन खाली नहीं करेंगे, ये माउंटन आफ पीस, आपके जो खाम ख्याल में, ये एक नई पिनक, एक नई सनक उभरी है, सेना उसके साथ नहीं है, जेनल जे जे सिंग उस वक्ट चीफ अफ दियामी स्टाफ थे, उन्होंने सेना का रुक तो टूक किया क उसके प्रहरी हैं हम, हम वो पोस्ट खाली नहीं करेंगे, तब जा करके ये चीजें बच्ती हैं, आज हम पुनरावृत्ति देख रहे हैं, ये जो देश की समझ, परंपरा, संस्कृति, ज्यान परंपरा है उसमें, हम टाइम को लीनियर, एक सीधी लकीर में चलता हुआ नह उसे कहा जाए कि एक सर्कुलर इवेंट या इसे बार-बार होने वाला इवेंट मानते हैं, समय जो है, वो टाइम एक सीधी लकीर पर नहीं चलता, वो कॉंसेंट्रे. ऐसी परिस्तिती हमारी त्रास्दियां भी लोट लोट कर आती हैं हमारी बुर्टाएं भी हमारी सनक भी और इस सनक पर सवार अहंकार भी लोट लोट कर आते हैं नहरू के अहंकारों की इस देश ने कीमत चुकाई वो समय था जब नहरू पर किसी भी तरह की समालोचना, किसी भी तरह की समीक्षा, किसी भी तरह का प्रश्न उठाना, जेल जाना, अपना तिरसकार कराना, अपमान सेहना, खारिज कर दिया जाना, इसको न्योता देना था. तब पूरा देश नहरू पर रीज रहा था, और इस तरह रीज रहा था, कि नहरू का कोई भी गलत काम, कोई भी गलती, देखने को तयार नहीं था. जब जब हम इस तरह रीजते हैं, किसी एक नाम पर, किसी एक नेत्रित्व पर, और आँख मीच लेते हैं, तब तब हम एक बहुत बड़ा जोखिम मोल लेते हैं, और इस तरह के जोखिमों से तरास्दियां उत्पन होती हैं. आज हमने कश्मीर को ना जानने वाले, कश्मीर को ना समझने वाले, कश्मीर पर ना अनुभव रखने वाले लोगों के हाथ, कश्मीर की किस्मत सौप दिये हैं. किसी दैवी अनुगरह का ने नतीजा है, कूर्वजुम का कोई सदकर्म होगा, पुण्याई होगी, उसका फल है कि 370 निश्प्रभावी कर दिया गया, लेकिन नजाने क्या त्रासिदी है, कि अभी आठ महीने नहीं हुए थे, यही ग्रह मंत्राले, दवे छुपे चोरों की तरहां, उस लॉकडाउन के आठ हुए दिन, जो लॉकडाउन 3 महीने से भी आगे लंबा चला, उसके आठ में दिन ग्रह मंत्राले से एक गैजटेड नोटिफिकेशन 45 पेज की जारी करता है, जिसमें यह कहता है कि जो वहां 15 साल से लगातार रह रहे हैं, वही वहां के स्थाई नागरिक माने जाएंगे, उन्हें ही यह विशेश अदिकार होगा, कि वहां की सभी नौक कश्मीर से निकले 30 साल होने को आए हैं भई, हमारा क्या स्टेटस है, हम कश्मीरी हिंदूओं का, हम क्या वहां के अब नागरिक भी नहीं माने जाएंगे, तो इनको लगा कि अरे यह तो सोचा ही नहीं था, और उन दिनों आप किसी से मिल नहीं सकते थे, कोई प्रेस मेल पे, चिरोरियां करने के बाद, बार बार पूछने के बाद, यह च्छे साथ हफतों बाद कहते हैं, अच्छा अच्छा हम एक पोर्टल बनाएंगे, उस पोर्टल में आप अपने वो कागज चड़ा दीजिए, जो यह सिद्ध करते हों, कि आप या आपके माता पिता कश्मीर में रहे थे, आपका कोई टेलिफोन बिल हो, कोई बिजली बिल हो, कोई बैंक की पास्बुक हो, कोई कागज जमीन के हो, कोई फोटो आई कार्ड हो, कोई चुनाओ का आपका अलेक्टोरल रोल हो, इनको कोई यह बताए कि साहब, जो लोग वहां से निकले, वो फिर हमें इस अपमान से गुजरना पड़ेगा, कि हम अब ये सिद्ध करें, कि हम वहां कभी थे, ये हशर किया, कश्मीर के उन हिंदूओं का, जिनके विशे में आज तक ये स्विकार नहीं किया, इस सरकार ने के उनके साथ हुआ क्या था, वो निकले क्यों थे, उनको निकालने, उनके साथ जगन्य अपराद करने वालों को दंड देने की बात तो बहुत दूर किये, आज तक ये सरकार मानी नहीं है, अधिकारिक तोर पे कि कश्मीर में हिंदूओं के साथ हुआ क्या और ये किस ने किया, तो ऐसी परिस्थितियों को देखते बूचते हुए उस पर आँख मीचना, उस पर कोई नीती न बनाना, उस पर कोई निरने न लेना, ये एक साक्ष है जो आपको वो सब कुछ बतलाता है जो आप देखना नहीं चाहते, जो आप सुनना नहीं चाहते, तो इसमें कसूर किसका है, देखिए जो आपका दुश्मन है, जो आपका शत्रु है, वो आप से छुपा नहीं रहा कुछ, वो किताब में लिखकर बोल रहा है कि उसने आपका क्या करना है वो आपको क्या समझता है तो आप उसे दोश नहीं दे सकते आप अगर उसके विशे में अपने भ्रह्म पाल ले तो इसके आप दोशी है फिर आपकी सरकार अपने नीतियों में अपने निर्नयों में साफ-साफ कह रही है कि उसके लिए आप क्या कीमत रखते हैं तो आप फिर उसके विश्ण में भ्रह्म पार लें तो इसका दोश सरकार को नहीं दे सकते हैं इसलिए हमें जो बात शुरुवात में बार-बार कही गई कि हिंदु समाज को बताना है कि उसकी परिस्थिटी क्या है उसके साथ क्या होता आया है और क्या हो रहा है और भविश्य में अगर ये चलता रहा तो उसका क्या हशर होने जा रहा है ये बात अगर आप इस समाज को नहीं बताएंगे उसे नहीं समझ आएगी तो बाकी सब मुद्दे बाकी सब बातें गौण है बाकी सब इशूज सब अब्जेक्टिव्ज केवल एक जिसे अंग्रेजी में सिंटम कहते है वो है वो डिजीज नहीं है डिजीज आपको बतानी है देखिये गौहत्या जिहाद बटवारा ये सब ट्रक्रियाएं हैं सिंटम्स हैं ये हर रोज आने जैसे बुखार है, खासी है जुकाम नजला है खुजली है सिरदर्द है ये सिंटम्स है आप सिंटम्स का इलाज करना चाहते हैं या आप बीमारी का इलाज करना चाहते हैं आपको बीमारी का इलाज करना है और बीमारी क्या है ये बतानी है और बीमारी तब समझ में आएगी जब आप उन्हें ये पूरा परिद्रिश्य बताएंगे कि इस समाज के साथ अब तक क्या होता आया है किन कारुनों से होता आया है और अगर ये चलता रहा तो आगे क्या होने वाला है उस भविश्य से साक्षातकार कराना आने वाली तरासदी से आज उनको मिलवाना आज उसके उसकी विस्तरत जानकारी देना ये हमारा काम है और इस काम में जो अब तक निवेश किया वो पूरा पानी में चला गया ऐसा भी नहीं है मुझे लगता है कि जो हिंदू संगठन है और हिंदू राजनीती है उसमें अगर एक बहुत बड़ी कठनाई आई है तो वो नेत्रत्व जिसके हाथ में ये राजनीती, ये संगठन, ये सरकार चली गई है ये उनकी बहुत बड़ी कमजोरी और कमी है ये अपराध नेत्रत्व का है ये दोश नेत्रत्व का है क्योंकि जिन लोगों ने अपनी पीड़ियां दी जो आज भी अपने कमीज पर बिल्ला टांगने या अपने घर पर जंडा टांगने के कारण मार दिये गए घरों से हाथ दो बैटे अपनी महिलाओं को अफमानित होते देखने पर विवश हुए वो बड़े विशुद्ध अंतरमन से हिंदु राजनीती, हिंदु संगठन, हिंदु सत्था के लिए काम कर रहे थे वो आज भी बहुत इमानदारी से वो काम करना चाह रहे हैं, कर रहे हैं वो हद प्रभ हैं कि हमारे नित्रत्व को हुआ क्या है वो इस कठनाई में हैं, वो मान सकते हैं कि स्थिती में नहीं है कि ऐसा हमारे नित्रत्व के साथ हो सकता है वो ये तो जानते हैं कि हमारे साथ क्या हो रहा है, इस हिंदु समाज के साथ, इस देश के साथ क्या हो रहा है क्योंकि इसी नेत्रित्व ने उनको पिछले दश्कों में ये बार-बार समझाया, घुट्टी में घोल के पिलाया, पढ़ाया 370 के बारे में अगर किसी ने अभियान इस पूरे देश में चलाया, तो इसी संग परिवार और इसी पार्टी के लोगों ने चलाया लेकिन नेत्रित्व के स्थर पर, शीर्ष स्थर पर जो बेईमानी हुई, जो विश्वास घात हुए, मैं आपको उसका एक और उधारत देता 1971 में बहुत बुरी हार हुई लोग सभा के चुनाओं में जनसंग की स्वाइम बलराज मधोख हार गए दक्षनी दिल्ली से, वो अध्यक्ष थे भारतिय जनसंग के, उस हार के बाद जनसंग में एक मन्थन बैठक हुई, जिसमें ये तैह हुना था कि हमारी कारे शैली में ऐसा क्या परिवर्तन किया जाए, जिससे के हम चुनाओं जीते हैं, ये उसका एजंडा था, तो तबके शीर शनेतरत्व ने, जो बलराज मधोख जी से तब तक पेंड छुड़ा बैठा था, उनको अध्यक्ष होते होते बर्खास्त किया गया जनसंग से, श्रीमान लाल कृष्ण अडवानी जी जो तब महास्यचिव थे जनसंग के, उन्हों इस बैठक में बुलाई गई और ये तै किया जाना था कि कारे प्रणाली को कैसे बदला जाए ताकि सफलता प्राप्त हो, तो उसमें अड़ल जी का एक आग्रह था कि भई कारे प्रणाली पर तो विचार होता रहेगा, आप पहले ये तै कीजिए कि आप राजमीती में किस उतेश से है, आपको सत्ता साधनी है, चुनाव जीतने है, या आपको विचारधारा साधनी है, सिदांत बांचने है, इसमें आप तै कीजिए कि प्राथमिकता क्या है, और संगठन को विवश किया, ये मान लेने के लिए नेत्रत्यों को विवश किया, ये मान लेने, कि हम एक राजनेतिक दल है, और हमारी प्रात्मिक्ता सत्ता में आना है, ये जो विजारधरा, सिध्धान्त वगरा है, ये वो दल, वो संगठन, वो लोग कारिकरता देखें, जिनको के सांस्कृतिक सामाजिक शेत्र में काम करना ह हम लोग, पॉलिटेशन लोग है, नेता लोग है, पॉलिटिकल पार्टी चला रहे हैं, और पॉलिटिकल पार्टी का एक मात्रू देश होना चाहिए, कि हमें सत्ता में आना है, उसके लिए बाकी सब साधन है, कारिकरता साधन है, संगठन साधन है, विचारधारा साधन है, सिधान साधन है भाशन साधन है बूथ पन्ना प्रमुख साधन है सत्ता साध्य है यह जब साफ हो गया तो फिर कोई गफलत कोई भ्रम रहा नहीं वो पहला चुनाव था बंधो 1971 का जिसमें भारतिय जनसंग ने अपने घोशना पत्र से अखंड भारत का मुद्दा निकाल थे का आपको जानके आश्यर होगा कि भारतिय जनसंग की स्थापना अखंड भारत के लिए हुई थी वो विभाजन की प्रश्ट भूमी में हुई थी और अखंड भारत के सिधान्त को ले करके उसके इर्द है ये अखंड है ये किसी भी एतिहासिक दुरगटना के कारण विभाजित भले हो गया हो लेकिन हम इस विभाजन को अस्विकार करते हैं ये अखंड है इस मान्यता को लेकर चला भारतिय जनसंग पंडित दीन दयाल उपाध्याय की आँखें मूंदने के बाद पहला चुन को तिलान जली दे देता है बिना किसी सार्जन एक बहस के बिना कोई विस्तार से बताए समझाए किसी को सूचना दिये कि हम ये क्यों कर रहे हैं जैसे किसी प्रूफ रीडर ने किसी गलती को सुधार दिया हो ऐसे चुनाओ के घोष्णा पत्र से चला गया वो मुझता है अब अगर आप अपने आधार भूत सिद्धानतों को अपने होने के आधार को अपनी नीव को इस तरह रिप्यूडियेट करते हैं अपने आस्था के विशय को इस तरह तिलान जली देते हैं तो फिर आपसे क्या पिक्षा की जाए जो लक्ष होना चाहिए वो यह होना चाहिए कि हम किस लिए आए है haste बाकि सब मुद्दे है वो उद्देश हैं वो उद्देश पूरे होजाएंगे क्या हमारा होना फिर चुख जाएगा उसके फिर आवशक्ता नहीं होगी एक मुद्दा गया, दूसरा मुद्दा गया, तीसरा मुद्दा आएगा लेकिन जो सनातन आवशकता है एकम सनातन भारत का वही आधार होना चाहिए भारत सनातन है और उस सनातन भारत के सनातन प्रहरी हम रहें और वह सनातन कैसे परिभाशित होता है उसे अपने संगठन में अपने कारिकरताओं के सामने रखें और उसको लेकर चलें फिर हमारे उदेश क्या है राजनीती में चुनावों में हम क्या करने जा रहे हमारे होने का क्या प्रभाव पढ़ना चाहिए देश की राजनीती पर देश की सरकारों पर देश की नीती पर देश के निरने उपर उसको तै करें और वो प्रभाव कैसे पढ़ेगा यदि हम चुनाव लड़ रहे हैं तो कहां लड़ें? किसके खिलाफ लड़ें? कैसे लड़ें? कितना लड़ें? कितनी सीटों पर लड़ें? किन-किन राज्यों में लड़ें? क्या मुद्दे लेकर लड़ें? हमारे चुनाव मैदान में उतरने पर जो दुश प्रचार होगा जो आरोप लगेंगे जो प्रश्न पूछे जाएंगे जो चुनावतियां खड़ी होंगी उनके विशे में हमारे पास क्या उतर हैं क्या हम उन्हें पहले से एंटिसिपेट कर रहे हैं हमारी रणनीती क्या होगी हम किसे हराने के लिए उतर रहे हैं हम किसे जिताएंगे कैसे हराएंगे, कैसे जिताएंगे और इसका आने वाले चुनावं के निर्णे उपर और देश की राजनीती पर हम क्या प्रभाव डालेंगे इस पर एक वुस्त्रित चर्चा बहुत आवश्चक है लेकिन आज उसका समय आ गया है। हिंदु समाज और हिंदु राजनीती विकल्प हीन होकर चारों दिशाओं में देखती ताक्ती इस समय किंकर्तव विमूर सी खड़ी है। उसे एक दिशा देना, उसे एक संकल्प देना, उसे भविश्य के प्रति आश्वस्त करना और चेताना ये दोनों काम एकम सनातिन भारत ने अपने हाथ में लिये हैं। मैं उसके लिए उन्हें बहुत-बहुत शुब कामनाय देता हूं। और यहीं अपनी वानी को विराम देता हूं। आपने मुझे इसका अबसर दिया। आपका बहुत-बहुत आभारी हूं। धन्यवाद। धन्यवाद। धन्यवाद सुषिल जी आप स्पेशल विननती पर आप यहां पर आये। अपना समय दिया। इसके लिए आपको बहुत-बहुत धन्यवाद है। प्यूर जी अभी QA राउंड सुषिल जी शायद रूप रूप रहे हैं। तो होगा पट अंकुर जी का अभी opening statement लिया तो अंकुर जी को एक बार हम सुन लेते हैं। अंकुर जी प्रस्थापक है यह पार्टी शुरू करने का विचार अंकुर जी का है और अंकुर जी इनकी अधरक्षता भी कर रहे हैं। तो अभी अंकूर जी के पास चलेंगे और अंकूर जी से मेरा एक्टली क्वेस्चन है कि अंकूर जी आपका 370 जो हटा उसमें आपका जो एक्सपिरियंस है उसको थोड़ा अगर आप बता पाए और साथ में एकम सनातन भारत का प्रयोजन का भी कैसे सैट हुआ तो प्लीज जी जी धन्यवाद मैं 370 की परिष्ट भूमी को लेके कुछ दो मिनिट में बात कह देता हूं क्योंकि मैंने आपसे निवेदिन किया था कि 9 बजे मेरा एक अलरड़ी लाइफ है और उस लाइफ को भी होल्ड पे रखवा के मैं चूंकि आपने नाम लिया और सुछील जी न जम्मू कश्मीर को भारत की सेकिलर धर्ती के अंदर एक पाकिस्तान के रूप में निर्मित करता था आइडिया 370 और 35 के पीछे ये था कि भारत की सेकिलर पॉलिटी के अंदर एक नॉन सेकिलर फियोक्रेटिक इसलामिक मुसलिम स्टेट का निर्मान किया जाए और इस तरी 35 के खिलाफ हमने 2015 के बाद ही exclusively जम्मू संभाग में रहते हुए एक movement खड़ी करने का प्रयास किया जहां जो ruling party BJP थी वो अपने manifestos में या party declarations में यह जरूर कहती थी कि 373 को खत्म करेंगे लेकिन PDP के साथ coalition के चलते और उस coalition का जो agenda of alliance बना कि दोनों सरकारें किस agenda पे काम जम्मो कुश्मीर को किस agenda के तहत govern करेंगी तो उसमें BJP ने PDP को लिखित में दिया था कि 373 को हटाने की बात तो छोड़िये हम उस पे बात भी नहीं करेंगे उसे छेड़ा भी नहीं जाएगा क्योंकि agenda of alliance था coalition government थी तो BJP ने अपना core ideological issue जो था उनके सामने surrender किया तो practical situation यह 370 को और 35 के खिलाफ आवाज उठाई अल्टिमेटली 370 पैटी से खत्म हुआ पारलिमेंट में ही खत्म हुआ पारलिमेंट से ही खत्म होना था लेकिन उसके पीछे supreme court में जब भी 35 को जो चुनोती दी गई थी उस पे जब सुनवाई होती तो देश में जो महोल बनता था व एक जब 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 पार्टी भी हमारी 35 एक अगेंस पन अफ पेटीशनर्स की supreme court के सामने तो 370 और 35 को खत्म करने के लिए apart from court हमने जब जब संभाग में across the 10 districts of Jammu province awareness campaigns organize किये हमने तीन बड़े प्रोग्राम्स किये जो जब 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 बड़े बड़े halls में हुए थे और एक प लोगों के मन में यहां पे एक एक नया narrative बिल्ड हुआ, understanding एक नहीं हुई कि 370 और 35 से एक subversive जिहादी टूल है जो हमारे constitution में plant किया गया है और हमारे constitution की मूल भावना को द्वस्त करते हुए वो जम्मू कुश्मीर को एक Muslim state के रूप में निर्मित करता है तो लोगों को Muslim majority में है, उसे minority status अभी तक मिल रहा है और जो non-Muslims के लिए आने वाले सब benefits है, वो क्यों मूसल्मानों को दिये जा रहे हैं? क्यों जम्मू कुश्मीर में रोशनी कानून बनाके 14 फरवरी 2018 का order पास करके, रूइंग्याज और बंगला दिशीज को सरकारी एजंसियों के द् सेटल करवा के, मुसल्मानों को और्गिनाइस तरीके से रिवर बेट्स और फॉरेस्ट लैंड पे बैठा के, डिमोग्राफिक इन्वेजन लैंड जिहाद को स्टेट एपरेटस के द्वारा ही अनलीश किया जा रहा है, तो इन सब चीजों के सवाल भी मिलना शुरू हुए अनतता 375 और 35 का खात्मा हुआ, लेकिन वो ये कहके हुआ कि ये डिवलप्मेंट को रोकता था, भारत सरकार ने ये कहा कि इसमें महिलाओं को पूरे पूरन अधिकार नहीं मिलते थे, हालांकि जम्मु किश्मीर हाई कोट की एक जज्जमेंट थी, जिसके बाद वो बराबरी का हक वाला मामला लारजली एड्रेस हो गया था, जहां-जहां प्रॉब्लम क्रीट होती थी, वहां कोट की सायता ली जाती थी, स्टैंडिंग जज्जमेंट थी, कोई समस्या नहीं थी, लेकिन जहां पर आइडिया ये है कि 375 से, चूंकि जम्मु किश्मीर एक मेजॉरिटी स्टेट है, इसलिए इस स्टेट का अलग जंडा होगा, अलग समविधान होगा, स्टेट विदिन दे स्टेट, अब पाकिस्तान विदिन इंडिया, और फिर बेचा ये गया कि 375 और पाकिस्तान को रोकता था, तो इस प्रिश्ट भूमी में ultimately ये खत्म हुआ, और जैसा कि सुशील जी ने भी बताया और उससे पहले, मैं जंदीब जी को भी सुन रहा था, उन्होंने भी बताया कि किस तरीके से फिर बैक डॉर से मुस्लिम अपीजमिन्ट के चलते, भारत सरकार ने 375 और पाकिस्तान को रिंट्रोडूस कर दिया, दो policy decisions लिये गे, एक आपको सरकारी पब्लिक एंप्लॉइमेंट जम्मु कुश्मीर में चाहिए, तो आप वहां की domicile होने चाहिए, और domicile होने के लिए आपको 15 वर्ष लगातार जम्मु कुश्मीर में रहना पड़ेगा, तो पहले परिस्तिती क्या थी, भारतिय नागरिक जम्मु कुश्मी में प्रॉपर्टी नहीं खरीद सकता था, आज की परिस्तिती यह है कि आपको अगर प्रॉपर्टी खरीदनी है, तो आपको तहसीलदार से एग्रिकल्चरिस्ट सर्टिफिकेट लेना पड़ेगा, और एग्रिकल्चरिस्ट सर्टिफिकेट तहसीलदार आपको तो ही देग अगर आप या आपकी family already जम्मो किश्मीर में property own करती है तो अब भी वही परिस्तिती होगी अब कौन हिंदोस्तान का भारत का ऐसा नाजरिक है जो जम्मो किश्मीर में already property own करता है नहीं करता है उसे agriculture certificate नहीं मिलेगा certificate नहीं मिलेगा तो इन दो पॉलिसी इंटर नहीं कर वा सकते यानि property own नहीं कर सकते तो इन दो पॉलिसी इंटर्वेंशन से इग्जाटली बैक दोर से 370 परिटी से को वापिस ले आए गए मैं आप से निवेधन करना चाहूंगा मुझे रिक्वेस्ट आ रही है नो बजे का लाइव है मैं I'll probably try to rejoin लगी नहीं 370 परिटी से की ब्रीश प्रिष्ट भूमी थी मैं जो मैं आपके सामने बहुत ब्रीफली रखना चाहता था प्लीज अलाओ मी तो लीव सो एड़ाइन रिजाइन टाइम मैं भी 35-40 मिनिट्स थैंक यू थैंक यू अनके उरजी कि आपने अपने व्यस्त समय में से कुछ समय हमें भी दिया और हम बेट करेंगे वी विल कंटिनी ओवर स्पेस पर हाफ आफ और वैसे हमारे साथ कुराना जी जूड़ गय है कुराना जी वही पत्रकार है जिनकी मेरे फोड़े समय पहले बात कर रहा था कि दिली से एक परम हिंदू पत्रकार का मेरे को फोन आया था उन्होंने बताया कि सचर कमिटी रिपोर्ट को धाई गुना उल्लेडी इन सरकार ने इंप्लिमेंट कर दिया था उनके बताते हैं बताते हैं मुझे लगता है डेर गंटे का शायद प्रुना जी वाटालाव था हमारा उनके बताते हैं मेरे प्यारों नीचे से जमिंग खिसक गई थी और वही शायद वो असमन जसकी स्थिती में में आ गया था कि इतने प्रयासों के बाद जो घटना चक्राव हो रहे थे फिर मैंने अब्जर करना शुरू किया और मैंने एक पॉइंट पर आके कंप्रिटली सोचा कि भई हिंदू से जूडने से अच्छा है कि खुदी हिंदू बने रहू और हिंदू उठान के लिए जो हम प्रयातना शील रहे इतने सालों से उसको पंटिनू रखे तो खुराना जी आप कुछ इस विशे में बताना चाहेंगे सच्छे और कमीटी डिपेर्ट पर क्योंकि आप एक्स्टर इंडेल उस पर रिसर्च भी है दुन्यवाद हर्दिक जी वैसे अच्छा होता की अंकुर जी भी होते मेरी उनसे बीज बीज में बात होती रहती है आप जिस हम आपकी और मेरी वारतालाव की बात कर रहे हैं वह बात्चित थी 2020 की और लॉगडाउन से कुछ समय पहले की थी वह मार्च मुझे ध्यान मार्च 2020 की बात्चित थी वह उस समय तो सच्छर कमिटी और जो जो लोग मुझे जानते हैं वह और लगबक सारा मीडिया और बाजबागा शीर्श नेतित्व और उनके सभी राश्ट्री प्रवक्ता यह भी अच्छे से जानते हैं कि उनकी सच्छर कमिटी के जो इंप्लिमेंटेशन के ओपर अगर विरोध करना किसी ने आरब किया तो किस ने किया और किस तक किया और मैं यहां अभी इस पेस में तो नहीं बता सकता कि उस पर क्या-क्या कारवाई मीडिया में मेरे उपर करवाई गई सच्छर कमिटी का यह है कि पैट्रियर्ट्स फॉरम एक ट्रस्ट था वगर जो लोग सच्छर कमिटी के विरोध में आज काम कर रहे हैं थोड़ी सी उन्हें जानकारी में देना चाहता हूं पैट्रियर्ट्स फॉरम पूर्व आईपेस ऑफिसर्स का द्वारा बनाया वाट इंट टैंक था दिल्ली पेस्ट रामकुमार ओरी डीसी नाथ जो आईवी के टारेक्टर थे अजीद दोबाल जी के सीनियर और गुरू और जेपी शर्मा सीवी आई के वो भी एक सीनियर ऑ पत्रा चार भी किये और उनको उनको रिप्रेजेंटेशन भी मांगा कि आपके जो तत्थे हैं वो बिल्कुल गलत हैं उस समय के भी पुराने न्यूज लोग गूगल करके देख सकते हैं पैट्रिट फॉरम सच्चर करमेटी ऐसे डाल करके और उस समय रामकुमार ओरी जी क जो अभी उनका द्यान दो गया स्वर्गी रामकुमार हो रही कहूंगा मैं नाइंटी टू वर्ष के थे वो तो उनके बहुत सारे उपन लेटर्स भी मिलते हैं सलमान खुर्शीज जी के नाम पर उस समय क्योंकि बहुत सारी माद तक मुझे याद है 29 मई 2012 मैं बिल्कुल कर कि अल्बसंख्यतहों को उनकी सरकार्ण नेश्कॉदरशिप दीय गोंपी मैट्रke पृस्च नेश्कॉली सकूली जो ती tyreज़्ेशन मैध पोस्ट्रेशन वह सारी इसमयोजणाए थी उस आथार पर एक भी हिंदू को नहीं गयी और उसके बाद जो सरकारी नोक्रियों में यो तैंदर की सरकारी नोक्रियों में मुस्लिम मुकाइब पौड़ प्रयास की यहां तक कि उस समय जो पुलिश फोर्श थी पुलिश फोर्श ती उनका बढ़ाया गया उसके पर भी काफी चरचाएं तो आश्य लख सब्सक्राइजिव असी समय सरकार ने आर्मी से यह डेटा मांगा आर्मी से की वह डेटा की कौन से धर्म के कितने फोजी हैं तो आर्मी ने वो डेटा देना से मना कर दिया को कि वो आर्मी में भी मुस्लिम परतिशत और अल्प संक्या सो कॉल्ड परतिशत बढ़ाना चाहते थे लेकिन मैं एक रफ आइडिया दूँ कि सरकारी नोग्रियों में 3 परतिशत थे मुस्लिम जो 2013 तक 6 परति इनका इंडिया पॉलिशी फांडेशन वह सारी कॉंफरेंस सेमिनार किया करते थे बहुत विरोध हुआ और कुछ हमारे जैसे भी लोग थे कुछ जैगोपाल और जेजी और आयरेस ऑफिसर मेरे क्याल से अभी तक वह इस विशे पर लिख रहे हैं मेरे मित्र हैं वह लगब नोक्रियों में वह 2014 में एक प्रतिशत घट गया वह प्रतिशत रहा गया लेकिन 2014 में मानिय मोदी जी प्रकट हुए और उस समय एक विशेश ड्राइव चलाई गई और 2015 का कुछ बड़ा स्पैशल नोटिफिकेशन भी है जिसकी चर्चा में यहां नहीं करूंगा बहुत स् चानकारी कम ही होगी ही नहीं वह बहुत रेर लोगों को होगी लेकिन यह सब जानते ही हैं कि इस में से मरेकाल से कुछ लोग जानते हैं यह अभी यहां पर समय सुनने वाले जितने भी लोग हैं कि मैं तब की बात कर रहा हूं जो सब के सब बाजपा समर्तक थे और मोदी ज क्योंकि मैं जानता हूं वो कौन को ना हम मुझे भी जानते हैं 2017 तक यह संख्यक प्रतिशत 10 प्रतिशत कर दिया गया तीन साल के अंदर अंदर जो काम कांग्रेस ने दस साल में नहीं किया यह तीन साल में मोदी जी मुक्तार अबास नकवी इन्होंने सब दस प्रतिशत कर दिया केंदर की सरकारी नोकिव में मेरे ख्याल से डेड़ लाक के आसपास मुस्संके को नोकिव दी गई राजे सहबा में इसकी जानकारी भी दी गई वो न्यूज आपको बहुत जगा मिल जाएगी और स्पेशली राजे सहबा में मुस्लिम परसेंटेज इ दिया गया यह विशेश बात है और मुक्तार अबास नकुई जी ने दिया और उसके बाद सच्चा कमेटी की अधार पर जो अलग अलग लेवल समय पर स्टेटमेंट्स हैं जैसे राजना जिंग सिंग जी की स्टेटमेंट है दोजार छे या साथ की स्टेटमेंट है कि अगले दस साल में हम अल्ग संक्यक तुष्टी करन बिल्कुल समाब्द कर देंगे अने को स्टेटमेंट मिल जाएंगी यहां तक कि मोदी जी ने दोजार तेरा में गुजरात हाई कोर्ट में कैफिडेविट दिया था यह चीफ मिन लेगा सचर के मेटिके अगेस्ट उसके ओपर अगेस्ट नहीं फिर तो फ़ड़ा सा सॉब्स्टेंड हो चुका था उसके ओपर आर्टिकल्स भी है रिपोर्ट्स भी है मेरे को उच्छी तरह नहीं तो फिर लेकिन मोदी जी ने दोजार चौदा में आता ही और पूरी क्लिप्स हैं और बड़ी नहीं योजना है बनाए गई मेरे ख्याल से तीन चार पड़ो परदेश योजना जो थी वो शायद अभी वीस तक तो फिर मैंने इसको वाच करना ही बंद कर रही है इतना विरोध किया हमने कि यह आउट ओफ कंट्रोल हो चुके थे और आज भी आ मर्थन में विशे बहुत सारे हैं जैसे अभी पीछे आया तीन सो योजना हैं अगर हज सबसेडी हटाने का जो कहें लेकिन वो कहां से इससे अधिक फायदे वो मुस्लिमों को दिये गए हैं यह बड़ा लंबा विशे हो जाएगा और 2019 की मैं शॉर्टकट में आ रहा हूं क अभी तक हर साल मेंटेन किया जा रहा है तिदाए एस आई पीएस यूपीएसी की तैयारियों का बहुत बड़ा डेटा है और जो उसको क्या करते हैं जैसे जो रेजिदेंशल जो होस्टल्स होते हैं जामिया मीलिया के और पूरे उसका डेटा है आपको अलब संक्या माइन कंपाइल करना ही उसको बहुत भारी हो चुका हो अलग-अलग मिनिस्ट्रियों से भी दिया गया है मुझे पता चला कि वो शायद एचार्डी मिनिस्ट्री से भी कुछ योजनाएं दी गई हैं तो 2019 में यह कहूं कि आते आते यह हुआ कि मेरे पर बहुत सारे प्रतिबंद भी लगे वीडिया में और 2019 में सच्चर कमेटी की सी मेरी कोई फेस्बुक निकाल करके देखे 2016-17-18 के बाद 2019 में मैंने मुदी सरकार के अगेस नोटा कैमपेंग किया था वो बहुत बड़ा कैमपेंग था नोटा सेना ओफिशली एक वेबसाइट थी नोटासेना.com जो नोटा को कि मैं चाहता था दो 2019 से पहले एक बड़ी पार्टी खड़ी कर सकता था वह आज मी कर सकता हूं लेकिन कई उसमें रुकावटे आती हैं जो अंकुर जी हो जो उनके सहयोगी है वो जैसे जैसे आगे बढ़ेगी उनने पता चलेगा कि फंड्स जो हैं फंड्स मैं एकम सवनातन भारत को जो शुब कामना देते हुए कुछ बात उनके लिए बताना जाता हूं कि बुद्धी और ग्यान हमारे पास बहुत है लेकिन 2019 सेंटर फॉर मीडिया स्टेडिस की बात है सहयोग से बात है कली मैंने यह बात अंकुर जी को फोन पर बताई दी कि सेंटर फॉर मीडिया स्टेडिस की एक रिपोर्ट है लखनु का मेरे खाल से वह तिंक टैंक है कि 2019 में भाजपा ने लगबख 27,000 क्रोड रुपया खर्चा था सुनाव में कॉंग्रेस ने खर्चा था 9000 क्रोड रुपया उनको 35-36% वोट मिला था संख्या मैं कहूं तो 27 क्रोड व पाने के लिए आपको एक हजार रुपय का परचार करना पड़ रहा है अब यह सोचने वाली बात है कि इस देश के 47 के बाद सबसे बड़े हिंदू छवी वाले नेता तबसे बड़े हिंदू छवी वाले नेता जो 2014 में पूर्ण भवमत में आये और उननीस में भी मैं यही इतना बड़ा पैसा है कि इससे पहले इसका आदे से आदा भी शायद कभी खर्च नहीं किया गया हो 2014 में भी मेरे पास एक रिपोर्ट थी के 10,000 क्रोड रुपया उस समय खर्चा गया 2014 में तो 2019 में तो कम होना चाहिए था नहीं वह 27,000 क्रोड रुपया एक हजार रुपय का और ग्यान में कहीं से भी कम नहीं है अंकोर जी बहुत अच्छे बुद्धी जी लिए और भी साथ में लोग है तो धन के ओपर विचार करें क्योंकि विशे जो एकम सवनातन भारत है मूल विशे तो वही है और फंड कलेक्शन जो है वो यह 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 जो पॉलिटिकल मुमेंट है यह तब तक सफल नहीं हो सकती जब तक सरवस्फ ने उच्छावर करने कि भावना नहीं आएगी मैं दो जार निस में आज डिस्क्लॉजर यहां दे देता हूं मैं देन बहुत कम लोग जानते हैं मैं दो जार निस से पहले चा मैं यह भी बता देता हूं कि आज भी कर सकता हूं लेकिन सारे स्थिति यह आती है कि हम एक छोटी लड़ाई तो लेंगे हर सीट पर पांसो हजार गोजार वोट भी लेंगे लेकिन उसके बाद सब जगा सब कुछ गवाने के बाद हम कुछ करने के लाइक कितना बचेंगे कि यह बहुत बड़ा प्रेशन है वो उसका कोई उत्तर रहेंगे उसके बाद हमारे पूर फंड्स भी नहीं बचेंगे एक पार हमने अपने आपको एक्जॉस्ट कर दिया उसके बाद हमारे बस क्या बचा तो फंड्स का सुल्यूशन निकालना बहुत जरूरी है और इसके ब जहां पर लगबग हर तीसरे जो उत्ते दिन मुझे एक न्यूस चैनल बलाता है तो आज महीने में एक बार बलाता है मेरे को जानकारी भी बराबत हुई कि कहा कहा से फोन आते हैं कि इनको नहीं बुलाना मैं आपको बता रहा हूं कि क्या प्रेटिकल प्रॉब्लम आपको भी आएंगी और सोशल मीडिया पर मैं बड़ा लगबग चार-पांच साल से शैडव बैंड जेल रहा हूं लोगों के फॉल्वर बढ़ते हैं मेरे घड़ते हैं अभी मुझे लगता है कि वह जो हीट जो होती है हीट अभी तो कि आप यह मत सोचिए कि भाजपा आपको आपके सोशल मीडिया पर शैडव बैंड की ही मिलेगी आपकी पोस्ट आपके ट्वीट उनकी रीच इतनी कम हो जाएगी कि आपको लगेगा कि वो ट्वीट या सोशल मीडिया हो भी रहा है कि नहीं हो रहा है तो वो उसके भी हल निकालने पड़ेंगे और थोड़ी दिर के लिए संदीब देजी मुझे मौलिक भारत की मिटिंग में मिला करते थे और मौलिक भारत के ग्रूप में वटसएप ग्रूप में बहुत सारे लोग भी मेरा विरोध क्या करते थे संदीब जी उससे में भाजपास मरता की थे आज बहुत अच्छा है कि वह अच्छे बुद्धी जी भी है थोड़ी देर के लिए संदीब देव जी और नीरजत्री जी है इनका यूट्यूब चैनल गायब हो गया अब जुबारा से बनाना है अब क्या करें कैसे परचार करेंगे एक बार को सोचके देखिए तो उसका हल किरपया निकालें क्योंकि ये होगा ही होगा अवश्य होगा और ये दो बाते में एकम भारत सनातन पार्टी जो मुखे विशे है ये बताना चाहता हूँ अच्छा एक बात कही जाती है कि 70 साल से क सब्सक्राइब को ये पार्टी नहीं ये सकते नहीं है सबसे पहले सनातन पार्टी और एक मातर सब्सक्राइब से और उनके तीन जाते एक समय में मध्य परदेश में उनके पच्पन विधायक थे राजस्तान में भी बड़ावत एक उनका था राजस्तान यूपी मद्य परदेश और जो आज परदेश को देश के तथाकतित राष्टवादी संग ने उनके लोग जो मुझे अनोफेशली बताते हैं कि कैसे उन्होंने अपनी तथाकतित चानक्यन नीतियां अपना करके उसको समाथ किया और राम राजस्तान के उसमें डिस्पूट डाला मैं अभी बता रहूं कि राम र और बहुत जल्दी उसका शॉलिशन भी हो सकता है और फिर बड़ी समस्य वो बनेगा क्योंके पास किसी प्रकार की कमी नहीं है तो अभी तो मेरा यही है मेरा निवेधन की फंट्स पर रुपया विचार करें और जो आपका परचार तंत्र है वो मूलता अभी सोशल मीडिय के उपर एक सेकंड के लिए सोच के देगे सब वो है नहीं सुबह उठे और आपने देखा ना यूट्यूब है ना ट्विटर है अब क्या करोगे तो इसके उपर विचार करें मेरा अभी तो मेरा यह यहां में विराम है मेरा बहुत-बहुत धन्यवादा हर्दिक जी को और आपकी पार्टी को पुरी-पुरी शुक्त काम नहीं है मेरे मैं पार्टी तो जॉइन नहीं कर रहा और लेकिन मैं यह विशेज मैं हाँ यह एक स्वड़ा मैं आपको एक मिटोल लेना चाहता हूं को अंकुर जी को मैंने बात कई थी 2019 में मैंने एक हिंदू मैनिफेस्टो बनाया था इतियास में पहली बार ये ूज़ यूज हुआ था वो पंदरा सुत्रिय मैनिफेस्टो था इससे पहले पांग सुत्री मैंनिफेस्टो बनाया था जनवरी 2019 में मुजे मुझे शंकराचारे स्वामी अभी सवरुपण सरत्त्वती जी की वर्ट स्वामी अभी मुख्तैश्ण अन्द जो अबी संकरा जा रहे हैं उन्हों ने मुझे उस पर रटन में समर्थन दिया और बाद में आभी जो संकरा जा रहे हैं उनके लिए मैंने ये 15 सुत्रिय हिंदू मैनिफेस्ट् बनाया वह पहली बार शंकराचारे जी ने स्वामी अभी मुक्तेशार अनन जी ने 21 अपरेल 2019 को काशी में शंकराचारे जी ने वो हिंदू मैनिफेस्टो उनका है मैनिफेस्टो रिलीज गुआ हिंदू 2019 के चुनामों के लिए था और अभी आपका जो सब्त सिंदू है उसमें पहला पॉइंट अगर 5% वाला में जन संक्या वाला छोड़ दू तो आधा मैनिफेस्टो जो आपका है वो आधा हिंदू मैनिफेस्टो ही है तो इसलिए आपके मैनिफेस्टो को तो हमारा समर्थे नहीं है और आउटसाइड हम आपको सयोग कर रहे हैं लेकिन पॉलिटिकली नहीं है और आगे वहिश्चे के गर्भ में क्या वहिश्वर तय करेगा और यह बाते अंत्य में मैं यह कोंगा कि धन कैसे आएगा और सोशल मीडिया में समस्य आई तो परचाठ तंतर को कैसे मैनेज कर र और स्वागत है, बहुत बहुत धन्यवाद वो शान्त होगे जब शान्त होना श्कुरूओ तब भी हमारी बाते चल रही थी कि देखो अर्दी कि यह सब हो रहा है और उसी समय पर मैंने कुराना जी को बताया कि सही बता रहे हम भी ट्विटर से विलुक्त हो चुके है क्योंकि हमें सिस्टेमेटिकली जी खतम कर दिया ग पर मैं एक बात बता दो अभी स्पीकर पे मैं सतीशन्ना को रिक्वेस्ट कर रहा हूं चायद सतीशन्ना ट्राविल कर रहे हैं अगर वो जूर पायते हैं तो बहुत बड़ी है अन्यता कुमार जी है संजय जी है मैं हूँ हम जवाब देने का प्रयास कर सकते हैं लेकिन हम इतने अनुपवी नहीं है तो आप जो भी सवाल जवाब करें तो मित्र रूप में करियेगा और या था मत मानियागा कि मजे हुए या पोलिटीशन है हम सिर्फ प्रकर हिंदुवादी है और कुछ नहीं दनेवाद तो निकेत जी से शुरू करेंगे फिर प्योंजी की रिक तो निकेत जी आप अपना जो भी सुरू जाव या प्रेशन है वो रखे धन्यवाद जी भाई हर दिख भाई आपने हमें बोलने का मौका दिया उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद हर अर्माद जय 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 सियराम जय भगवान पर असराम जी की देखिए सबसे पहली बा सुमझाया घर के बारे में जो ढख़र्म जंदा कि तो एक चीश मैंने देखा आज के बारे में झ오 एकम सनाटन भारत पार्टी जो यह बनी है जो टो इसका सब्सवाहोट ज्यादा जरूरत थी। क्योंकि आजके बक्त में हम किसी पार्टी को जिसको हम बोरे के वोट कर रहे हैं आजके बक्त में आप सो मैंसे नभी लोगहों से पूछोगे न जो वॉट किए तो सो में से नबे लोग ये बोलेंगे भाई यही है हमाई पास कोई बिकल्प नहीं है वो इस पार्टी को इसलिए वोट नहीं करते हैं उन्हें पता है कि यह सनातनी नहीं है उन्हें पता है हमारे धन के नाव धन्दा करते हैं उन्हें पता है सब कुछ पता है सब जानते हैं और दूसरी चीज आज के बक्त में जो लोग उस पारिटी को सनातनी या राष्टबादी समझने की गलती करते हैं तो मैं आप लोगों को बताना चाहता हूं कि आपको पता हो कि सेना में पहले सास्त्री की डिगरी थी ना उसको मानने माना जाता था ठीक है लेकिन हमारी तथा कथे तथा कथे तत्था कथे मैं बाड़ इसलिए जोर हूं कि यह हैं नी तथा का थिथ हंदो तवाली जो पार्टी है ना इन्होंने सेना में भरती होने के लिए एक जो मतलब सांदिप्री समाज है ना उसकी बिशेस जो उसका एक अध्यान ग्रह होता है ना उसके चात्रो को चिएना में प्रवएस की अनुमति दी गई है थीक Is सब को समझ में रहा हूंग यह एक कदम हमारे जो है न यह एक कदम जो इनका है ना यह एकदम हिंदू राश्ट के तरफ तो आप सबी लोगों को समझ में रहा है और अगंद्ध ऐसे एक नहीं मैं अगर देने प्याओं तो कम से कम पचासों एक्जम्पल मैं दे सकता हूं और हमारे तथा कथित जो हिंदू हिर्दय समराथ है उनका एक बक्तब है बाकाइदा मेरे पास मैं उसको कोड़ करना चाहता हूं जो तथा कथित सांतवी जो सम धर्म है न यही इसक इसका जो असली मतलब है न वह अमन है यह हमारे तथा कथित हिंदू इदा समराथ का वक्तब है बाकाइदा चाहता हुआ ठीक है और लेकिन मैं आपको एक बात बताना चाहता हूं कि जो लोग आज भी अपनी आँखें बंदक रखें हैं जिस पार्टी को यह वह अपना धर बहुत ही ग्यानी है क्या उनके पास ग्याना प्रटी सबके आगे हम लोग तो पुछ भी नहीं एंच है अभी अँकोर भयाते उन सभी लोगों को सुन रहा था अभी हमारे बाधे बैठें बड़े बाई यह भी बहुत ग्यानी है ठीक है और अभी मैं खुराना जी को सुन तो मतलब ये सभी लोग ज्यान है लेकिन मैं एक जो सच्चाई बता रहा हूँ ना आज की जो सच्चाई युवा पीड़ी है वो समझ चुकी है इनके खेल को और इन्हें इसी चीज की बॉखलाहाट हो रही है कि ये हमारा भंडा फोड हो रहा है क्योंकि काफी दिन तक काफी मिला क्या अपकी कोई मतलब के ही नहीं है आप सच्चाई मैं आपके लिए क्या है हाज के लिए कितना बजट दिया जाता है और हमाते जो हमारे आस्था के केंद्र है हमारे मंदिर सनातनियों के उन पर कितना ट performed लेती है उनको सब गर्मनेट अपने अद्रहेड कर लेती है भाई ये आप समझो और सुनो और देखो किसी पाटी की अंदभक्ती नहीं करनी चाहिए, किसी पार्टी की गुलामी नहीं करनी चाहिए, और भाई बहुत-बहुत धन्वाद अंकर सर्मा जी का, कि उन्हों नहुने इस बिकल्फ हींता के दोर में सिर्फ इनको वोट 90% लोग सिर्फ इसी लिए वोट करते है बीकल फीनता है, चलो उससे तो अच्छे हैं भले ही हो, यह कुछ नहीं कर रहे हैं, सबको पता है लेकिन आदमी यही बोलता था, चलो उससे तो अच्छे हैं बस सिर्फ इसी बज़े से इने लोग बोट करते थे तो यह बीकल फीनता के दोर में जो एक एकम सनातन भारत पार्टी जो खड़ी हुई है मैं तो बहुत साधुबाद देना चाहूँगा अंकुर सर्मा जी को कि उन्होंने ये बहुत अच्छा काम किया और सनातनियों को मैं तो बोलता हूँ एक जोट होके सभी को एक साथ बिना कुछ सोचे समझे बिन जिस तरीके से आपने दो हजार चालदा से लेकि किसी पार्टी की अंद्भक्ती किये है ना तो जितना आपने उसको समर्थन करके पाप किया है ना ये आपको एक मौका मिल रहा है महादेयों की कृपा से प्रभु स्री राम की क्रपा से भगवान परसुराम जी की क्रपा से कि आप अपने पापों का प्राश्चित कर सकें इस एकम सनातन भारत पायटी को समर्थन करके मेरे पास सब्द बहुत कम है ग्यान भी आप लोगों से बहुत कम होगा इसलिए मैं अपनी वार्णी को भी राम देता हूँ और भी बिद्वान जन जुड़े हैं मैं उनको सुनना चाहूँगा हर हर महादव जैसी राम जैजै स्री हरी भगवान परसुराम जी की जैसी राम लिकेटी बहुत जबर जबर साथ ने वक्तवे दिया और सही में आई उपनिंग है और शायद मौरोले सभी की जर्नी से मैं बिजेश सर को भी मैं बड़े लंबे समय से जानता हूँ बड़े प्रखर वक्ता है और मेरे से वो चूग होई माफ कीजिएगा और देखने में थोड़ा आप देखे नहीं थे मुझे आप आगए तो आप भी अपना प्लीज वक्तवे रखेगा प्यू जी आप कुछ बूलना चाहते तो आप बोल लीजी और फिर क्योंकि यहां बैठे वे पैनल में सभी प्रखर रखता और बड़े अनुभवी लोग है तो मैं तो इनके सामने को इतनी बड़ी तो रखता नहीं हूँ तो बार बारी बारी आप अपना वक्तवे देना शुरू करें प्यूं जी आपसे शुरू करते और माप किजिएगा कोष्ट इतना गंदा फस गया भाई मैं देते देते इधर उधर करते करते ठक गया जाही सब्सक्राइब करना इस सब्सक्राइब कर रहा हूं बट मैं भी विवश हूं शमायाची हूं आपका और आपके बड़े सम्मान के साथ जैसे वैसे हम चलाने की भावना के साथ इसको जारी रखेंगे तो प्यूर जी आप अपना वक्त विए देना चाहेंगा आप है अभी प्यूर सार शायर वो कहीं आगे पीछे है हमारे साथ प्रदीब जी जुड़े है जो प्रदीब जी जुड़े है जो प्रदीब जी आप अगर कुछ बात कर रहे हैं ये सबसे अच्छी बात है अब रही बात एक पार्टी के रूप में एक विकल्ब बनाना वो कहां तक सही रहेगा कहां नहीं रहेगा आप लोगों ने सबने बहुत उसके उपर रिसर्च करी होगी तेकिन कुछ अभी जो चर्चाएं हो रही थी जैसे हज के अंदर सबसीडी दी जाती है और वो आज भी कंटिनू है सबसीडी पहले दी जाती थी इसकी मैं पूरी डीटेल्स और निटी ग्रीटी में पहुत डेफ्थ में गया हूँ कितनी दी जा सकती थी क्या पूरा में डेटा एक आपको प्रिजेंट कर सकता हूँ लेकिन शॉट म कुछ फ्लाइट कंसेशन्स हैं और यह सब चीजें दी जाती थी जो कि आज के समय में बंद कर दी गई है तो हज के ओपर सबसीडी ऐस सच अभी आज के समय में है यह तो मिरे लिए एक न्यूस की बात है क्योंकि कोई भी सबसीडी नहीं है मतला हम अगर जैसे जो भी बाते करें ठीक है पार्टी बनाना बहुत बात है बनाना चाहिए अपना सनातन का नाम जो है आगे बढ़ाने के लिए जो कुछ भी हो सकता है और जो कुछ भी कोई भी करेगा ना उस सब के साथ में है रहा हैं लेकिन फैक्ट्स जो है अपनी अपनी डिफाइंड होनी चाहिए कि हम क्या बाते कर रहे हैं. नंबर टू जो अभी चर्चा हो ती के सा क्या है कि अधन का ऋस ऐसा हुआ और मंदरूं का क्या बलते हैं इस प्रकार से किए गया और मंदर जो है सरकारी है तो सरकारी मंदर जो है इसकी सबसे पहले हम लोग जड़ा एक हिस्ट्री देखते हैं ये सरकारी मंदर जो किये गए मंदरों का जो पैसा सरकार के पास जाता है ये कहां से शुरू हुआ क्यों हुआ किस कंडिशन में हुआ है और सरकार उसमें क्या कर सकती है और बन्दूवादी जितने भी संगठन हैं उसके लिए क्या करें? डेफिनेटली ये बिल्कुल होना चाहिए और मंदर फ्री होने चाहिए पूरी तरीके से मैं इसके पूरी तरीके से पक्षमे हूँ. जो कोई भी हमारे मित्र हैं, भाई हैं, मैं उनसे एक चीज बोलना चाहूँगा, हम सब सनातनी हैं और संजय जी, डॉक्टर संजय जी हैं, हम सब लोग बहुत सारे प्रैटफॉर्म्स पे, बहुत सारी चीजों के लिए हम सब ने साथ में काम किया, ठीके? यहाँ पे जितने मैं चेहरे देख पा रहा हूँ, इसमें से करीब-करीब देखा जाए तो 40-50% लोग जो हैं, वो मेरे साथ कहीं ना कहीं जोड़े रहे हैं, ठीके? तो कोई ऐसा मत समझ यह का कि मैं विरोधी हूँ, देखे क्या है, निंदक नेरे राखिये हम सब ने सुना हुआ है, तो तब रखने के लिए और बोलने के लिए आ गया, ऐसा कुछ नहीं है, यह बिल्कुल इस तरह से बिल्कुल मत लीजेगा, लेकि मेरा परसनली जितने लोग मुझे जानते हैं न, वो अच्छी तरीके से जानेंगे कि भारती जनता पार्टी में मैं बदादिक करी था यहां प पॉलिटिक्स मेरे लिए एक सेकंडरी है, पॉलिटिक्स मेरे लिए एक सेवा की तरह है, और मैंने हमेशा इसको सेवा की तरह लिया है, ठीक है, जब मुझे एक्छा होती है, मैं पार्टिसिपेट करता हूँ, जब मुझे अपने परिवार चलाने के लिए एक्छा होती है, संग के हम लोग बच्पन से सवक रहे हैं हमारे तीन गड़िया संग में रही है वो So Сब्बल में सब्सक्राइब आप पॉइंट रखेंगे, बिल्कुत सुईकार करेंगे हम उसको मैं यह नहीं बोल रहा हूँ कि हम जो बोल रहा है बिल्कुत सत्ते है तो मैं जो बात कर रहा था कि जो मंदिरों की चर्चा हो रही थी इसको बड़ा गहराई से हम लोग देखने की कोशिश करते हैं सबसे पहले क्या हुआ जब जिस समय पर इस्ट इंडिया कंपनी आई थी उस समय पर इस्ट इंडिया कंपनी एक रूल लेके आई थी जिसमें क्या है कि क्रिश्चिन मिश्णरीज भी और मुसलिम्स की जितनी भी कैबलते हैं मस्जिते हैं और हिंदूस के टेंपल यानि जितने भी religious places हैं ये सारी की सारी उसके अंडर में आएंगी और वो ही उनको manage करेगी और उनका पुरा fund जो है वो manage करेगी ठीक है उसको मदरास act बोला जाता है तो उसके बाद क्या हुआ कि Muslims ने और Christians ने इसका बहुत भारी बिरूद किया बहुत भायंकर बिरूद किया हिंदों ने उस समय पे पता नहीं क्यों बिरूद नहीं किया तो हुआ क्या कि Christian मिशन दीस तो सबसे पहले free होई गई क्योंकि क्या है कि ultimately जो लोगों लगाया था वो खुद भी Christian थे वो सकता है उनके मन में ही नहीं कि इनको करें वो एक ड्रामा करने के लिए लगाया होगा कि सबके साथ एक जैसा treatment करते हैं लेकिन Muslims ने भी अपनी मस्जिदें जो हैं उससे free करा ली कोई तरीके से वो भी free हो गए वो free होने के बाद लेकिन क्या है कि उस समय पे जो एक revolution होना चीए था वो नहीं हुआ उसके बाद में exact date में थोड़ा सा miss कर रहा हूँ 19 I think 1946 की बाद है उस समय पे क्या हुआ कि वापस से एक rule लाया गया जिसमें हिंदू temples को free करने की बात करी वो British नहीं है ना यह पहले जो लेकि आया थे उस समय बिटिश सरकार नहीं हुआ करती तो उस समय इस्ट इंडिया कंपनी थी in fact ठीक है लेकिन अभी British सरकार लेकि आई कि हिंदू temples को free करेंगे लेकिन उसके बात में बहुत सारे issues खड़े हुए यह हुए कि क्यबल ते कौन इसको कौन सी organization इसको manage करेगी और British government ने इसको on hold डाल दिया उसके बात में आज़ादी मिल गई उसके बाद में जो government आई उन्होंने इसके ओपर कभी विचारी नहीं किया आज एक सरकार बनी हम उसके ओपर एक हजार लांचल लगा सकते हैं पिलकुल लगाना चाहिए हमको सरकार है हमने vote दिया हुआ है लांचल लगाना हमारा परम करता दे है लेकिन वो सरकार जो है उसस अरातन धर्म को माना जाता है उसमें एक साूद के टेंपल अलग हैं नौर्स के टेंपल अलग हैं महराष्टा के टेंपल अलग हैं ठीक है मैंने तो यहां तक आपको देखो बड़ा क्रूड बात कहूंगा मैं इस गहराई में भी मैं कई बार जा चुका हूँ हिंदू ने विजिट किया तो जो वहां से रिस्पॉंस आए वो शाद पब्लिकली बताने लायक नहीं है तो यह एक इतना कॉम्प्लिकेटिड विश्या लगा कि सरकार भी डेफिनेटली इसके ओपर कुछ करना चाहेगी कोई भी विरोधी नहीं है लेकिन एक पूरा का पूरा एक जो टेंपल है उसका क्या वोलते है एक विविक्टी जो है उसके घर में अभी मैं देख रहा हूँ कई सारे टेंपल से हैं मैं एक सकता आम से लेकिन तूंगा नहीं वहां पर क्या हो रहा है वहां पर एक जो विक्टी बेड़ा हुआ है और दोनों के बिसमान कंपड कि मैं देख रहा हूँ, दूसरे जो ब्रामण हैं, जो की बहुत ही समर्थ हैं, बहुत ज्यानवान हैं, और वो बहुत उनके अंदर capabilities हैं, उनकी स्थिती क्या हो रही है, उनको क्या है कि दो टाइम खाने का रोटी नहीं मिल रही है, अब आज अकर एक temple में इतना पैसा आ रहा है, व वो temple का पैसा जो है, वो government को नहीं जा रहा है, वो क्या है कि वहीं पे rotate हो रहा है, क्योंकि सारे temples उसमें नहीं आते हैं, जो पुराने temples हैं, वो ही आते हैं सर्फ, लेकिन वो popular हो गया, तो वहां पे क्या देखने को मिल रहा है, कि दूसरे अगर हमारे हाँ पे जो ब्राहमन थे, रामन हैं, जो की बहुत अच्छे ग्यानवान हैं, अपना पूरा जीवन जो है, उसमें समर्पित कर रहे हैं, कम से कम उनके लिए, सबको सबके लिए कुछ ना कुछ एक ट्रस्ट बना के कुछ ना कुछ करना चीए था, वो नहीं हुआ, तो ये सारी चीजें जो है, व हमारा विश्य है ना, हम हर्ची सरकार अगर हमारी क्या है कि बनी हुई है, एक ऐसी सरकार बनी है, जो की हिंदों के कहीं ना कहीं पक्ष तो रखती है, हम अगर बिल्कुल ऐसा बोलते हैं, आँख बिल्कुल नहीं रखती है, ये गलत हो जाएगा, तो रखती तो है, लेकिन बाकी जो काम है वो हम हिंदूओं को करना है कि सरकार करेंगी कि प्रधान मंत्री जी बोलेंगे कि साब क्या बोलते हैं हम हिंदूओं के लिए काम करेंगे हिंदूओं को स्वयम अपने लिए काम करना पड़ेगा ना मैं पार्टी के विरोध में हूँ और हिंदुत्व तो देखिए हमारा पहला एजंडा है हम जन्म लिया हिंदू में मैं चाहूंगा कि अगले साथ जन्म या जितने भी जन्म होते हिंदू में ही जन्म हो और यहां पे सनातन धर्म के लिए कहीं ना कहीं लोगों को सिक्षा देने का कारे जो है यह सब भी मैं करता रहता हूँ अपने पर्सनल लेवल पे जो कुछ कर सकते हैं वो सब करने की कोशिश करते हैं तो सनातन धर्म के विरोध में कभी जाएंगे ऐसा मत सोचिएगा आपकी विरोधी हो सकता है आपकी हमारी विचालधारा ना मिले लेकिन हमारा जो लक्ष है वो कविन कहीं ना कहीं एक ही है सुशिल जी और अंकुर जी दोनों थोड़ी दिर में प्रस्तूत होंगे बापिस उनका कुछ काम था उन्हों प्रमिस करके रखा तो थोड़े समय के लिए वो गए हो और वड़ी वक्तविया देखे गए है और आपके क्वेश्चन आंसर के भी आंसर करने के लिए उन्हों अगर समय दे तो सुमिच जी तू इगर तो स्पीक सम्थिंग तो शायद अगर उनको सुन लेते हैं तो थोड़ा हां तो सुमिच जी आप ही बूले सर प्लीज तेम्क्यू देखे पहले दो इन्होंने उत्राखंड के मंदिरों के वीचे में कुछ नहीं बताया और जो उसमें है हिंदू धर्म आचारे सभा उसके अंडर जो है न सारे वो प्रोविजन्स हैं जो वो करना चाहें मंदिर कैसे रन हो सकते हैं क्योंकि ब्रेटिशर्स ने जब आके वो अधिग्रहित किये तो उससे पहले वो अधिग्रहित होते थे उसमें से कुछ मंदिरों का है कि उनको मतलब उनके जो एंसेस्टरस हैं किन के मंदिर हैं कौन उनको वो कर सकता हैगा केवल और केवल यही विशे हैगा और यह क्या कहते हैं सिरफ और सिरफ जो है फिलाल तो मैं इतना ही कहना चाहता हूँ और समय आने पर गो कि आप मेरी भावनाएं मेरे को लगता है लोग समझने का प्रयास करेंगे और हिंदुों में और जनता में आम जनता में आक्रोश बहुत है चाहे वो सोशल मीडिया पर और इसको महसूस करें न करें बट जनता जो नहीं तो उनकी मर्जी है धन्यवाद अगर मैं अगर मैं आगे जरूर अपने विचार व्यक्त करने के लिए तो अतंतरर होंगा और मैं यह आशा रखता हूं कि आप मुझे इसके लिए बादित नहीं करेंगे धन्यवाद सूमित जी पर मैं चाहता हूं कि यह कोई one-to-one ना हो और डॉक्टर संजे जी कुछ बूलना चाते थे तो ब्रीजेश जी अगर थोड़ा उनको सुनके फिर आपके पास वापिस आए तो अगर आपकी क्रिपा हो तो क्योंकि ब्रीजेश जी को भी कुछ बक्ते वैद देना है इसलिए नहीं तो आप पूछ रहा हूं उनसे भी परमिशन ले रहा हूं खीक है ना तो संजे सर प्लीज आप कुछ बूलना चाते हैं देखिए अभी प्रदीप जी ने बहुत सारी बाते कही मुझे सिरफ मैंने पहले भी एक बार कहा था फिर से एक बार सबको स्मरन देता हूं हम जिस राष्ट्रिय स्वयम सेवक संग परिवार में तयार हुए है संग हमेशा कहता है कि संग कोई पहला हिंदुतोवादी संगठन नहीं है ना ही संग एक अकेला हिंदुतोवादी संगठन है संग कहता है कि हमसे पहले भी बहुत सारे रुशी, मुनी, आखाड़े थे, मठ थे हमारे से पहले भी कोई आरिय समाज था हमारे साथ में भी कोई स्वामी विवेकानंद मिशन है राम कुरुष्णा आश्रम है हमारे बाद में भी कोई स्वामीमान भारत है अगर हम प्रमान माने तो राजनीती में भी हिंदुत्वादी बहुत सारी अलग-अलग संगटन होने चाहिए और कौन बड़ा हिंदु है किसके अजेंडा में सबसे ज़्यादा हिंदुत्व है ऐसी कॉंपिटेशन होनी चाहिए और जिनके उम्मीदवार सचमुच में प्रखर राष्ट्र मक्त हो और कटर हिंदुत्वादी हो उसे वोटिंग डिवाइड किये बिना वोट होना चाहिए Otherwise Congress से आए वाले उम्मीदवार अगर किसी हिंदुतुवादी पार्टी से बनते है तो options की जरूरत है हमारे मठमंदिरों को मुक्त करानी की बात आती है तो options की जरूरत है किसी को minority के नाम पर 35% वाले लोगों को अगर आप subsidize करते हो तो options की जरूरत है और options ऐसे हो कि उनकी demands स्परधा में आए और ज्यादा हिंदुतुवादी बने हम चाहते है कि एक से एक हिंदु सनातन धर्म के नाम पर संगठन बने राजनेतिक संगठन भी बने तभी हिंदुओं के लिए अच्छी बात होगी सिरफ हम सब लोगों के लिए उसमें voting divide नहीं करना है election के समय हमने उम्मीदवार देखना है कि कौन सा प्रकर राष्ट्र बगता है और कट्टर हिंदुतवादी है डिवाइड ना होते हुए उसके लिए करेंगे वरना कांग्रेस की विचारधारा से आया हुआ उम्मीदवार अगर हिंदुतव के नाम पर खड़ा रहता है तो ये हिंदुओं के लिए अपमान की बात भी हो सकती है सनातन हिंदु धर्मका नाम हम सब के लिए प्यारा है गुरुपया इस राष्ट्रिय स्वयम सेवक संघ की विचारधारा को अगर स्विकार करते है तो हमें ये स्विकार करना पड़ेगा कि ऐसे ओप्शन की जरूरत है धन्यवाद जैश्री राम धन्यवाद संघ जी और आपने बड़ी ये सही बात की और ऐसे ही विचारों के साथ पार्टी बनी है उसमें कोई दोराय नहीं है ब्रिजेश जी के पास सलेंगे और फिर कुराना जी के पास फिर मुन्ना भाई, मनोज भाई और प्रोजेक्ट भाई के पास प्रिजेश जी प्लीज से प्रात्ना करूंगा कि आप लोग आगे बढ़ें और ये ये होना भी चाहिए क्योंकि तभी प्रेसर बनेगा प्रेसर बनने के लिए भी ज़रूरी है अभी तो एक छत्र राज चल रहा है जाहे वो हो नँढ़ा हूँ मैं भी उदारण देने लगूं कि भाई वास्तो मिन के किछनी ओकरनी में कितना अंतर है तो मैं बहुत ज़़दा उदाण दे सकता हूँ और बयान बयान मैं इलाउंगा कब कब बयान आहत करने वाले हैं मतलब सीना छलनी करने वाले बयान दिये गए हैं देश के आदर्णी पधनमंत्री के द्वारा मैं बयान गिना दूंगा मतलब वामपंथियों का एजेंडा तक मैं कहूंगा चलाया गया है हिंदु समाज को विभाजित करने का पुर्जोर कोशिस किया गया है ऐसे बयान दिये गए हैं मैं उन्हें यहां गिनाना नहीं चाहता तो मेरा इसपष्ट मानना है कि भई मजबूरी कुछ नहीं है और नहीं आरोप लगाया जा रहा है जिस दिन 80% गवरक्षको का डोजियन निकाला जा रहा था उस दिन निगाह से उतर गए जित अंदर खुराना जी है यह उस समय डिवेट में काफी आया करते थे जवाब देना मुश्किल हो रहा था कि चाब बोलें और वही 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 प्रदान मंतरी जी पिछले तीन सालों से राम नौमी के औसर पर पत्थर बाजी हो रही है तलवारे निकल रहे हैं बंदूके निकल रही हैं नुपूर सरमा के मामले में कनिया का गला रेट या गया एक बयान नहीं आया जो तलवारे निकाल रहे हैं जरा इनका डूजीर तू निकालो ये कौन है कम सकम इतना तो बोला होता उने वेकिन एक बयान नहीं आया जो अरोप की बात है अब फिर उसके बाद ये जो मुस्लिम तुष्टी करन से तिप्टी करन की और अग्रसर हो गए बैई त्रिप्ट हो ही नहीं सकता आदमें त्रिप्ट कैसे होता है भोजन से तो बैई उनका भोजन कौन है काफिर तो आपको जब खा जाएंगे तब त्रिप्ट होंगे सीधी सी बात है अब ये न समझ में आए तो भाईया भगवान भी आपका मालिक नहीं है भगवान भी बचाने नहीं आएगा उनका लक्ष बिल्कुल क्लियर है वो जो बोल रहे हैं ऐसे ही नहीं बोल रहे हैं वो आपकी नव्ज को तलास रहे हैं कि आप करना क्या एक एक्षन का रियक्षन कैसा हो रहा है जैसे अभी यह कौन था मौला ना था जो बोल रहा था कि हमें आप फिर से क्या कहते हैं एक अलग राष्ट की मांग करनी चाहिए तो ऐसे बयान क्या किसलिए आते हैं ऐसे बयान इसलिए आते हैं कि आप कैसा action का reaction करते हो अब जो यह मुस्लिम मुहलों की बात हो रही है सोची इस देश में मुस्लिम मुहलों की बात की जा रही है यह मुस्लिम मुहलों की बात यही है यही दर्साता है न कि आप क्या करते हो पचासी परसेंट हिंदू दिस देश में उस देश में तुम महले की बात कर रहे हो यह पूरा देश हिंदू का है तो तुम्हारा सब कुछ बंद कर दिया जाए यह बोलने वाला नेता पैदा होना चाहिए साप साप सब्दों में यह यह नोटेंग की बंदों नहीं चाहिए बैया सबका साथ सबका विकास ये ड्रामा है और इसी ड्रामा ने बेड़ा गर किया है ये जब तक बंद नहीं होगा बिल्कुल साप साप सब्दों में बोलने वाला हो बैया इस देश में रहना है तो यहां पर पचासी परसंट की भावनाओं का सम्मान करते हुए रहो हमारा उनके काते हैं यात्रा पर या फिर जुलूस पर कभी पत्थर नहीं मारा है लेकिन वो उनका मुहला हो जाता है ये बोलने वाला नेता होना चाहिए आज तक एक भी नेता बोला हो किसी भी राजनीतिक दलका बोला हो एक नहीं बोलने वाले हैं तो मैं उमीद करूंगा कि ए मिलेगा और सूचिए एक बात मैं और बता रहा हूं अभी मैं एक खबर पड़ रहा था पचासी परसेंट से खुश नहीं हो रहे हूं 15 परसेंट की ओर जा रहे हूं कि पता चला है मोजी जी कि मन की बात को अब क्या काते हैं उत्तर वदेश के उसमें पढ़ाया जाएगा मद लेकिन समझ में ही नहीं आ रहा है करेंगे आप अब हमको तब चाहिए ना नोबिल प्राइज पीस का तो सब को सुची के लिए चल रहा है दनिवाद ब्रिजेश जी और इसी के साथ मैं बताना चाहूंगा कि उपर मैंने जो पार्टी के सब्त सिध्धान्त है वो शेर किये और उसके साथ रजिस्टिशन लिंक भी है आप सभी धर्म जो धर्म की भावना रखते है वो लोग पार्टी से जुड़े रजिस्टिशन करवाए और आपका तन मन धन एक हिंदू कारिय के लिए आप रखे क्योंकि हिंदू का लड़ाई अभी बाकि है अभी हमें और स्व करने के लिए पार्टी ने मुझे बोल की रखा है क्योंकि जब मैं जुड़ा तो मैंने अपने सुझाव दी और मेरे सुझाव उन्होंने माने और काफी कुछ इंप्लिमेंटेशन और शुरू हो गया है तो पार्टी बड़ी उपन है आपके सुझाव विचार जानने के लिए और यह बात आप समझ की रही है कि यहां उपर से कोई आदेश नहीं आता है हमें सब को मिलके ही खड़ा करना है ऐसा कोई ऐसा व्यक्ति विशेश या कुछ भी नहीं है जहां से उपर से आएगा और सब सुनेंगे सब की राय ली जाती है सब रात में बैठके इस विश्ति चर्चा करते हैं और जो करिया कलाप हमें करना होता है वो आगे की रण निथी ताय होती है तो धनिवाद प्रिजेश ची यह बताने के लिए अरे सुमित भा कितने घंटे से बैठा मुझे लगता है मैं बीच में कुछ बोलू कुछ एड़ाउन करू पड़िये हमारा नॉर्मल स्पेस निए जहां हम मित्र लोग बैठते है और चर्चा कहीं भी कल ले तो चल जाता है सुशिल जी फिर से हमारे बीच में जुड गए है सुशिल जी आ आप हैंडरेस कीजिएगा फिर से मांग लिजिएगा तुरन में दिने का प्रयास करूंगा पर प्लीज अभी सुशिल जी चीफ गेश्ट है हमारे और की स्पीकर है तो सुशिल जी आपका बड़े भाव क्रदेस आपका फिर से स्वागत है स्पेस में हमारे साथ रितु जी भी जूड़ी है हमारी बड़ी पुरानी मित्र भी है बड़े लंबे सर्माईस हम लोग मिलके ट्विटर पे और सुशिल मेडिया में जन जाकृति और हिंदू क्वाजिस के लिए काम करें मैं रितु जी को भी रिक्विस्ट करूंगा कि आप भी माइक ले ले और सुशिल कि प्लीज आप पंटिनू रखे और कुछ क्वेस्टन्स थे लोग आपसे पूछना चाहते थे वेट कर रहे थे कि आप वापीस आए तब पुछेंगे और खुरानाजी भी कुछ कहना चाहते है बट आई डोन नो वो ड्रॉप हो गए तो कैसे करेंगे सुशिल सर आप आप इमारे बट बारत आप तो का प्रणी आप पुछ कर रहे थे लिंगया जाएगा यानि कि भारत वरश में रहने वाले लोग अगर पांच परतिशां से कम है उन्ही को माईनूरीटी राइट्स मिलेंगे और विष्व में रहने वारे सारे हिंदू को भारत को उन्की मदर्ले जाएगा, यानि कहीं भी उनके साथ कोई भी घटना होती है, तो भारत वर्ष में बीना संकोच वापिस भी आ सकते हैं, या तो उनके राइट्स के लिए इंडियन गवर्वर्मेंट भी वहाँ पर लड़ सकती हैं, कि हमारे लोग हैं, और वी आ गुएंग तो स्टेंड बाइ हमने एचलियाग जो हिंदू शुरक्षा संग हमने बनाया था, उसमें पाकिस्तानी हिंदू जो आके बसे थे बजनों के टीले पर सब्जाना तो उनके साथ में काम किया था, उनके प्रश्णों को भी सुना था, और हमसे जो बन पड़े वो हमने किया था, तो बहुत ही दा आज भी पनिस्तिती बाइस चलो रूख रहे हैं, एक्टेने उनको परमीशन तो मिल गई है, बट यह थे आ नोट इन वेल बिंग कंडिशन को बहुत ही हमारे लिए क्योंकि इतना बड़ा देश है, अब तो हम वल्ड की पांच की एकोनोमी बन गये, लेकिन अगर हमारे ही के लिए अगर हम मकान दे नहीं पा रहे हैं, जॉब नहीं दे पा रहे हैं, उनको सही जंग से अगर दहिने का नहीं कर पा रहे हैं, बहुत दुखा दे, और इनके कॉन्ट्राइट लिक्शन में मैंने सुना था कि कुछ रूहिंग याओं के लिए फ्नैट भी दिल्ली में तो यह भी बहुत दए नहीं है, तो सुशेच आप अपने विचार इस पे रखने प्रिश जो सिधान्त वाली बात है, मेरा उस मामले में एक मत है, मैं उसको आपके सामने रखना चाहूंगा, सिधान्त एक शाश्वत सत्य होता है, सिधान्तिक बात जो है, वो हमारे समस्या के हल के लिए एक moral compass, एक ideological compass का काम करती है, यह अपने आपने issues हैं, और यह issue अगर solve हो जाता है, for example, एक issue था, 370 का हटना, वो सिधान्त से ज्यादा एक उद्देश, एक लक्ष था, सिधान्त हो सकता है उसके लिए, ऐसे विशेयों के लिए, कि हम अपने समविधान में ऐसा कोई भी प्रावधान नहीं रखेंगे, जो भारत की एकता, अखंडता, और भारत की सनातन, जो प्रिष्ट भूमी है, उस पर आघात करता हो, इस समविधान के विशेय में एक सिध सिधान्तिक आग्रह है, और ये शाश्वत आग्रह है, ये किसी एक विशेय पर, एक उद्देश पर, एक लक्ष पर आधारित या निर्भर नहीं है, और ये सदा सरवदा रहने वाला है, तो सिधान्तिक आग्रह जो होते हैं, वो किसी एक विशेय को लेकर के नहीं हो सकते, वो विशय फिर उस सिधान्त द्वारा निर्धारित होता है तो जहां तक ये विशय को हाड़ भाशित करना हमारा सिधान्त अब उसके विशय के हमारे क्या प्रावधान होंगे हम इस विशे को संबधानिक स्थर पर, राजनेतिक स्थर पर, नीतियों के स्थर पर, अर्थियोस्था के स्थर पर, सामाजिक विमर्ष के स्थर पर कैसे तै करेंगे ये फिर विभिन विशयों और आयामों की बात हो जाती है और वो हम समय समय पर उसमें परिवर्तन होता रहता है लेकिन ये परिवर्तन इसके विशय में नीती और निर्ने कैसे तै होंगे उसको सिध्धान्त इनफॉर्म करता है उसको सिध्धान्त तै करता है वो सिध्धान्च उसके लिए कसोर्टी बनता है एक टच्टोन बनता है तो उस प्रिष्टी से ये जो विशय है ये विशय अनेक्सेप्शनबल है कि भारत में यदि हम अल्पसंख्यक तै करते हैं तो एक तो ये उचित ही है ये बलके कहा जाए कि ये मुर्खता पूर्ण है भारत जैसे बड़े देश में पांच प्रतिशत भी एक बहुत बड़ी संख्या है पांच प्रतिशत की संख्या इस देश में एक करोड से उपर लोग हैं और जिनकी संख्या एक करोड से जादा हो वो बहुत बड़ी संख्या है ऐसे में उनको हम अल्पसंख्यक माने और अल्पसंख्यक दरजा दें ये अपने आप में बहुत generous proposition है extra generous proposition है इसके साथ कुछ और criteria जुडने चाहिए देखिए किसी को अल्पसंख्यक मानने के क्या उदेश है अल्पसंख्यक मानने के ये उदेश होते हैं कि वो उसकी जो पहचान है अस्मिता है उनकी उनकी जो सामाजिक दशा है वो ऐसी है कि वो घट रही है या किसी संकट के कगार पर है या किसी अन्य कष्ट से पीड़ित है तो अल्पसंख्यक होने के नाते सब ये घोग रहे हैं और इसलिए उन्हें किसी तरह के प्रावधानों के माध्यम से इस परिस्थिती से इट संगट से उबारा जाए ये अपने आप में केवल एक बिना किसी प्रसंग की बिना किसी ये एकदम निर्पेक्ष सिधान्त है जी और ये हर हालत में लागू होगा भाई कता ही नहीं कता ही नहीं सबसे पहले किसीभी माइनॉरिटी को माइनॉरिटी कहने का अउचित्य क्या होना चाहिए केवल संख्या केवल विशुद्य संख्या नहीं उसकी क्या अब जैसे linguistic minorities हैं तो minorities में language को लेकर कि एक minority है उसके साथ क्या problem है और उसको कैसे pressure देना है किसी की state में minority है किसी की राष्ट के पूरे calculation में minority है कोई district के अंदर minority है तो आप minority के सिद्धान्त को कहा apply करेंगे और उसके क्या परिणाम होने जा रही है और उसके माध्यम से आप क्या achieve करेंगे ये इन सब विशेयों से निरपेक्षनिरने नहीं हो सकते ये इन सब विशेयों के सापेक्षनिरने है और इसके लिए आपको एक सिद्धान्त बनाना ह किन परिस्थितियों में आप अलप संख्यक होने का प्रावधान ट्रिगर करेंगे और उसका आधार क्या होगा और उसका आचित्त्य उसका कुल मिला के कारण क्या किन कारणों से आप करेंगे इसमें यदि कोई 5 प्रतिशत से भी अधिक हो और उसके लिए आचिते बनते हो तो करना चाहिए और अगर आचिते नहीं बनते हैं, अब जैसे मेरा सिख समुदाय है, मेरा सिख भाई है पहले तो मैं मेरा मन नहीं मानता कि मैं उनको हिंदू समुदाय हिंदू पहचान से अलग मानू लेकिन यदि उनका ये आगरह है कि वो हिंदू समुदाय हिंदू पहचान से अलग है तो आज उन्हें कौन सा संकट है इस देश में वो इस देश के सबसे संपन्ञ, सबसे हर दृष्टि से संपन लोग हैं और उन्हें वो तो मदद करने वाले लोगों में से हैं, मदद चाहने वालों में से नहीं हैं, फिर आप उन्हें क्योंकि एक कारण निर्पेक्ष प्रक्रिया के तहट उनको अलपसंख्यक बना दिया, फिर अलपसंख्यक बना दिया, तो उनक संख्या केवल इस कारण से हो कि वो किसी कष्ट में अपनी संख्या के कारण किसी प्रशर में है और इसलिए उन्हें उस कम संख्या होने के कारण एक मदद की आवशकता है और दूसरा भारत वर्ष हिंदूओं की नई सरगिक भूमी है उनका इस भूमी पर इस भूमी के नागरिक होने के लिए पूरा अधिकार है विशेश तह तब जब उनके पित्र उनके पूरवज इस भूमी में रहे और किनी अपरिहार कारणों के कारण वो छूट गए हमसे यहां से ले जाए गए गिर्मिटिया देशों में दास प्रथा के उन्मूलन के बाद लगभग दासों की ही तरहां यहां से धोड़ों के ले जाए गए वहां मज़़ूरी करने के लिए आज वो दूर दराज सूरिनाम गयाना ट्रिनिडाड फिजी मौरिशस साउथ आफरिका ऐसी जगहों पर बिखर गए छितर गए उनका इस भूमी पर उतना ही अधिकार है हिंदू होने के नाते उनके पूरवजों का यहां होने के नाते तो हमें यह एक सिधंतिक रूपे स्विकार करना पड़ेगा कि भारत माता उस समय का भारती व्यवस्था प्रशासन उनकी मदद को नहीं आ सका आज वो जिसमी परिस्तिती में हैं उन्हें यह अधिकार मिले कि वो इस भूमी को अपनी मात्र भूमी समझें, इसके अपना पुत्र मानें और यहां उसी अधिकार से आए जैसे उनके पूरवज यहां रहा करते थे इसी तरह हिंदूों का इस पूरी दुनिया में कोई ठोल ठिकाना नहीं है और हिंदू होने के कारण उन्हें कई बार जेलना पड़ता है संकट को, कष्ट को, प्रतारना को, भेदभाव को तो यह भूमी उनके लिए आश्रय सिद्ध हो और इस भूमी की व्यवस्था उनके लिए आवाज बन सके उनका संबल बन सके, उनको सहोधर माना जाए, यह एक सैथान्तिक अधिष्ठान, एक आग्रह, एक वैचारिक आग्रह हमारा बन सकता है अब उसमें से किस समय कौन सी नीती और निर्ने की आवशकता है किसी विशेष्ठ परिस्थिती में, उसको यह सिद्धान्त इनफॉर्म करेगा, उसको यह सिद्धान्त तै करेगा और वो नीती तब ततकालिक निर्नेओं के लिए उसी में से निकलेगी तो सिद्धान्त शाश्वत होते हैं, विशे आते जाते रहते हैं, तीन सो सत्तर था, चला गया, अब नहीं है, लेकिन उनिफॉर्म सिविल कोर्ड एक विशे है, अब यह सिद्धान्त नहीं हो सकते मेरा कहने का मतलब आप समझ रहे हैं, आशे समझ रहे हैं, यह विशे हैं जो समय समय पर आते जाते रहेंगे, कल नहीं विशे आएंगे, लेकिन हमारे सिद्धान्त अचल हैं, अटल हैं, और उन सिद्धान्तों की कसोटी पर उन विशेयों के निरने लिये जाएंगे, नीत इसको थोड़ा और विस्तरत रूप से परिभाशित करने और इसको माजने की आवशकता है, लेकिन जो इसकी आत्मा है, इसके पीछे जो प्रिर्णा है, मैं उससे पूरी तरह सहमत हूँ। और यहां पर इतना ही नहीं, एक हिंदू हूमलेंड के तरह यहां के सांस्कृतिक वच्चारिक जो हमारी धरोवर है, उसको संजोते हुए भी कुछ कानून प्रक्षेपित किया जाए, जिससे हिंदू हितों की, हिंदू संस्कृतिक की, हिंदू इतिहास की रक्षा हो सके, और हिंदू खुद वही स्वण युग में वापिस जा सके, जहां पर धर्म का राज्ता, तो हम आगे बढ़ेंगे, I think उसके बाद, मुन्ना भाई थे, फिर पुजेक भाई, फिर इंद्रा भाई, फिर अबजित भाई, अर्मनो जी प्लीज एंडल कीजिएगा, जैस्री प्रस की बात है, हम देखें थे कि कब ऐसी पार्टी उभर कर आईगी, और हम तो सोच नहीं पा रहे हैं कि अचानक कैसे जो है, जन्म हुआ इस पार्टी का, और देखिए, अचानक जो भी पार्टी जन्म लेती है, कभी भी जो है, ट्विटर इस किसे पे मैं धिर देखा नहीं, और आपकी लोग्तियता इस बात से जो है देखिए है, ये पैमाना है कि लग लग एक सो, सवा सो लोग जो है छुपके आपको देख रहे हैं, वो खुले आम आना नहीं चाहते, मैं हर्दिक भाई, मनोज भाई, मैं आपसे निवेदन करूँगा, मैं इतियास होगोल की बात को आरगनाईज किये कि नहीं, उनको नेत्रिक को दिये कि नहीं, ये बताएए, हम बेचाएन हैं आपको जो है वोट करने के लिए, और दुस्मन पारटी जिसने जो है, जातियता का जहर गोल दिया है समाज में उसको नेस्ताना बूद करने के लिए, जैसे हिमाचल प्रदे इसमें ब्रहत सक्ता परिवर्तं करेंगे उसके लिए तैनात हैं, हमारे टाइम लाइन पे देखिए, जातियता का जहर किस तरह किसे बोया गया है, चार लाक भारत वर्स के तेज बच्चे बीदेसों में भाग रहे हैं, ब्रेन ड्रेन और कास्ट बेसिज रिजर्वेशन के बढ़ाने के कारण, भारत गया अर्थ ब्यॉसता चौपट हो रही है, हालत यह की करों लोगों को मुलद अनाज दे करके अकरमड यह बनाया जा रहा है, असी करों लोगों को अनाज दे करके अप प्रत्यक्श्चता वोट खरिदने की कोسस की जा रही है, गाउं में आज क डेट में स्रमिक नहीं मिलते काम करने के लिए, ये कौन सी राजनी थी है, कौन सा भारत है, कौन सा भी कास्चिल भारत का सुत्र है, ये समझ में नहीं आता, आप भाईों बैनों देखो, इसी तरीके से, आप जो है, बहुत, आपके लिए बहुत ही बड़ी अपरिशुनिटी है कि जो जो कोई याद भी गंदा काम करता है न तो अपने आप जह उसके प्रति लोग ब्याकुल रहते हैं और एक अच्छा विकल्प मिलने के कारण जो है आप ऐसे सर्ज आप ऐसे उच्च विभाव के साथ जो है शिखर को प्राप्ट करेंगे कि बहुत ही खुशी होगी ब कर रहे हैं मैं आपको पुर्वी उत्तर प्रदेश में एक कारिया ले दूँगा मुफ्त उसका कोई भाड़ा कोई किराया कोई खर्च नहीं लूँगा आप हमको डियम करिए और मैं तो जानता भी नहीं कौन अध्यक्ष है इस पार्टी के लेकिन हम समझ गया है कि इस पार बहुत कम है चौविस में जिसने पिछले नौ सालों में हमारे अर्मानों को हमारे भारत परस के बाौधिक संपदा को डेमेज किया हम उसको डेमेज करेंगे उसमें पीछे नहीं रहेंगे भायों बàई। Chief भार्विस में आप से बहुत सारी उमीदे हैं और आप जो है अप में अपने पैदल सेनाओं को लगाई है और उनको जागरुकता भियान पे पैसे की कोई देखे यह अभी बात मैं सुन रहा था कि पैसे अगर नहीं रहेंगे तो कोई राजनितिक पार्टी उस नहीं पाएगी ऐसा कुछ नहीं है जब हम ब्याकुल हो जाएंगे तो क्या पैस जो दुरगुण है एसी एक्टी बिवेदकारी नीतिया है उसको समात करने की बात करेंगे तो हम क्या देखेंगे कि पैसा है कि नहीं उस आपके पास बिलकुल नहीं देखेंगे कि हमारी एकम सनातन भारत के पास पैसा है कि नहीं हम के वहला आपके उच्च बिचार कितने किस्ट स्टेडी के हम ये देखेंगे और किसी तरीके से धूप में भी हम वोट देने जाएंगे एक हम सनातन भारत के लिए हम चाहेंगे हार्दिक भाई जरा बताएं आपका अर्गनाईजेशनल स्ट्रक्शर जो है कितना अच्छा है और उसमें क्या प्रगत हो रही है और ज जो है एक ता में कमी आए और एक यूट आप ना हो इस बाग क्या भी ध्यान रिखें मिशेश तोर पर धन्यवाद नवस्कार धन्यवाद मुन्ना भाई आपने सही में बहुत अच्छी बात की हो और जो करना चाहिए उसी पर चोड़दार बात की देखें उपर रजिस्ट हो जाए और आप से संपर्क लिया जाएगा मेरे पास जो संगठानात्मक रूप पे स्ट्रॉक्चरल है वो अभी मेरे साथ क्लियर नहीं हुआ है वो सती शन्ना हैंडल कर रहे है अभी के लिए क्योंकि हमारी जो पॉर्मल मिटिंग है अभी 23rd को होगी मैं भी वहाँ उपस सित रहूंगा और आइटिंग काफी कुछ जो आपके प्रश्णों के जवाब है तब तक हमें मिल जाएंगे और ये बात हम पैन इंडिया वैसे भी पार्टी को एस्टाबिश करने जा रहे है तो हर एक शित्र से हमें पार्टी ओफिस से लेके पार्टी वर्कर्स की आवश के साथ खड़ा रहा जाए ये इनके प्रकार से हम और भी ओर्गनाजिशन खड़े करने के ट्राय करते हैं ताकि हिंदू में सुरक्षा की भावना जो होती हो पुना प्रस्थापित हो उनके लिए डॉक्टर संजाई जी जैसे वरिष्ट जो है धर्मदुरंदर उनका भी स सारे कारियों में जुड़े क्योंकि हिंदू हित की रक्षा करना वही हमारा दर्मा है मैंने तो ये बचपन से तई करके रखा था और इसी बात में मुझे छोटा सा प्रसंद आता है मैं एक शेड़ो अकाउंट से आया था ट्विटर पे एड़े एक साल पहले किसी ने हमारे BJP के वरिष्ट मित्र है दिल्ली से उनका फोन आया और मुझे वेलकम कर रहे है एक्चुली तो वेलकम कि बहुत सालों बात तुम वापिस आ रहे है अभी तो एक गंटे के अंदर की बात है कि फोन आना तुरण शुरू होगा और उनलोगों ने एक बात मुझे होते हैं उनों वो लोग बता रहे थे कि तु आया और मेरे मनों मस्तिक्ष में आ नहीं रहा था और मैं इतना प्रबल नहीं हूं कि खुछ-कुछ पुलिटिकल पार्टी बना सकूँ या कुछ कर सकूँ क्योंकि हमारा जो संगर्टत था वो तो ऐसे भी चितर वितर हो गया था और शायद हम चाहते हैं फिर भी अनुभव की कमी की वज़ा से वह कारियर उस लेवल का जो इस लेवल का भी हो रहा है हम नहीं कर पाते पर देख तो मैंने तो एक साल पहले मुझे बुलाया गया था पर तब थोड़ा रिजिनल काम था तो मैंने बताए कि I will help you but not in the way नेशनल लेवल पे तो कैसे मदद कर लों जबकि आप जमू में काम कर रहे हैं और मैं वहां से बिलॉग नहीं करता हूं पर हां चुनाव का समय हो कभी आप बताए हम वहां आएंगे और आपकी जितनी भी सहारता हो पाए हम करेंगे बट निचरली देखो हमारे रिक्वेस्ट पर पार्टी ने पैन इंडिया का काम शुरू करती है और हम लोग तुरंत ही जूर गए ना आप देखा न अताओ जब पार्टी में मेरी मिटिंग ह मुझे पूछा कि आप क्या चाहेंगे पार्टी के और से मैंने बोला सिर्फ हम सेवा करेंगे ना हमें पद चाहिए ना हमें पार्टी की मेंबर्शिप भी चाहिए आप बोले आउटसाइट से आउटसाइट से आप बोले इंटरनली इंटरनली पर हिंदू हीत की जब तक बात करेंगे तब तक आपके बिना बुलाए मेहमान की तरह हम आपको सपोर्ट करेंगे यह हमारा क्लियर विजन है और मैं चाहूंगा कि हर एक वेक्ति अगर इस पार्टी से जूटता है उसका यही विजन होना चाहिए कि कर्म करना है फल की इच्छा नहीं रखनी है और अप कारों का जो रूख है मैं प्रेडिक कर पा रहा हूं क्योंकि काफी लोग मुझे जानते हैं मैं इस सब विश्यों के बहुत काम किया है कि हमारे पास 20-25 साल से ज्यादा नहीं है लड़ने के लिए क्योंकि फिर लड़ाई inevitable हो जाएगी हम शायद लड़ने की position में भी ना रह में तो यह लड़ाई अभी से हमें शुरू करनी है रोड़ पे भी शुरू करनी है सोशल मीडिया तो है ही है और हर एक आयाम पे जहां ऐसे नोट पॉलिटेकल पार्टी में बता रहा हूं ऐसे हिंदू समाज भी हम लड़ने के लिए रेड़ी है अगर कोई बच्चा किसी भी पक्षपार्टी से है पर हिंदू हित का काम करेगा तो हम भी बुलाए महमान की तरह वहां भी पहुंच पार जाएंगे वह संकल हमने दिया है और उसको कारियान करने के लिए आप सब की सहायता की ज़रूरत है तो आप खुले हाथ से समर्थन करें और एक जूट होके हम भारत वर्ष्क के उसरोण यूग में वापिस दाए इसके लिए प्रयक मशीन होना शुरू हो जाए तो इसे के साथ हम आगे बढ़ेंगे शायद प्रजेक जी का टर्न था फिर मनोज जी फिर अपरचीत भाई फिर बिजेश जी भाई के पास वापास जाएंगे और फिर प आपी चाहूंगा बट समय का सदुपर के प्लीज सुषिल जी से आप क्योए करे तो जयादा बेटर रहेगा दन्यवाद Okay, I actually agree with many of the things Sushil Pandit Panditji says. I actually came for a different opinion on temples, so I just thought I'll put my point forward. But anyway, as far as Sushil Ji ने जो भी बोला, I listened to his speech even before. Abhi आये है, उसके पहले जब आये है, I listened to his entire speech. And you know, I completely agree with him and I also completely agree with all the seven principles of ESB, Ekam Sakshanathan Party. And I believe that this party should grow not just, you know, in certain parts of India, it should grow across the country, even in South India. So, this is my opinion. And yeah, so since you don't want to deviate into different topics, I would, you know, I'll be going to the listener. Thank you, sir. Thank you. Manoj Ji, please. Sushil Ji, I had a very small question to you. Sushil Ji, like, how big of a setback do you think this 10 years of BJP being in power has been for the Hindu cause? Because, you know, this party has used the Hindutva card and 10 years down the line, like, we have not achieved much. They don't seem to be going ahead in so many of the areas. And isn't this going to make things more difficult? Thank you for this question. I think this calls for a much wider and much bigger analysis. On the Twitter space, I can, in very short, say just one thing, that these 10 years have been 10 years of betrayal. This party was given a mandate to rescue a civilization slipping into oblivion. Nothing short of that. Hundred crore Hindus looking into future with despair, with despair. And looking at an alternative political, defined the elections of 2014 and 2019. I have absolutely no hesitation in framing these two elections in these words. But what this government, with such a historic mandate did with that, was unpardonable. We have been diverted into vikas, into economic issues, which of course are important. And there is no conflict between vikas and rescuing the Hindu civilization. There is no conflict. But an artificial conflict was created, an either-or situation was tossed at us, that because only one of the two could happen, so we have chosen vikas. Of course, some good things have happened, but what was a crying need for us has been completely ignored. And one of those things is the direction our crisis of identity had taken, that trajectory hasn't changed. Our crisis of security, crisis of future, that direction hasn't changed substantially, or even cosmetically. Is this the work that we knew of our control? Of course, I had to say, which is the truth of our ancestors? That is a very clear, which is the truth of our ancestors. And everything become the truth among those who were given us all about the nature and the truth. This is the truth, which is true the truth to us, which was given us all about the nature of ourselves and that our ancestors, के उलट है इस से बड़ा द्रोह इस जन्मत इस जनादेश के साथ हो नहीं सकता यह द्रोह कश्मीर में साफ दिखता है यह द्रोह बंगाल में साफ साफ दिखता है यह द्रोह देश के अन्यभागों में दिल्ली में हर्याना के मिवात में साफ साफ दिखता है अगर कहीं इस प वो हमारे सौभाग्य से उत्तर प्रदेश में सतह पर हुआ है उपर उपर कुछ दिखने चार हैं वो इसलिए सुख देते हैं कि पंदेरा है और वहां से केवल एक टिम्टिमाती किरनाती दिखाई पड़ती है तो हम लोग बहुत खुश हो जाते हैं लेकिन उत्तर प्रदेश में भी स्थितियां भयावा हैं सतह पर कुछ चीजें साफ होती दिख रही हैं शितियां इससे भी बुरी हो सकती थी अगर वहां प्रशासन में किसी तरह की कमर कसी हुई ना दिखती वहां पर भी बहुत सी लेकिन अन्य प्रदेशों के मुकाबले वहां स्थितियां थोड़ी बहतर हैं तो दिल को थोड़ा संतोश होता है लेकिन अन्य राज्यों में स्थितियां भयावा हैं बहुत बुरी हालत में हैं शिक्षा के ख्षेत्र में जो पाठ्षे क्रम बदलने चाहिए थे वो कोई शिक्षा मंत्री का शिक्षा से कोई विशेश लेना देना कभी नहीं रहा कोई समझ नहीं रही और इसलिए अपनी ठोकते हुए दिखाई पड़ते हैं कि हमने कुछ नहीं बदला अब क्यूंकि चुनाव सरपर हैं तो आनन फानन कुछ काट चाट हो रही है लेकिन ये दस साल बरबाद हमने कर दिये जो पीडिया इन दस सालों में हमारे बड़े संस्थानों से निख़ी हैं हमारी कक्षाओं से हमारे इन प्राधब्यापकों के हाथों से निख़ी हैं वो पूरा एक बहुत बड़ा नुकसान जिंडु समाज को संस्क्रति को हुआ है और यह न बड़ा जनादेश देने के बाद इतनी स्थाई मजबूत सरकार और नेत्रिप्ट को सब कुछ सौपने के बाद यदि ये देखना पड़े यदि बंगाल में जो हुआ वो भोगना पड़े जो कश्मीर में हुआ और हो रहा है जो पंजाब में होने दिया जा रहा है जो राज देश के जो प्रमुक्स अंकट हैं वो बने ही नहीं हुए वो बलके बढ़ गए हैं और जहां काम होना चाहिए था वो अवसर गवा दिये गए हैं ये कुल मिला के एक बॉटम लाइन है हां कुछ मामलों में अब देश की जो आर्थिक स्थिती है ऐसा लगता है मानुस अधन है लेकिन अगर उनका उप्योग संकटों को बढ़ाने के लिए शत्रूओं को पुष्ट करने के लिए हो रहा है तो ये हमारा दुर्भा क्या है ये हमारा इस ये एक अभिशाव है अपने लिए कोई विशेश साहनुभूती नहीं चुटा पाएगी क्योंकि वो हमार यही जड़ों पर कुलहाडी चलाने वाला काम कर रही है जब नए व्यवस्था में नए सिरे से वाशत्रूपुष्ट हो रहा है सुरक्षा व्यवस्था में प्रशास्निक व्यवस्था में शैक्षनिक संस्थानों में तो हम क्या करें ऐसे और बहुत से विशेश हैं जैसा भी चाहिए एकम सनातिन पार्टी को एक क्रिटीक एक समालोचना एक समीक्षा इन दस वर्षों में गवाए गए अवसरों की और किये गए आघातों की करनी पड़ेगी ये हमारा एक जिसे कह सकते हैं आरोप पत्र एक चार्जशीट इस सरकार पर तयार होनी चाहिए और इस सरकार को कटवरे में खड़ा करना चाहिए उनसे जवाब मांगने चाहिए कि आपने ये द्रोव अपने ही समर्थकों के साथ अपनी ही कंस्टिट्वेंसी के साथ अपने ही आथ इस देश के समिधाय के साथ क्यों किया ये है एक आरोप पत्र एक अभियोग पत्र आतन पार्टी को जल्द ही बनाना चाहिए और उसमें एक बेलाग समीक्षा एक बेलाग आलुचना इन दस सालों में गवाए गए अफसरों की और हम पर किये गए आगातों की सूची बना कर विस्तरतूप से करनी चाहिए इस प्रश्र के लिए धन्यवाद्वाद्वाद्वाद कि हम लोगों को हिंदुत्व के मुद्दों पर कि हम प्रकर राष्ट्र भक्त और कटर हिंदुत्वाद्वाद्वाद्वाद्वाद्वाद्वाद्वाद्वाद्वाद्वाद्वाद्वाद्वाद्वाद्वाद्वाद्वाद्वाद्वाद्वाद्वाद्वाद्वा हमारी स्परधा हिंदुत्व के लिए है राष्टर भक्ती के लिए है तो हम ज्यादा बहतरीन मुद्दे उठा रहे हैं और हम सभी पॉलिटिकल पार्टीज को ये चैलेंज करते हैं कि आप इन मुद्दों के ऊपर आईए और इस पर बात कीजिए और हिंदू समाज को हम ऐसा आवाहन कर सकते हैं कि इन मुद्दों के ऊपर आप सब को टेस्ट कीजिए आप हमें सबसे बहतरीन पाते हैं तो हमारे साथ आईए तो मुझे लगता है कि हमारी सभी के साथ आवाहन होना चाहिए और बेसिकली हिंदू समाज को हमारा आवाहन चाहिए भाजपा से किया किसी और संगह से भी या किसे भी हिंदू संगटन से स्पर्धा करने की जरूरत नहीं है ऐसा मुझे लगता है सुसील जी आपका इस पर क्या कहना है कुरुपया इस पर भी प्रकाश ला लिए संजा जी मैं आपके जो सुझाओ की अंतह प्रेरना है जिस अंतहकरन से आप ये कह रहे हैं मुझे उसमें सहमती ही मिलती है मन में लेकिन मैं आपको एक व्याभारिक बात बता हूँ तो आपको जब स्वयम को परिभाशित करना होता है तो उसका संदर्भ उस राजनेतिक परिद्रश्य में जो अन्य विकल्प है उसके आधार पर करना पड़ता है ये आपकी मजबूरी है आप उससे स्वतंत्र होकर अपने आपको परिभाशित करेंगे तो फिर सवाल आ करके आपको यदि भाजपा और हिंदुत्व के विश्यों के लिए पहले से ही हैं और इन विश्यों पर आग से अपनी राजनीति कर रहे हैं सत्ता के लिए वोट मांग रहे हैं अपने प्रत्याव गोशना पत्र लागू कर रहे हैं नीतियों का आश्वासर दे रहे हैं तो फिर आप हिंदु वोट बांटने के लिए क्यों आएं आपकी क्या विशक्ता है बड़ी मुश्किल से तो हिंदु वोट संगठित हुआ है यह फिर बिखरेगा तो फिर हमारी सरकार हमारी अपेक्षाएं हमारा विचार अधिश्ठान इसका क्या होगा इस प्रतिसपरधा की लोकतंत्र में जहां एक एक वोट कीमती है वहां आप इस वोट को बिखेरने क्यों आएं यह एक बहुत बड़ा प्रश्न है जिसके उत्तर से आप बच नहीं पाएंगे और अगर आपको इसका उत्तर देना है तो स्वयम को अपने औजित्य को अपनी हमें बावजूद आपको क्यों आना पड़ा उनके किन कमियों के कारण आपको यह जोखिम उठाना पड़ा कि हिंदू रोल हूं हम इस मैदान में डटेगे झी हैं आपको क्यों करना पड़ा तो इस पर एक किमान्दार और एक शशक्त आधार, सैधान्तिक आधार, व्यावारिक आधार आपको देना पड़ेगा और उसके लिए आपको तैयार रहना पड़ेगा अपने मन में भी वह साफ साफ आधार हो हम ये नकारेंगे नहीं, कोई नहीं नकार सकता कि संग का हिंदुत्य के विशय पर एक योगदान है, एक प्रश्ट भूमी है, एक गौरोशाली इतिहास है, एक परंपरा है ऐसे प्रचारकों की, सोयन सेवकों की, जिन्होंने अपनी पेढ़ियां दे दी, लेकिन आज वही संग उस सारे त्याग और उस सारे बलिदान का क्या कर रहा है, उस पूंजी को किस नाली में फेक रहा है, उस पूरे त्याग का क्या हशर कर रहा है, इस पर अपना एक समिक् पक्ष आप रखें इसे कैसे बढ़ें फिर आपके आने की आवशक्ता क्या है यह हमें करना ही होगा यह एक आप इसे हादेव कीता के लिए जो हलाहल पीना था निलकंठ बनना था उस भूमिका में आना पड़ेगा आपको हिंदु को यह बताना पड़े इस तरह उससे द्रोह किया गया है और इन कारणों से द्रोह किया गया है और जब तक आप उसे नहीं बताएंगे आप अपना उचित्य सिद्ध नहीं कर पाएंगे संजे जी यह कष्टकारी काम है मैं मानता हूं लेकिन आप इस कष्ट को पिये बिना इस कष्ट को भोगे बिन इस युद्ध में नहीं उतर पाएंगे और अपना अचिते नहीं सिध कर पाएंगे तो ये करना ही होगा आप कितने ही शिष्ट होकर कितने ही तथ्य परक होकर सिधान्त मिश्ट होकर ये करें बहुत अच्छा है आप बिना द्वेश के उनके योगदान को मन्त तुए करें त आप बच नहीं पाईंगे और हमें बचना भी नहीं है क्योंकि हमारे आने का उदेश्य एक मात्र यही है कि हम छले गए हैं अगर हम छले नहीं जाते तो हमारे आने की कोई आवशक्ता नहीं थी सन्जे जी मुझे आशा है कि आपको मेरा उत्तर समझाया है धन्यवाद भारतिय जनता पक्ष की बात करने के सिवा ज्यादा अच्छा है कि हम सबसे ज्यादा हिंदुत वादी मुद्दे लाएंगे, हम उनके उपर अमल करेंगे, वो सभी के लिए हमारी जो जो कोई हिंदुत वका जंडा बरदार है, वो हमारे मुद्दे उठा कर दिखाएं अगर हमारे मुद्दे बहतरीन है तो सारा हिंदू वोट बैंक हमारे साथ आना चाहिए ऐसा हम करेंगे तो मुझे लगता है कि अपने लोगों से ज्यादा उफेंड होने की जरूरत नहीं है और वोटर से भी अपेक्षा करेंगे कि वोट डिवाइड ना क लगती इतना ही कहना था क्षमा प्रार्थी लंबा किया आपको बहुत-बहुत आभार सुशिल जी आपकी हर भावना से हम हमेशा साथ में होते हैं आप बहुत सेंटिमेंटल इमोशनली पाते रखते हैं और हम आपकी इमोशन के साथ शत प्रतिशत हमेशा सहमत होते हैं आभास करने की चेश्टा करता आया हूँ, बहुत छोटा वेक्ति हूँ और मैं मतलब आप मेरे काका के उमर के होंगे, इसलिए आपको उस हाधर पडाम फिर से, मेरा एक बहुत ट्रैक्टिकल प्रश्ण है इस आस्पेक्ट से, और ये कंसर्ण इसलिए भी है क्योंकि जो बात मैं सिर्फ आप से एक प्रैक्टिकल प्रश्ण पूछना चाहता हूँ, कि हमारे समाज को बहुत भागों में बांट दिया गया है, और उसके चलते परडाम ये है कि जैसे हम लोग ये कहते हैं कि हिंदू का एक समूचा वोट हमें मिल जाएगा, ये संभव होता दिखता नह अगर हम एकम सनातन की दल की बात करें, जो कि ये बहुत उत्तम इनिशेटियो है, लेकिन तथी ये है कि जब हम लोग ग्राउंड पर जाएंगे, अपने अपने फर्स्ट हाफ में ये बात कही थी, जो मुझे बड़ी एक्ट लगी, कि ग्राउंड पर पहुँचने के बाद हमार से क्या प्रशन पूछे जाएंगे, हमको उलजाने के लिए क्या-क्या विशाय रखे जाएंगे, और उसका किस तरीके से वीभत सो उपयोग किया जाएगा, ये सारी कि सारी बाते हम लोग को पहले से ध्यान रख करके आगे बढ़ना होगा, तो मैं अगर वर्ण विव खाएं रखेंगे, या क्या ऐसी अवधारनाय बनाएंगे, जिससे कि उनको अपना ये शत्रुबोध ग्यात हो और उसके चलते वो लोग ये जो आपस में बटे हुए हैं, वो बात रुक जाए, उस पे आपका मैं थोड़ा सा व्यूपॉइंट जानना चाहता था, क्योंकि जब भी मैं इस आस्पेक्ट में सोचता हूँ, मैं यहीं आकर रुक जाता हूँ, कि इसको कैसे पांधेंगे, अगर आप इस पे अपना कुछ वक्तावे कहें, तो फिर मैं अगली बात कहता हूँगा, प्रहू नमाशिवाएं इस समाज का निरंतर विघटन होता रहा, किया जाता रहा, और राजनेति कारणों से बहुत से लोग एक मजबूरी के नाम पर इसको पहले होते देखता रहे और फिर करते रहे। इसमें मुझे एक जो मैं यह नहीं कह रहा कि यह है, कि इस समाज में आरक्षण हो किन्तु वह उसके अम्मा हो, उसके आधार दय हो, और वह इस पूरे आरक्षण विवस्था की आमुल्चुल समीक्षा के साथ हो, अभी तक इस आरक्षण का क्या लाब मिला है, क्या हानी कुई है, कहां कहां लाभार्थी छूट गए हैं और वो क्यों छूट गए हैं, इस तरह की समीक्षा ही नहीं कुई है। अंग्रेजी में एक एक्स्प्रेशन है, होली काउ, तो इस पूरे विशय को इतनी इस थ्रिष्टी से ये देखा गया है, रखा गया है, कि मानो इस पर विचार विमर्श भी एक बहुत बड़ा महापाप है, यह एक राजने तिक जोखिम है, मानो वो एक साजिश है कि आरक्षन निपता देना चाहिए, हम ऐसा नहीं चाहते हैं, इस समाज में विशमताएं हैं, हम एक समतावूलक समाज, विशमता रहित समाज द करना चाहते हैं, थोड़ी विशमताएं के साथ समाज चल सकता है, लेकिन धोर विशमताओं के साथ कोई भी समाज नहीं चल सकता, तो हमें इन खोर विशमताओं से कश्ट है वो हमारे सहोधर हैं जातिगत कारणों से आर्थिक कारणों से प्रादेशिक कारणों से भगोलिक कारणों से या अन्य किसी कारण से राजनेतिक कारण से पीछे छूट गए हैं तो हमारा ये प्रण होना चाहिए जैसे हम माइनॉरिटी की बात करते हैं तो माइनॉरिटी यदि किसी संकट से ग्रस्त है फिर चाहे वो बड़ी ही क्यों ना हो पांच परसंट से जादा और यदि अच्छी खासी हस्ती खेलती खाती पीती है और कोई संकट नहीं है तो फिर चाहे वो एक प्रतिशत ही क्यों ना हो ज़रूरी नहीं है कि माइनॉरिटी का एक खाचा खीचा जाए और उसमें सब को ढखेल दिया जाए तरब सक्वार के ल्या करते प्यादंव मेंड़श य्ьогоच गरती ब dx 5 C एट अच्रीच टो ऱ्वार क्रेशन बा मेंड़ पार्प जाज़ YOU Schön ज़र और यूर इक्रिप्र विरिगसिंशन तर्व przypadर इस 27 year ख्र्माधि एक्रते is committed for it, is an extremely valuable resource, especially when it comes at the cost of merit. So it has to be an exception and not a rule. Merit should be the rule and reservation should be an exception. Today, what we are helplessly watching is that reservation is increasingly becoming a rule and merit is increasingly becoming an exception. How do we deal with this challenge? At this, in front of those who are worried about our future, तो इसका एक क्रिटीक हम लोग रखें और उस पूरी समवेदना के साथ रखें कि इसमें हमें समाज के उन सभी वर्गों को, जिनको आप जाती के आधार पर देखें, भाशा के आधार पर देखें, प्रादेशिक आधार पर देखें, आर्थिक आधार पर देखें, राजनेतिक किसी भी आधार पर देखें, पीछे छूट गए वर्गों के, मन में उस इमानदारी से आप शक और समीक्षा करने के बाद एक ऐसी निरने पूर्पन, जायो चित हो, किसी के अधिकार का हनन ना हो, और समाज में जो सही व्यक्ती है, जो डिजर्विंग है, उसे सहायता मिले, और डेफिनेशन, उसके रिव्यू लगातार हो, और पता किया जाए कि हम किस सीमा तक ये देंगे, नहीं देंगे, इसके प्रती हमारी कोई मजबूरी नहीं है, कि हम आज इसका पूरा आंकड़ा, इसकी पूरी व्यवस्था, इसकी पूरी पॉलिसी, लास्ट वर्ड तक डिफाइन करके दें, ये हमारी मजबूरी नहीं है, एक दल के नाते, हम इस पे केवल अपनी आस्था, अपना सिध्धान्थ व्यक्ट करें, और कहें कि हम इसके प्रती समर्पित हैं, कि देश के वंचित वर्ग उन्हें सहायता मिले, लेकिन वो एक एक एक्सेप्शन हो, वो एक रूल नहो, रूल रूल शुद अल्वे जिए मेरिट फूले व्यक्ट कर एक जब पूले एक प्रचयान है, वो पूले नहीं और लेकर और उन्हें सहाई उन्हें आपना ऑ्रूल दोव प्रफिजशन अउन्हें प्रता हैं, और ले कि आतर दो, this is the spirit in which we must approach this issue. In my humble opinion, I would love to hear more voices on this and we should have a wider debate on this to arrive at a consensus on these matters. लिए किया है. तो क्या हम कह सकते हैं कि हुंदू धर्मा और संस्पृति में जाती और सरनेम की प्रथा नहीं होनी चाहिए जैसे आज भी सौथ इंडिया में है सरनेम नहीं होता पिता के नाम से या वोंश के नाम से ही पुछा जाता है. दूसरा आरक्षन जो आपने सही कहा. merit and merit alone should be the criteria. तो कहीं पर भी आरक्षन की जरूरत नहीं है जो भी कोई weaker sections है उसे किसी जाती धर्मा majority, minority से ना गिनकर जो आर्थिक आधार पर हो सकता है उन्हें सिरफ सहूलत्य दी जाए रहने की व्यवस्था books and खाना आने जाने का रहा है जो भी यह लगती है सहूलत्य दी जाए competition में कोई आरक्षन ना हो सिरफ और सिरफ merit criteria होना चाहिए दो और तीसरा minority का definition हमारे हिंदुस्तान में नहीं है सिरफ 5 समाज को minority घुशित किया गया है United Nations के criteria के अनुसार the population which is less than the 1.5% of the total population is known as minority क्या ऐसा criteria लगाया जाए तो सही minority भी घुशित हो सकती है और उन minorities को भी कोई विशेश सुविधाओं की जरूरत नहीं है सुविधाएं सिरफ जो वीक है उनके लिए हो और वो भी आरक्षन नहीं सिरफ सुविधाएं हो अगर आप इस पर भी थोड़ा प्रकाश डालेंगे तो आपका आभार रहेगा तो मैं अनकुर जी का फिर से स्वागत करना चाहूँगे अनकुर जी प्लीज आप माइक एकसेप कर ले और आपका किम्ती समय हमें फिर से देने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाज कौन पूछा था प्लीज कंटिनू रखे हर्दिक जी मैं फड़ा एक चीज़ एट करना चाहता था मैं माफिक सर मैं जाना चाहता था तो एक प्रस्ण था मेरा पूछ कर में जा रहा हूँ मेरा ये प्रस्ण है क्योंकि मैं सिधा पिछले 75 सालों से इस देश में इस देश का हिंदू जो बहुत संख्यक है वो दोयम दर्जे का नागरी बना हुआ है तो इसके पीछी का कारण क्या इस देश के जो हिंदू लीडर्शीप है जो हिंदू लीडर्शीप है 1997 से लेकर अब तक का चाहे बाजपा का हो चाहे कांग्रेस का हो वो जिम्मेदार है या इस देश का वो 85 परसेंट हिंदू है जो इन नेताओं को चुन कर भेशता है और आपने काम कराने में वो प्रसर नहीं बना पाता जो बनाना चाहिए बस मेरा यही प्रसम है धन्यवाद मूर्ख बनने वाले को तो सोचना चाहिए और लगातार मूर्ख बनाएं तो फिर हमें यह बात तै कर लेनी चाहिए कि भेड़ पर उन छोड़ता नहीं कोई मानसिक्ता जो है वही इसका दोशी है लोक तंत्र जो है वह मत संचय की विवस्था बनके रह गया है जबके यह मत के परिशकार की विवस्था होनी चाहिए हम सब जहां जाएं वहां मत किस विशे पर क्या हो किन कारणों से हो उसमें वाले को भागी बनाएं वो तो है महनत का काम उसमें फिर उसका जो रिजल्ट आता है वो वही आता है जो वनवासी कल्यान आश्रम की महिनत से जनजाती प्षेत्रों में आज कॉंग्रेस का हॉल हो रहा है उससे आया है ना और केवल मत संचय करने का काम जो कॉंग्रेस करती थी चुनावों में कच्छी दारू बांट दी महुआ पिला दिया सुवर काट के खिला दिया और सबसे धोल बजवा के वोट ले लिया तो इसमें दोश धूनना और किसी को दोशी साबित करना अपने आप में परियाप्त नहीं है इसका हल निकालना आवश्यक है आज हमारे मत दाता अगर किसी विशेश कसोटी पर अपना मत नहीं देते हैं किसी की चेहरा देख के खुश हो जा तो पिर तूब अपना नुकसान करते हैं यह उन्हें कौन पटाएगा और उंका क्या नुकसान हो रहा है पीढ़ियों का क्या हशन हो रहा है तो उन्हें संग्जाएगा ये काम करना भी आवश्यक है मैं ये नहीं कह रहा कि अच्छा भाशन देना आवश्यक नहीं है अच्छा नारा होना आवश्यक नहीं है लेकिन एक सजग मत दाता होना बहुत आवश्यक है वरना जिस दिन आप से अच्छा भाशन देने वाला आ जाएगा वो उस्वोर मुड़ जाएगा आपसे अच्छा नारा लगाने वाला आ जाएगा उसका उस जिन्मो उस तरफ फिर जाएगा तो हमें मत का परिशकार करना है और मत का संचय परिशकार की इस प्रक्रिया से हो के निकलना है और वो परिशकार होगा, तो हिंदु को अपने कष्ट, अपने चुनोतियां, अपने संकट का भान होगा, और उसको फिर ये भी एक आधार मिलेगा, अपनी इस लोकतांतरिक प्रक्रिया में निरनय को करने का, वो आधार बनाना बहुत आविश्यक है, वो आधार बनाने का का में कम सनातिन भारत करें, ये जो शॉटकट टू पावर, 1972 में जो जनसंग ने कहा कि हम यहां विचारधारा या सिध्धान्च भगार ने आए हैं, या सत्ता प्राप्ति के लिए पैदा हुए हैं, ये जो द्वंध नेताओं को सताने लगता है, मिडल एज क्राइसिस, ये स जनसंग को ही विघटित कर दिया, जनतापार्टी बनाकर, और फिर जनतापार्टी से भारती जनतापार्टी बनाई, तो अपने पूर्वजों को ही विघटित कर दिया, मैं साक्षी हूँ, दिसंबर 1980 में जो पहला राष्ट्रिय अधिवेशन भारतिये जनतापार्टी का ह जिसमें अटल बिहारी वाजवेजी अध्यक्ष चुने गए, उस मंच पर पीछे केवल दो बड़े चित्र थे, केवल दो, जिसको बैक्ग्राउंड में आप एक बैक्ग्राउंड कहते हैं, वो जो बड़ा सा मंच था, उस पर जो बैक्ग्राउंड पोस्कर था या एक आवाहन के लिए जो चित्र थे, उसमें सेवल दो चित्र थे, मातमागांधी और लोगनाएक जैपरकाश नाराएंड और शांपरसाद उखर जी नहीं थे, पंडित दीन दियाल उबाध्याय नहीं थे, और अपने पहले अध्यक्षिय भाशन में, अटल बिहारी यह वो जनसंग नहीं है, पिगटित हो गई सतक्तर में, जनसंग जो है, जनतार पार्टी में विलीन हो गई, यह एक नई पार्टी के कार्यालेयों से, अधिवेशनों से, जब आप अपने पूरवज बदलने, वो कहते हैं आजकल जुमला चल रहा हैं, वोने पूरवज नह जो कोई कर नहीं सकता, जो इंपॉसिबल है, लेकिन यदि आप उनसे नाता तोड़ लेते हैं, पिंड छुड़ा लेते हैं, उन्हें मान्यता ही नहीं देते हैं, तो फिर वो तो बदलने जैसा ही हुआ ना, और अपनी पंच निष्ठाओं में उन्होंने सकारात्मक पंथ पॉजिटिव सेकुलरिसम अवधार ना रखी, उन्होंने गांधिवादी समाजवाद की अवधार ना रखी, राजमाता सिंधिया ने चुटकी लेते हुए पूछा अटल जी से भई, हमें भी बताईए, ये किस चड़िया का नाम है, गांधी ने तो कभी समाजवाद की प बनाने में लगे हुए थे, इसी बड़े धे के लिए उपकरम या साधन बनाने में नहीं, तो उसका नतीज़ा आज है, हम अपने भ्रम पाले रहे, हम उन्हें स्वयम सेवक समझे रहे, हम उन्हें डॉक्टर हेडगेवार के यग्यमे आहूती देने वाले यग्यकरता समझ रहे, यह हमारी भूल है, यह हम से अपराज हुआ, उन्हों ने तो साफ-साफ कहा हमको तब, और उसके बाद भी बताते रहे, अपने नीतियों से, अब देखिए, नभ्वे के दशक में, जब यह ट्विटर स्पेस पे बात चर्चा शुरू हुई थी, अल्पसंख्यक भाजपा को अपनी जड़े याद आ गई थी, तब उन्होंने इस पर अपना पैतरा बदला, उन्होंने कहा कि जब देश में मानवाधिकार आयोग है, हुमन राइट्स कमिशन है, तो अल्पसंख्यक आयोग की क्या विशक्ता है, सारे देश के निवासियों के मानवाधिका मानवाधिकार आयोग उनकी रक्षा करेगा, उन पर नजर रखेगा, निगरानी करेगा, ये तब के नेत्रत्व की क्योंकि नभ्धे का दशक, राम मंदिर आंदोलन का दशक था, हिंदुत्यों का दशक था, मानिये अशोक सिंगल के पुरुशार्थ की जो फसल थी, उसको काटने का दशक था, तब ये प्रश्न पूछे गए, ऐसा कपट, ऐसा राज़त करने वालों से आप क्या पेख्षा करेंगे, फिर जो मौलाना अजाद स्कॉलर्शिप में पाँच-पाँच करोर स्कॉलर्शिप बाठते हैं, सबका प्रयास, सबका त्रप्तिकरन, उसके तहट कोचिंग के लिए केवल एक समुदाय को, ग्राज़ुएट के बाद शगुन के लिए केवल एक बालिका को, चुनाओ लड़ते वकट तो कहते थे कि मैंने प्रदेश के संखिकों के लिए कुछ नहीं किया, मैंने केवल अपने साभे पांच करोड बजरातीयों के लिए किया, यह सुनके लोगों ने वोट दिया था, उसके बाद आपने क्या किया तो ये द्रोह हुए पिंक रेविलुशन की बाद किस ने की चुनाव जीतने के लिए किसी ओपोजिशन लीडर में पिंक रेविलुशन की बाद नहीं उठाई थी अपने एजंडा में अपने मैनिफेस्टों में नहीं डाला था ये हमारे मान्यवर प्रधान मंत्री जी का उठाया हुआ विशय है और जिस वर्ष वो सक्ता में आए उस वर्ष भारत दूसरे नंबर से पहले नंबर पर आ गया मांस मिर्यातर देशों में देश में घूम घूम कर कहते थे कि क्या ये इस देश के मिजाज के साथ जाता है कि कत्ल खानों को सबसिडी मिले और किसान को टैक्स लगे ये उन्होंने प्रशन उठाये थे ये बहस उन्होंने शुरू की थी लेकिन अभी साल भर नहीं हुआ था उस्वक की कॉमर्श मिनिस्टर निर्मला सीता रामन पहले उन्होंने कहा कि 8 प्रतिशत से एक्साइज ज्यूटी 6 परसेंट कर दी गई है मांस पर सोचिये और फिर कहा कि हम मांस के निर्याद में दुनिया में पहले नंबर पर आ गए आप समझ सकते हैं क्या द्रोह था तो इस विशे पर हमको सकुचाना नहीं अगर हम सत्य के साथ खड़े हैं पूरी प्राण निष्ठा के साथ खड़े तो फिर सत्य के साथ खड़े होने की कीमत चुकानी पड़े दी और चुकाने के लिए हमें तयार रहना पड़ेगा एकम सनातन भारत सत्ता के लिए नहीं हिंदुत्व के लिए राजनीती में आया है ये याद रखना पड़ेगा अगर हमने इसमें ट्रेड आफ किया कि हम सत्ता में आने के लिए हिंदुत्व में कोने काट रहेंगे डंडी मारेंगे पानी मिलाएंगे तो फिर हम में और किसी धन्यवाद पहले भी आपके कई सारे ट्वेट्स में देखता रहा हूँ और हिंदुबादी आपके विचार जो है उनको मैं हमेशा बहुत एप्रिशेट करता हूँ कुछ मेरे चार या पांच प्रशने हैं भार्क्य जंता पार्टी को कुल भारत के अंदर 37 प्रतिशत वोट मिले जबकि भारत के अंदर करीब करीब 80 प्रतिशत हिंदू हैं हम बात कर रहे हैं कि हिंदूओं के वोट मिलने के बाद में और भारते जंता पार्टी ने हिंदूओं के लिए काम नहीं किया लेकिन आज भी हम क्या माने इस वोट शेयर को देखके कि मिजॉरिटी ओफ हिंदू जिसको हम बोल रहे हैं कि अभी सरकार में आ गई पावर में आ गई वोट नहीं करते हैं इसमें एक चीज और भी जोड़ना चाहूंगा AMIM को जो पार्टी है है ना उसके बारे में बहुत सारे लोग बोलते हैं कि वोट कट हुआ पार्टी है मैं ऐसा नहीं मानता आपको भी नहीं मानना चाहिए मीडिया ऐसा बोलता है लेकिन अगर एसमें कहीं एक परसंट भी सच्चाई है तो भारतिय जनता पार्टी को इस त पर कि हमको यह जहर पीना पड़ेगा देखिए हम में से कोई भी शिव नहीं है और शिव के बराबर हम बन भी नहीं सकते हैं ठीक है शिव के हम एक जो फ्रेग्मेंट होता है उसको भी हम अपने अंदर ले लेंगे तो बहुत सफीशेंट है तो हम कहीं ऐसा ना हो कि वोट कट बनके और हम भारतिय जन्ता पार्टी को नुक्सान पहुचाएं जिसकी वज़े से यह मिली जूली सरकारे जो हैं कॉंग्रेस तो नहीं आ सकती लेकिन मिली जूली सरकारे आ जाएं और उसके बाद यह परिस्थिती बन जाए कि हम यह जो आप स्टेस में बात कर रहे हैं ना आप उपन प्लैट्फॉर्म पे वन-टू-वन करना चाहते हैं तो उस विशे में थोड़े क्विश्चन था प्रदीप जी मैं सही हूं ना शायद मैं गरत परिपेक्ष में रख रहा हूं तो आप क्लियर कर दीजिएगा तो आपका उद्वेश ये क्या है यह बुजना चा हिंदु संगठन करने निकला है निदु मतों को संचित करने परिष्कत करने और हिंदु संगठित करने राजनीती में निकला है अब इसका किसको नुक्सान होता है इसको फाइबा होता है इस पर हम अपनी नजर रखे के हम हिंदू हित के लिए राजनीती में आया है तो वह अपने निर्णयों का निरंतर समीक्षा करता रहेगा अब इसमें कुछ दल हमें क्या आरोप लगाते हैं यह उनकी प्रब्लम है लेकिन हमें क्यों आना पड़ा उनके होते हुए उनके निर्णयों के कारण हम आज विवश हुए इन आशंकाओं और संकटों के कारण विवश हुए तो उसके लिए वो जवाब दे हैं उन्हें सोचना चाहिए था कि वो हिंदूओं को अपनी जेव में पड़ा समझ कर हिंदूओं की उपेख्षा करें और हिंदू शत्रूओं के साथ अपने संबंध इन आथार बनाएं हिंदू-दू की कीमत पर तो यह उन्हें सोचना चाहिए था कि इसकी प्रतिक्रिया में हिंदू रियाक्षिन होगा हिंदु प्रिष्प्रिया होगी और हिंदु मत बिखरेगा वो स्वाइम जिम्मेदार और यदि हमारी इस पहल से उनका हिंदु द्रोह कम होता है वो हिंदु विरोधी नीतियों से बाज आते हैं तो इसे मैं एकम सनातन्तल की सफलता मानूँना हमारा हित, हमारा मत चुनाव जीतना तो हो लेकिन वह जीतना जो है केवल एक माध्यम है अंततो गत्वाहत हिंदु हित और हिंदु हित के लिए राजमित्य में जो भी कुछ करना पड़ेगा हम करेंगे चुनाव लरना पड़ेगा चुनाव जीतना पड़ेगा किसी को चुनाव हराना पड़ेगा 10 जगा से चुनाव जीत कर 50 जगा हराना पड़ेगा तो कुछ चीमत चुकानी पड़ेगी आप ये कहें कि साथ दोश ये जो रोग है रोग का उफचार लेने करने के लिए आपकी शरीर से कुछ खून लेना पड़ेगा आप कहें नहीं नहीं साथ फिर तो खून की हमारा अवयर्थ चला जाएगा लेकिन उफचार के लिए तो वो लेना पड़ेगा ना भई किसी और का खून लेकर के टेस्ट नहीं कर सकते ना आपके उपचार के लिए तो वो लगेगा अब लगेगा तो लगेगा क्या किया जाए उपजार तो आवशक है ना बीमारी से मर नहीं सकते तो उपचार के लिए जो कीमत चुकानी पड़े वो चुकाना आवशक है हिंदु हित के लिए ये हमारा आचिते हैं उससे भी बात नहीं बनी तो शिवरातरी की तक टाइम था उस समय भी उनकी तनखा रोक दी गई इतने सारे गटनाओं के बाद भी क्या हमें ये नहीं समझना चाहिए कि अगर हम एबसलूट पावर किसी एक पार्टी के हाथ में दे दे और एबसलूटली एक एजेंडा किसी पार्टी के हाथ में दे दे तो इस प्रकार की दुरगटना है और इस प्रकार के अत्याचार अपने ही लोगों के साथ खास कर उन लोगों के साथ जिनके बारे में पता है कि वे देश का नुकसान नहीं करेंगे वे आत्ताई किसम के हरकते नहीं करेंगे वे तोड़ फोड नहीं करेंगे दंगे पसाद नहीं करेंगे इस प्रकार की गलत हरकते नहीं करेंगे इसलिए उनको दबाया जाए उनके तंखा रोग दी जाए उनको बदनाम कराया जाए जी ये भी एक बहुत बड़ा कारण है क्योंकि ये द्योतक है प्रात्मिक्ताओं का जो शासक शासन में है उसकी प्रात्मिक्ताएं क्या है और हिंदूओं के प्रति उसका रवया क्या है इसका दृष्टिकोंड क्या है यह एक ध्योतक है उन प्राजमिक्ताओं का उस समवेदना शून्यता का जो आज के शासन ने बार-बार दिखलाई है और बिना संकोज के बेशर्मी के साथ दिखलाई है और इस पर धिठाई दिखाई है यह पराकाष्ठा है हिंदू उपेक्षा की और हिंदू विशेयों के प्रती समवेदना शून्यता की और इसी कारण यह भी एक कारण है इसे देखा अंकोर दिने स्वयम अपने प्रत्यक्ष आँखों से तो मुझे मैं मुझे इसमें कोई संदेह नहीं है कि यह भी एक कारण रहा होगा उस पूरे मुह भंग का जो इस वर्तमान सत्ता विवस्था से कारण एकम सनातन भारत के जंग में परिवर्थित हुआ देखिए सावरकर जी ने बहुत साफ साफ कहा था उन्होंने तीन आवशकताएं भारत के लिए निर्धारित की थी उन्होंने कहा था कि राजनीति का हिंदू करण होना चाहिए हिंदूों का सैने की करण होना चाहिए और भारत का ओद्यों की करण होना चाहिए ये एक व्यापक व्यवस्था पर व्यापक द्रिश्टी है केवल एक आयाम नहीं है हम अपना ओद्यों की करण करके अपना आर्थिक पक्ष मजबूत करें अपना सैनकी करण करके सुरक्षा पक्ष मजबूत करें और राजनेतिका हिंदू करन करके अपनी विवस्था को पुष्ट करें और ये किसी सीक्विंस में पहले ये और बाद में वो नहीं ये साथ-साथ हो ये अपरिहार है और यही हमारे सूत्र हों तो मुझे बहुत अच्छा लगेगा क्योंकि आज हिंदू अपनी सुरक्षा के लिए राज्य की इच्छा अनिच्छा पर निर्भर है उसकी प्राच्मिक्ताउं उसकी लाब आकलन पर निर्भर है बंगाल में हिंदू अनाथ हो जाता है जब सत्ता के समीकरनों में वो किसी गणित में फिट नहीं बैठता कश्मीर का हिंदू भी इसी तरह अनाथ हुआ ती तरह हिंदू अनाथ होता रहेगा अलग-अलग शित्रों में जब राजनीति का हिंदू करण नहीं हुआ होगा तो हम ये कीमत चुकाते रहेंगे इसलिए कीमत चुकानी भी पड़े तो एकम सनातन दल हिंदू राजनीति का हिंदू करण करने की प्रक्रिया में एक कैटलिस्ट बने एक एकसिलेटर बने इसी भूमी का को लेकर आगे आए तो अपने आप में उसका उचित्य सिद्ध हो जाएगा कश्मीर में जो हुआ वो ना केवल दुर्भाग्य पूर्ण था इस शासन के लिए धिकार था इसकी हिंदूओं की प्रती जो प्रामानिक उस पर एक गंभीर आगार था वो प्रामानिकता ध्वस्त हो गई कश्मीर जैसे ख्षेत्र में जहां हिंदू संहार हुआ उस हिंदू सरकार पर अभी तक पुष्टी नहीं हुई सरकार की हिंदू संहार करने वालों को दण नहीं दिया गया कोई नयायत प्रक्रिया नहीं चलाई गई उनको दामादों की तना पाला गया और उससे जो पीडित हिंदु परिवार थे हिंदु कार्मी थे वो तीन महीने नहीं जी छे महीने भी नहीं वो 200-200 दिन तक लगातार बैठे रहे लेकिन उनकी जो अंदेखी की गई शर्मनात निंदनी है भर्चना योग के है और इस सरकार की प्रामानिक्ता पर एक पर्मनेंट क्वेस्चन मार्क है एक स्थाई प्रशन चिन है और ये अपने आप में परियाप्त है एकम सनातन दल के आचित्य को सिद्ध करने के लिए फिए गई करने वाली पार्टियां हैं ये धंदा करती है यह मान लीजिए आपने धंदा एक्सपोज करना है कि यह धंदा है यह इनके लिए आस्था निश्था समर्पान वो नहीं है इसमें हिंदु समाज के हिद की बात नहीं है इसमें धंदे का नफा लुकसान है तो इसका काट यही है और इन पार्टियों के साथ निब पाना मुश्किल है क्योंकि आप गोड़ा घास के दोस्ती करेगा तो खाएगा यहीं हमें खा रही है यहीं हमें बाट रही है यहीं हमें कमजोर कर रही है और देखिए मुझे एक उधारन याद आता है तीन देयाल उपाध्याई जी चीवन में केबल एक चुनाव लड़े कुत्तर प्रदेश में वो उप्चुनाव था मुझे अभी याद आ जाएगा वो लोग सो भक्षेट्चु तीन उप्चुनाव हो रहे थे यूपी में तीनो विपख्ष जीतने की स्थिति में था तीनो जगा साजा उमीद्वार खड़ा किये गए एक जगा रामनोहर लोहिया एक जगा दीन देयाल उपाध्याई और एक तीसरी जगा शायद चे भी कृपलानी थे विपक्ष, रामनोहर लोहिया वाला चुनाव जीत गया, दूसरा कृपलानी वाला चुनाव जीत गया, तीन देयाल जी वाला चुनाव जनसंग हार गया, जौनपूर हाँ जौनपूर से वहां से कॉंग्रेस ने जौनपूर के पूरे पुराने राजा, जो ठाकूर थे, उनको टिकेट दिया, थाकूर उनको टिकेट दिया, तो जो वहां के ब्रहमन थे, और पंडित दिन देयाल उपाध्याए तो ब्रहमन थे, तो ब्रहमनों का कॉंग्रेस के खिलाफ एक हो जाना अपने आप में एक नैचुरल रियाक्शन था तो वहां की ब्रह्मन सभा ने पंडे दीन्दे आलुपाध्याय को आमंत्रित किया कि आईए आप हमारे मंच पर आईए हम आपके लिए एक अपचारिक समर्थन की घोषना करें तो पंडे दीन्दे आलुपाध्याय ने उनसे कहा देखिए जनसंग हिंदूओं का संगठन करने निकला है मैं जातिवादी नहीं हूँ और मैं इस तरह के जातिवादी संगठनों के समर्थन से चुनाव जीतने के पक्ष में नहीं हूँ मैं हिंदु संगठन करने निकला हूँ तो जो ठेकेदार थे जातियों के उन्होंने का अरे ये तो अभी जीता नहीं है ये जीत जाएगा तो किस काम आएगा और इधर कमलापती त्रिपाथी उमा शंकर दिक्षित ये कॉंग्रेस के जो घाग ब्रहमन नेता थे इनके पास य जानकारी पहुंची ये फोरण दोड़े दोड़े गए इन्होंने तो मन से निकाल दिया था लेकिन जैसे ही ये सुना ये ब्रहमनों को पटाने पहुंच गए और इधर दीन दिया जी ने अपने कार्यकरताओं से कहा कि मेरे नाम के पहले पंडित और नाम के बाद उपाध ये थी साहाब निश्था ये था हिंदू एकता के लिए उनका समर्पन वो कभी संसद में नहीं गए जीते जी उस तपस्या का फल ये आज के चोर और पाजी खा रहे हैं आप समझ रहे हैं इनका अपराद क्या है ये हैं इनका अपराद तो दीन देयाल जी जब चुनाव हारे हार नहीं था उस लहर में भी जो विपक्ष में चल रही थी वो चनाव हारे तो उम्मीदवार को मंच पर बुलाया उसके लिए सभा की हारा हुआ उम्मीदवार हारने के बाद सभा नहीं करता है लेकिन इस उम्मीदवार ने जोनपुर शहर में बीचों बीच एक सभा बुलाई हार कर उसमें जीते हुए प्रत्याशी को जो राजा थे जोनपुर के उनको बुलाए अपने हाथ से उनका माल्यारपन किया और कहा कि आज आज आप मेरे भी प्रत्निदी हैं आज आप पूरे जोनपुर के प्रत्निदी हैं वो रो पड़ा वो उनके पाओं में गिर गया ये बलिदान देकर के जनसंग खड़ा हुआ और हिंदू संगठन खड़ा हुआ हिंदू राजनीती खड़ी हुई है आज इसे कौन याद करता है कौन इस तरह की राजनीती करने का दमखम रखता है इस इतिहास को नहीं भूलना है जब तक ये पुर्णियाई नहीं आएगी तब तक ये राजनीती सिरे नहीं कर पाएगी हमें साफ साफ समझ लेना चाहिए कि जातिवाद हिंदूत्व का जहर है हिंदूत्व के लिए साक्षाथ विश्य है जातिवाद तो इससे तो कोई कॉम्प्रमाइज नहीं कर सकते आप कभी भी नहीं एक और प्रश्णा है यह अधित्यनाद जी की और से है उनका कहना है कि शुशिल जी काश्मीरी पंडितों का 1990 का एथनिंग क्लिंजिंग से के पहले कैसे एकोनोमिकली और सोशली एक्स्प्लोइट किया गया इस से हम बंगाल या के लोगों को क्या सीखना चाहिए देखे कश्मीर की विवस्था जिहादियों के हाथ कॉंग्रिस ने सोप दी थी उन्हों उन्होंने यह मान लिया था कि भारत के पंथ निर्पेक्षटा की जो कसोटी है जो सर्टिफिकेट है जो उसकी प्रामानिक्ता है उसका अप्रूबल हमको कश्मीर का मुसल्मान देग हम दुनिया को ये बता सकें कि हम एक हिंदू देश नहीं है हम एक सेकिलर देश है इसका अगर हमें सर्टिफिकेट ले देगा कोई तो इस देश में कश्मीर में रहने वाला बहुसंक्यक मुसल्मान देगा तो उन्होंने उस भहुसंख्यक मुसल्मान को कश्मीर सौप दिया और कश्मीर के साथ साथ कश्मीर के हिंदू भी सौप दिये ये कहते हुए कि इस देश के सेकुलरिजम की गारिंटी है ये कि आप इन हिंदूओं का कुछ भी कर दो हम उफ नहीं करेंगे क्योंकि हमें आपकी खुशी और आपका अनुमोधन चाहिए उसकी बली चड़े हिंदू और उसकी बली कैसे चड़े कि प्रशासन ने हमको दाखिले नहीं दिये प्रशासन ने हमको नौकरियां लेने से मना कर दिया हमारे मेरिट के बावजूद ना हमको दाखिले दिये ना नौकरियां दिये और जब हम प्रश्न पूछते थे तो हमसे कहते थे तुमारे लिए तो पूरा हिंदूस्तान पढ़ा है यहां क्यों पढ़े हो तो हमारा जो वहां से पलायन हुआ 1990 में तो एक मुश्ट हो गया सबको रातो रात उखड़के जाना पड़ा लेकिन वह प्रक्रिया उससे पहले 30 साल 40 साल कश्मीर से छोटी छोटी मात्रा में चलती रही जिसका जहां बस पढ़ा बन पढ़ा वह बाहर पढ़ने लिखने काम करने जीवन बसर करने निकलता रहा और इसके लिए पूरी उपेक्षा केंडर सरकार नहीं की कोई सुनवाई नहीं की बिलकुल कोई सुनवाई नहीं की उनका त्रिप्तिक अरन होता रहा और उन्होंने इसको इस देश की मूर्कता माना और उसका लाब जिसको हम maximize कर सकें चूस सकें जैसे गन्ना और गंडेरी चूसी जाती है चबा चबा कर वैसे उन्होंने इस देश को चूसा और इसके प्रती कोई gratitude का भाव किसी भी तरहा का अनुग्रह यह देश कर रहा है उसके प्रती कोई वह भाव आ पाए उसका पूरा नितान का भाव था इस तरह शोषण हुआ और कश्मीर का जो हिंदू वर्ग था कश्मीर घाटी का वह बेसिकली वाइट कॉलर पढ़ा लिखा वर्ग था सामाजिक स्तर पर इतना इतनी प्रतारना और इतनी उपैक्षा थी कि वो व्यापार में वानिज्य में नहीं आपाता था तो सबसे पहले गाओं से पलाइन शुरू हुआ शेहरों की ओर, फिर शेहरों से पलाइन शुरू हुआ शेश भारत की ओर, और इस तरह कटते-कटते-घटते-घटते नभे में आके उसे पूरी तरह समूल नश्ट कर दिया गया। यह है परिस्टे की कश्मीर के हिंदुगी। सब्सक्राइब कर देखेंगे यह सत्या है, क्शोटा सा पॉइंट रखो। रखेंज जी। सुषिल जी हमने भी अभी कश्मीरी हिंदु पैकेज एंप्लोईज के लिए शाड़ेतीन वही ने अरोच का स्पेस चल पाया था। प्रा उसमें हमारे डॉक्टर महिश कोल जी, अपने विट्टल चोधरी जी, पी-म पैकेज एंप्लोईज के प्रमुख सतीश रहना जी, योगेज बंडिता जी यह सबुआ। तो उसमें हमने अनुभव किया, कि हम भी पहले पहले हिंदु पैकेज एंप्लोईज को बता रहे थे, यही सरकार है, तिसके 370 रहताया है, मैंने से हटाया है, डिलिमिटेशन किया है बगेरा, लेकिन बात में हमने भी देखा कि कैसे वहां के LG मरुख सिन्ना खुद प्रेस कान्फरेंस में कहते हैं, यहां पर हिंदु का जिनोसाइड हुआ ही नहीं है, यहां पर सिरफ हिंदु नहीं मरे है, या यह रिलिजन और टेररिसम का संबन्द नहीं है, तो हम भी बहुत व्यथित हुए, हमने जब आवाज उठाई तो सुशील जी एक अनुभव ऐसा आया कि यह जो 2014 के बाद नहीं बने हिंदु है ना, वो लोग आपस में बाहर बात फैला रहे तुकि आरे रप्र सहाब तो मोधी विरोधी हो गए है, भाजबा विरोधी हो गए है, और फिर ट्राउन करके अप रया से लिया, शायद कश्मीरी हिंदुों को भी यही पानुभव इसलिए अगर हम देखते हैं कि सबसे ज्यादा जिनका परिशान हुआ है, उनकी आवाज उठाने से भी अगर यह ट्रॉली गारत रोकती है, तो यह हिंदुों की आवाज कैसे उठा सकते है, मेरा यह प्रश्ण है और क्या इसलिए एकम सनातन धर्मों की आवशनता है, इन् अपनी बपोती लगती है, और हो भी क्यों ना, बड़ी मुश्किल से हिंदु संगठेत होकर, बहुत आशा से, बहुत भरोसे और विश्वास से, इनको वोट देता है, और छला जाता है, तो इनको लगता है कि वो भरोसा बना रहे, चाहे जुबले से, चाहे जूट से, चा कि राजनीती करें, मन दिल जीतने की राजनीती करें, सर्व ग्याही, सर्व व्याती, सर्व लोक प्रीय, उस शिखर तक उस च्षिति तक जाएं, कि हम अजाद शत्रु हैं, हमारा कोई सत्रु नहीं बचा, हमने सब के दिल जीत लिए, अब ये एक सनक हो सकती है, लेकिन उसके सत्यका साक्षातका नहीं करेंगे, उसको नहीं सुनेंगे, उसकी नहीं मानेंगे, उसकी उपेक्षा करेंगे, तो फिर एकम सनातन भारत जैसे अवसर आते रहेंगे, उसकी आवशक्ता पढ़ती रहेगी, उसको प्रामाणिक्ता मिलेगी और इसके लिए उन्हें तयार प्रश्ण सुनने पड़ेंगे आपको आरोप सुनने पड़ेंगे आपकी प्रामानिक्ता पर आपकी निष्ठा पर प्रश्टिचिन्द लगाये जाएंगे आपको शत्रु का एजेंट बताया जाएगा आपको कहा जाएगा कि आप पैसे खाकर खड़े हो रहे हैं यह सब सुनने के लिए इस सब कड़वाहट और विश्च सुनने के लिए आपको तयार रहना पड़ेगा क्योंकि आप और आपका अंतरमन आपका अंतरकरन जानता है कि आप किस उद्देश्च से किस प्रेड़ना से यह सब कर रहे हैं और बिना डिगए वो करना पड़ेगा यह जो सत्ता वाले हिंदू हैं यह नहीं चाहते कि किसी भी कारण से इनकी सत्ता पर कहीं आच भी आए प्रश्मी चिन्न भी खड़ा हो तो वो सब कुछ करेंगे जी और जब तक आप इसके लिए तैयार नहीं होंगे तब तक एकम सनातन भारत वाली भूमी का नहीं निप आएगी बिलकुल धन्यवाद सुशील जी हमने भी वह अनुभव किया कि हिंदूओं की समस्या सुनकर उस पर उपाई योजना करने की जगह आप बोलो ही मत यह कहा जा रहा है क्योंकि इससे आपके विरोध में वातावरन हो रहा है नेरेटिव भाइल रहा है यह बहुत ही बुरा प्राशन का मेरे चिंतन का कुछ कहते हैं परते हैं जिसको अनावरेट करके मैं आपको पूछना चाहता हूँ, कि द्वापर में कृष्ण अपना एक रूप दिखा गया है, कि जब युद्ध छद्म हो, तो उसमें भेश और कभी-कभी उदेश भी छद्म बनाना पड़ता है, और अगर ये सत्य है, तो इतना तो कहीं कहीं क्लि हमेशा यही होंगे, कि ये निकेन प्रकारियन धर्म की स्थापना होनी चाहिए, लेकिन उसके लिए अगर कहीं धर्मेतर भी जाना पड़े, तो उसमें भी हिचकिचाय नव्यक्ति, तो कहीं ऐसा नहीं लगता सुशील जी, कि हम लोगों को इस बात पर बहुत चिंतन करना चाहिए, क्योंकि घेरे तो हम लोग बहुत सारे जगह उपर जाएंगे, लेकिन उससे बचने के लिए एक बार छद मुरूत भी अगर लेना पड़े, तो उससे हमें इतर नहीं होना चाहिए, क्योंकि कहीं न कहीं भारत अपने इतिहासिक पन्नों को अगर पल्टे, तो ये उस समय उन्होंने, मतलब अपनी कहलीजे कि वही निष्ठा या कहलीजे कि उनका जो सिध्धान्थ था, उन्होंने उसको इतने कटिवध तरीके से रखा कि ठीक है, अगर कोई उनके सामने आ रहा है, तो वो छोड़कर पद्वी चले गए, कहीं ये मिस्टेक तो हम लोग न मिस्था से उपर माना, तो उन्होंने गांधी की सहमती, स्विकृती, प्रसनता के लिए उनके आग्रह को मान लिया, मैं बार बार ये कह रहा हूं, कि एकम सनातन दल यह एक उपकरण है, यह एक माध्यम है, हमारा साध्य जो है, वह हिंदू हित है, भारत है, और हिंदू एक है, तो सनातन भारत हित है, ठीक है, और दल का हित नहीं है, लेकिन क्योंकि दल एक उपकरण है, और उस उपकरण के बिने, हमको समय समय पर समीक्षा करके व्यापक राय से ये निर्णय लेने होंगे, लेकिन ये इतना फिसलन धरा मार्ग है, जहां अपने आपको आपने अनुमती दी, कि मैं धर्मेतर जाने के लिए भी मुक्त हूँ, तो प्रभू, मैं आपको एक बात बताओ, जिसे आप धर्मेतर कह रही हैं, उन परिस्थितियों में वही धर्म है, वो धर्मेतर नहीं है, जहां आप शत्रुका नाश करते हैं, और एक व्यापक लड़ाई के लिए, व्यापक विजय के लिए, कोई भी युक्ति करते हैं, वो धर्मोचित है, वो धर्मेतर नहीं है, धर्मेतर वही है, जहां आप व्यापक हित के लिए, व्यापक हित की बली देते हैं, स्वार्थ क लिए एक छोटे हिट के लिए तो उसे धर्मेतर मत कहिए वो धर्म ही है आपद धर्म में मर्यादा न जाये थे आप कह सकते हैं कि हाँ वो मर्यादा से इतर हो लेकिन वो धर्म से इतर नहीं है और उस परिस्थिती में मर्यादा क्या है उसको क्या कौन परिभाशित करेगा उस को हमारे वो शाश्वत सिध्धान्त परिभाशित करेंगे जो हमारा moral compass है कि हम किस लिए हैं यहां हम हिंदु हित के लिए हैं तो हिंदु हित में आज क्या है इसे देखना ढूनना समझना कितना कठिन होगा जो हिंदु हित में हैं जो सनातन भारत हित में हैं वह निरने लिया जाएगा और वो धर्मोंचित है, वो धर्मितर नहीं है, वो मर्यादा से इतर हो सकता है, जो सामान्यकाल की मर्यादा से इतर हो सकता है, लेकिन वो आपदकाल के धर्म के अनुसार ही है और रहेगा, लेकिन या विवेक रखना, या विवेक रखना सकते हैं, जब आप धर्म निष्ट हैं, अपने अंतर्मन से धर्म निष्ट हैं, और एकम सनातन भारत हित के प्रती निष्ट हैं, यदि आपने स्वयम को शुरू में ही लाइसंस दे दिया, तो फिर ये बड़ा फिसलन भरा है, फिर इसको आप कैसे भी रैशनलाइज करने के लिए मुक्त हो जाएंगे, वो नहीं करना है, हमें धर्म से ही चलना है, और धर्म जो है, वो आपत धर्म भी होता है, और उसके लिए इश्वर हमें विवेक दे, सद्गुद्दी दे, ये हम अनुशासन रहना चाहिए, और एक दूसरे की निगरानी में ये निर्ने हो, संयुक्त निर्ने हो, ताके हम सब ठोक बजा कर सोच समझ कर, अपनी नीतियां, अपने निर्ने करें, ये आवश्चक है, और उसकी बहुत बड़ी जो काट है, इस फिसलन की, वो यही है कि हम मिल करके निष्ट होकर, धे निष्ट होकर निर्ने करें, उसमें फिर गल्तियां हो सकती है, ऐसा नहीं है, गल्तियां नहीं होगी, लेकिन वो अपराद नहीं होगा, जो जानबूच कर किया गया है, वो छोटी मोटी गल्तियां हो सकती है, उसकी गुंजाइश होती है, रोह नह पराद नहीं हो तो पराद को पुछिए जी एक और प्रेशन है कि बंगलादेश और पाकिस्तान और और किसी देश में जो हिंदू है उनके सुरक्षा के लिए हमारी जो एकम सनातन भारत आएग तो अभी तो निगलेज हो रहे हुआ है कि कोई क्वेशन ही नहीं हो रहा उनके सपोर्ट के लिए कि उनके लिए कोई भी हिट्टा कालिया नहीं हो रहा नहीं उनके लिए आवाज भी उठाई जा रही है तो उसके लिए एकम सनातन भारत पार्टी जब अगर यह से स्टेच पे आएगी कि कुछ करता है तो आप क्या चाहेंगे पार्टी के वर्शे कैसे लिए जो आपने सब्सिद्धान्त गोशित किये हैं इसमें जो पहला ही सूत्र है जिससे आज मेरा समवाद आप जब के साथ हुआ उसके तहट तो यह हमारा उत्तरदाई तो है भई वहां के हिंदू हमारे पीछे छूट गए सहोदर हैं वो पाकिस्तान हो बांगलादेश ह हो अफगानिस्तान हो म्यानमार हो श्री लंका हो यह सारी की सारी भारत भूमी और यहां रहने वाले हिंदू यह हमारे सहोदर हैं यह हमारा निरनए नहीं है यह हमारी आस्था है यह शाश्वत सकते है यह काटे सकते है और यदि वो हमारे सहोदर हैं तो उनके विशे में हम कैसी भी उपेक्षा कैसे कर सकते हैं हमारा विवेक इसकी अनुमती कैसे दे सकता है तो जो हम कर सकते हैं वो करें जो हम कह सकते हैं वो कहें ईश्वर ने हमें जितनी क्षमता दी है जैसा विवेक बुद्धी दी है उसकी अनुसार परिस्थितियों में हमारी क्या भूमिका रह तो हैं, वो हमारी जिम्मेदारी है, वो हमारी और ही देख पा रहे हैं, और उनके पास आशा का कोई केंदर नहीं है, हमने उन्हें अनात छोड़ दिया है, इस देश नहीं सबसे बड़ा पाप किया है 1950 में, नहरू लियाकत पैक्ट के माध्यम से, हमने पिंड छुडा लिया ह के वो जाने और उनकी आपदा जाने, वो कैसे निभाते हैं, कैसे बचते हैं, कैसे मरते हैं, अब हमने उनकी और जहाक कर नहीं देखा ना आज देख रहे हैं, मैं आपको एक छोटा सा उधारन देता हूँ, यह इतना इतनी बड़ी विडम्बना है, इस समय विदेश मंत्र जाले के प्रवादी बंगाली मूल के हिंदू हैं, पिछले दुर्गा पूजा में, जब धाका में, मीरपुर में, खुलना में, कॉमिला में, रंगपुर में, सरुनाश हुआ, चितगांग में, प्रतिमा पंडाल ध्वस किये गए, महिलाओं का अपमान हुआ, लोग मारे गए, गले रेत दिये गए, जला दिये गए घर, लूट लिये गए दुकाने, जिस दिन यह शुरू हुआ, उसी दिन शाम को अरिंदम बागची का वक्त अव्याता है, चिंता अव्यक्त करते हुए नहीं, यह कहते हुए कि बंगलादेश की सरकार ने इन घटनाओं पर नि उत्तरदाईतों का निर्वाह बड़ी ततपरता से कर रही है, यह बंगाली हिंदू, उन बंगाली हिंदू की दशा पर भारत की तरफ से, भारत सरकार की तरफ से कह रहा था, हमारी डिप्लॉमसी में और आप्शन्स भी थे, हमको डिप्लॉमाटिक तरीके से बिना किसी को नाराज किये, और कुछ भी किया जा सकता था, कहा जा सकता था, उसके बाद हमने जहांक कर नहीं देखा, तो यह यदि स्थिती इस व्यवस्था की, इस नेत्रत्व के अंदर चलने वाली व्यवस्था की, इस सरकार की है, तो आप सोच सकते हैं, क्यों उनकी प्रात और क्या नहीं है, काबुल से मैं आपको एक और उदारण देता हूं, सर पर रखकर लाए गए गुर्वरंद साहद्जी के स्वरूप, गुर्दवारों में वहां ब्लास किये गए, 37 लोग मारे गए, ठीक है, जब ऐसा हुआ, उसके ठीक एक महीने बाद, नहीं नहीं, हाँ, एक महीने बाद, वहां भुकम पाया था, यह 2021 की बात है, जबरदस भुकम पाया था, एक हजार से ज़ादा लोग एक ही दिन में मर गए थे, भारत ने फॉरन सहायता बेजी, फॉरन, नहीं, हाँ, उसके बाद फिर एक और धमाका हुआ, सितंबर के महीने में, बावन लोग 25 सितंबर 2022 को, जहाज में बैठा कर, सिख और हिंदू भारत भेज़ दिये गए, शरनारती बना कर, वहां के गुर्दवारे खाली करा कर, और भारत, फुक्मरी से बचाने को, हजारों तन अनाज देता रहा, आज भी दे रहा है, वहां पर फिर घटनाए हुई, इस बार के बजट में, निर्मला सीता रामबर ने, तीन सो करोड का प्रावधान दिया है, उस तालिबानी सरकार के लिए, जहां हमारा दूतावास तक नहीं है, जिसको हमने रेकगनाईस तक नहीं किया है, आप समझ रहे हैं, कि ये सरकार क्या कर रही है, ये नीती है, आप दिल जीतना चाह रहे हैं, उन्होंने हिंदू और सिक साफ कर दी हैं, गिंती के तीस या चालिस बचे हैं हैं अबरे देश में, और वो आपका दिया हुआ मुक् सहायता पर पल रहे हैं, और आपने तीन सो करोड रुपए इस तालिबानी सरकार के लिए, ये प्रावधान, हिंदू कश्पीरियों के लिए, जो वहां आठ महीने सड़ते रहे हैं, गर्मी धर्वी बरतार में, इसके कम का प्रावधान था, इसका एक फ्रैक्शन था, आप इसके लिए इनके पास इसके लिए पैसे नहीं थे, आप कह रहे हैं, घर बैठ के मुफ की रोटियां तोड़ेंगे, ये कभी नहीं कह रहे हैं थे कि हमें घर बैठ के तनखा दीजे, ये कह रहे हैं हमारा स्थानांतर कर दीजे किसी सुरक्षित जगा में, हम अपनी फरताली घटनाएं है, समाना अंतर चलने वाला रवया है, इसमें कोई बहुत अंतर नहीं है, ये एक साथ हो रही थी, तो आप क्या की जिएगा, आप इसको कौन से हिंदु हित की सरकार बनाएंगे, मानेंगे, इसके किस विवेक फरताली बजाएंगे, तो ये काम भी एकम सनातन भारत का है, जहां जहां से इस सरकार ने अपने उत्तरदाइत के से पिंड छुडाया है, इमको याद दिलाना कि ये हमारा उत्तरदाइत को है, तो जो भूभाग भारत भूमी का निरापद है, आपदा मुक्त है, उसकी विवस्था का ये उत्तरदाइत वह है, कि वो तो ऐसे हिंदु जो पीछे छूट गए हैं, जिनका कोई कसूर नहीं है, जिनका केवल और केवल एक नाथ है भारत, जिनकी एक ही दृष्टी है भारत, वो उनके विश्य में कुछ बोले कहे. और वो उत्तरदाई तो अगर सब इससे प्रिंट चुछा लेते हैं, जिनका कोई उत्तरदाई भारत को यह उत्तरदाई बले नपड़ेगा. इसमें मुझे कोई शंका नहीं देगा. आपका क्या विचार है खालिस्तान के लिगातार आधार पहुंचाता है? खालिस्तान जो बार-बार चोट कर रहा है हिंदू भारत में, तो उनके प्रती आपके क्या विचार है और उनको कैसे टेटल कड़ेगी पार्टी? खालिस्तान जो समस्या है उसके दो आयाम है. तो जो पाकिस्तान के समर्थन से चलाया जा रहा च्छद मुद्ध है. और दूसरा, जो हमारे सिख भाई बहन है, उनके मन में, जो भाववेश में, क्रोध में, एक द्वेश पैदा हो गया है. समवाद विहिंता की स्थी में वो द्वेश आया है. उसका निगाकरन को. मेरा ये मानना है कि हमारा सिख भुदाए हमारे भाई बहन है, हमारे गुरुवों की परंपरा से हैं और वो उस परंपरा से हैं जो गुरुओं ने हमारे ही लिए श्कापिटी. हमारी रक्षा के लिए, हमारे पुन और उत्थान के लिए तो समभाद के मात्म से हमें जहां तक सम्भव हो पुनह अपना सामन्जस से बिठाना पड़ेगा इस समधाय के साथ और जहां तक खालिसता की बात है उसके साथ कोई भी समझोता किसी भी तरहा का रियायत, कोई भी लेन देना, समभावी नहीं कि वो एक राजनेतिक विशुत, राजनेतिक शडियत है और हमारे शत्वों पारा ही हम बनलादा गया है उसके प्रतिस जग रहना है कौन खालिसतानी है और कौन सभोदर है, अपना ठाता है और छिटका हुआ है, समभावी नहींता की स्तिती में पुरानी जो राजनेतिक भूले हुई है, तशासनिक निरने हुए है कटू अनुभव है, उस कारण से जो वेश ग्रस्त है तो इसमें अपना विवेक प्रयोग करते हुए हमें साथ लेके चलना चाला है और समभाद के लिए बहुत आवश्यत है कि हम इसकी प्रिष्टुकोमी को अच्छा उनके आस्था को, उनके ग्रंथों को पढ़ें और उनके ग्रंथों में जो समर्वय और सामंजसे के सूत्र हैं उन्हें उनसे अवगत कराएं देखिए, सबसे बड़ा जो है अवराज हुआ भूल हुए उनके हमने इस content को इस पूरे narrative को contest नहीं किया कि सिख हिंदू नहीं है, सिख एक अलग राष्ट्र है और सिखों को अपनी अलग भूमी अलग राष्ट्र चाहिए क्योंकि सिख हिंदू नहीं है, सिख का हिंदू के साथ कोई लेना देना नहीं है ये जो narrative था, इसका content analysis और इसका rebuttal टाइम पर किसी नहीं किया लाब मिला ही नहीं, क्योंकि वो था ही नहीं, तो इनको एक ही कहानी सुनाई पढ़ाई जाती रही जो दिमाग में बस गई, अब शुरू करना है, चाहे कितना ही कठिन काम हो, लेकिन काम तो वहीं से शुरू होगा कि एक counter narrative, जो fact based हो, logic based हो, और compassionate हो, उनको अपना मान कर हो, केवल एक भहस जीतने की दंब में नहो, उस sensitivity के साथ इसमें आगे जाना पड़ेगा, वरना शत्रू हमारी बाजू काट के ले जाएगा, वो यही प्रयास कर रहा है, और यह हमारी बाजू है, यह आपको और मुझे मानना चाहिए, बस. यह हमें यह डिमांड भी रखनी पड़ेगी, जो कश्मीरी हिंदू का जुनोसाइड हुआ है, उसको डॉकिनेंट करने के लिए, उसको डॉकिनेंट करने के लिए, नयादिशों की तमीटी बने, और वो उसे डॉकुमेंट करे, एविड़स के साथ, और क्या एक स्पेशल टास्क पोर्स नहीं करना क्या है, जो अभी भी कश्मीरी हिंदू 5,000 हिंदू की हक्टा की F.I.R. ले, पच्चीस हजार मातमगली नहीं के अत्याचान, 7,000 हिंदू के विस्थापर के F.I.R. ले, और उसको खांसी के तक्सित पहुंचाने के लिए, स्पेशल टास स्पोर्स को, तीसरा, क्या कश्मीरी हिंदू को के लिए, अलग से होपलैंड या, अलग से कॉल्टिक पाथ को, और आखरी, क्या कश्मीरी हिंदू होने के लिए, हम आपसे या पेक्शा करें, कि आप बंगाल के हिंदू को भी अपनी व्यथा से, अनुभाव से, जो सीखा ह उसके लिए एकम सनातन की और से कुछ अंडरस्टेंडिंग, कुछ सूचनाएं और क्या करना चाहिए ये बताएं जी देखिए ये ये बिल्कुल करणिय विशय है इसके चार चरण है देखिए व्यवस्था के इस तरपर यदि आप चाहते हैं न्यायले के माध्यम से, प्रशासन के माध्यम से या गैर प्रशासनिक संस्थाओं के माध्यम से हम क्या मांग करें, हमारी क्या प्रात्मिकता हो तो वो इस क्रम में मैं आपको बताना चाहूँ था, ये चार बातें हैं जो करनी हैं, इसके बिना जो कुछ भी तर्किया जाए या कहा जाए वो अधूरा है अपर यापने, वो चार बिंदू क्या है, पहला बिंदू है कि कश्मीर में जो हुआ, उसे हिंदू संहार, हिंदू विद्ध्वन्स, जेनोसाइड, ऐसा स्वीकार किया जाए, जब तक आप इसे नहीं मानेंगे, किसी एक समुदाय का वहां से समूल नाश करके, विस्थापन कर दिया जाए, हत्या और बलातकार और सामुहिक संहार करके, उसको वहां से हटा दिया जाए, भगा दिया जाए, ये जेनोसाइट की श्रेनी में आता है सेंक्तराश्व संग ने जो 1948 का जेनोसाइट प्रिवेंशन एंड पनिश्मेंट कंवेंशन घोषना की थी जिसका भारत सिक्टेटरी है उसकी डेफिनेशन में जो चार या पांच उसके बिंदू है उसमें पांच में से चार बिंदूओं को ये मीट करता है इनकी पुष्टी करता है जो कश्मीर में हुआ पांच में जो उसका बिंदू है वो ये है कि जब समुदाए के बच्चे उनसे च्छीन दिये जाए ताकि उनकी अभिवर्ध ही आगे रुप जाए वो हमारे साथ नहीं हुआ बाकि चारों चीजे हुए कि सामुहिक रूप से मारा गया हमारे वहां जीविका के श्रोथ हम से च्छीन दिये गए हमको अपनी जमीनों से उखाड़ करके फेंक दिया गया और एक और है हां हमारी वहां पर जो डिमोग्रफी थी उसको डिस्ट्रॉइ किया गया उसको ये वहां सस्टेनेबिलिटी इंपॉसिबल कर दी गयी तो ये जैनोसाइट की संग्या में इसमें से एक भी अगर हम पॉइंट मीट करते हैं तो जैनोसाइट माना जाता है दूसरा बिंदू है कि जिन्हों ने ये किया जो इसके दोशी है उन पर मुकदमा चले उनका दोश सिद्ध हो और उनको इसका दंड मिले यानि जस्टिस जब तक न्याय नहीं होगा केवल इसकी पुष्टी कर देना पर्याप्त नहीं है जैसे ही आप इसकी पुष्टी करते हैं ये आप पर उत्तरताइब को आता है कि अब आप मियाइब मिल्या करें एक ट्राइब्यूनल बनाएं अब उसके लिए ट्राइब्यूनल की आवशक्ता इसलिए है क्योंकि ये United Nations का Genocide Convention ही खुद कहता है कि जो Peace Time Criminal Justice System होता है वो Genocide के Crimes के साथ डील नहीं कर सकता उसके लिए जो साक्ष के स्टैंडर्ड्स होते हैं Procedural Standards होते हैं Punishment के स्टैंडर्स होते हैं वो One-to-one Murder, One-to-one Burglary, One-to-one Rape इन Crimes के साथ डील करने वाले सिस्टम उसके लिए परियापत नहीं है क्योंकि ये एक सामुहिक अपराद है पूरी समाज के साथ होता है तो इसके लिए एक नई नयाईक प्रक्रिया की आविशक्ता है और भारतीय संसद ने जब अनुमोधन किया इस श्रीटिका 1959 में 1959 में भारत की संसद ने ratify किया Genocide Convention को तो भारतीय संसद पर यह उत्तरदाइत्वा आया कि वो अपनी दंड प्रक्रिया में अपनी नयाय प्रक्रिया में जिसको प्रोसीजर Criminal Procedure Code और Penal Code कहते हैं उसमें Genocide की Prevention और Punishment के प्रावधान परिभाशित करे, एक प्रोसीजर एडॉप्ट करे, आज साट साल से जादा हो गए हैं, भारतिय संसद ने अपने इस उत्तरदाइतों को नहीं निभाया है, भारतिय दंड संहिता में, न्याय संहिता में, प्रक्रिया संहिता में, इसका कोई प्रावधान नहीं ह कि ट्राइबिउनल कैसे बनेगा, एविडिन्स एक्ट कैसे उसमें क्या परिवर्तन आएंगे, पनिश्मेंट्स क्या होंगी, यह सब कुछ नहीं है, डॉक्टिमेंटेशन कैसे होगा, कितने समय में प्रत्रिया पूरी होगी, डिफेंस के पास क्या आप्शन होंगे, यह कोई प्रोविजन नहीं है, अब पर्लिमेंट एस बीटिंग इस आप्लिगेशन्स तो नियाए जो है वो दूसरा बिंदू है, तीसरा बिंदू है, कि कश्मीर में हम लोगों को जब विस्थापित किया गया, तो लोग कहते थे कि साहब क्या करें, कुछ बंदूख वाले आए, हम को भी डर लगता था, हम क्या करते हैं, वहां के जो स्थानिय मुसल्मान हैं, उनका ये, उनकी सफाई है कि साहब, आए थे हाँ कुछ, हजार-दोहजार बंदूख वाले रहे होंगे, पांच हजार रहे होंगे, लेकिन उनके सामने जितने आप घवराते थे, हम भी घवराते थे, हम क्या कर सकते थे, बिल्कुल ठीक बात है जी, लेकिन हमारे निकाले जाने के बाद जमीने खा गए, दुकान खड़प कर गए, हमारे मवेशी ले गए, हमारे व्यापार चीन दिये, ये बंदूख वाले नहीं थे, वो हमारे आसपडोस में रहने वाले लोग थे, वो आज भी उन संपत्तियों पर हक जमाए बैठे हैं, चल संपत्ति तो खेर छूटी गई, जो अचल संपत्ति है, उस पर आज भी वो जमे हुए हैं, और वो बेनिफिशरीज हैं हमारे जनोसाइड के, और जब तक ऐसे बेनिफिशरीज बने रहेंगे, फ्यूचर में किसी जनोसाइड को करने का इंसेंटिव भी बना रहेगा, उनको पता है कि ये लाब का, मुनाफे का सौदा है, मारो, भगाओ, और लूट लो, तो आप उस सारी अचल संपत्ति को वापिस लें, इसके लिए कानून बनाएं, ये तीसरा स्टेप है, ताकि फ्यूचर जनोसाइड को प्रिवेंट किया जा सके, उसके लिए एक एक एग्जांपल हो, कि साब इस दोसंट पे, तो किल and to eliminate an entire community, turn it into a mass exodus, and then usurp their belongings. It is not a paying proposition. This has to be set as an example. तो ये तीसरा बिंदू है, जो सरकार को करना चाहिए. और चौथा बिंदू है, reversal of this genocide. कि जनोसाइड को आपने address नहीं किया है, जब तक survivors को आप पुनर स्थापित न करें, और वहाँ पुनर स्थापित करने के लिए, आप तो दुनिया भर में चकबंदी करते फिरते हैं ना, जहाँ छोटे-छोटे खेत हैं, उनको एक जज़ार कर दो. हमारी सारी संपत्यों को इकठ्छा करके, हमें हमारा पनुन कश्मीर देंगे. अब हम छितरा के नहीं रहेंगे, ताके हमारी गर्दन उनके हाथ में आए उनको जब चाहें मरोड लेंगे, ताके अपनी सुरक्षा कर सकें, और अपना काम, अपना जीवन स्वैन चला सकें. निर्भरता नहीं हो. किसी भी तरह की आशन का मुक्त हो. तो इसके लिए कश्मीर में हमें हमारा, और उसके लिए हमारा एक दल है पनुन कश्मीर, वो संगर्शरत है और उसका एक व्यापक, जिसे हम कह सकते हैं कि हमारा एक एजेंडा है, या हमारा एक चार्टर है, जिसको हम मार्ग दर्शन कहते हैं. उस मार्ग दर्शन में हमने पनुन कश्मीर की सीमाएं परिभाशित की हैं और उस पर सरकार हमारे इस प्रामानिक संगठन से बात करें और हमी हमारा पनुन कश्मीर लेके दें क्योंकि वो हमारा अधिकार है तो जब तक ये चारों स्टेप नहीं हो जाते हैं तब तक अभी तो एक भी नहीं हुआ है इस बात को तो पी ही गए है पूरी तरह तो कश्मीर के विशह में स्पेसिफिकली ये कुल मिलाके एक परिद्रश्य है जो हम विवस्था के सामने बार बार रखते आए हैं और इसकी अभेलना होती रही है उपेक्षा होती रही है बाकी रही बात के बंगाल के हिंदू को हम कैसे सिखा सकते हैं बंगाल तो खुद धोग रहा है भुगत रहा है और आज के युग में सूचना और प्रसार के युद्व में उन्हें बहुत कुछ मालूम भी है और इसके लिए और कुछ भी लगेगा तो मेरे साथ ही हम सब लोग कत्पर हैं, ये तो कोई बात ही नहीं है, हम व्यापक हिंदू समाज की बात कर रहे हैं, कश्मीर में जो हुआ वो कश्मीरी हिंदूों के साथ नहीं हुआ, वो हिंदूों के साथ हुआ, कश्मीर में हिंदूों के साथ हुआ बंगाल में हिंदूों के साथ हो रहा है केरल में हिंदूों के साथ हो रहा है तो ये कश्मीरी हिंदूों की आपदा नहीं है ये हिंदूों की आपदा है जो कश्मीर में आज हुई है कश्मीर में तीस साल पहले हुई है बंगाल में आज हो रही है केरल में आज हो रही है उत्ता प्रदेश में भी छुट-पुट होने शुरू हो गई है बिहार में शुरू हो गई है और भगवान न करे महराश्र में गुजरात में भठकल करनाटका में आंधरा में देलंगाना में उडिसा में ईश्वर न करे होने के कजार पर है यह हिंदूओं की प्रब्लम है कश्मीरी हिंदूओं की प्रब्लम नहीं और मैं बार-बार कहता आया हूँ कि हमारे साथ को जो हो गया वो तो अब उसका क्या होगा मुझे नहीं मालूम लेकिन और जगा नहो कम से कम इसकी तैयारी तो करें अगर ये तैयारी भी नहीं होगी तो फिर हम बचने लाएक अपने आपको कैसे कहें किस आधार पर हम कहें कि हमें इस दुनिया में बचना चाहिए अपनी पहचान के साथ यदि हम इतना भी न करता हूँ मैं यही कहना चाहता हूँ क्यूकि सपेस बड़ी लंभी चल रही है सुशिल जी भी पूरे अपने कालियों में प्यास होते हैं तो इसको इकड़म सटशिप्ट में थोड़ा पूरा करने का परायाज करते हैं क्यूकि सुशिल जी एकना प्रे चिन से में समक्atyशन कर रहे हैं कि आप फिर से हमारे स्पेसिस में आए आप से स्तक्षात करने के लिए लोग बहुत ही ज़्यादा है वो चाहते हैं कि आप और भी ऐसे केस्ट ले तो हम फिर से कुछना को सुषिल जी से एक बात्चीत करके अरेंज करने का प्रयास करेंगे और आप लोग जूर सकते हैं अभ आपके क्विस्चंस और आंसर से फो प्लीज करें राजेंदर सीच जी का कोई प्रस्टन या कि उनका तो परमेंट ही होगा तो आजेंदर जी आप फिर भरत भाई गीटा जी नामे किना अंकिता जी एंद फिर मनुद में पर बहुत बहुत लंबा नहीं अगर भूप सके त जो प्रस्टन नहीं करें तो जैसे हमारी हिंदूों के साथ जो बारदात हुई हैं कहीं भी जैसे जाएंड के हो या अधर स्टेट में भी कुछ जगाओं पे हुई हैं तो जादा तर महीला और बच्चों के साथ जादा दुरगत नहीं और सबसे जादा मतलब क्यूंकि यह हैं सक्चम होते तो इनको जल्दी से कभजा लिया जाता है तो महीला को इसमें अपनी क्या भागीदारी निवानी चाहिए कि वह फुद भी इतनी सक्चम बने कि अगर उनके परविबार के फुरुस लोग जगर रहे हैं लड़ रहें अपनी बचाने के अपने बचाव के ल जबता है तो इसके लिए क्या कदम तो आपको कि मत उत्रकलब होती है तो इसके लिए चैकात चाहिए मस्चैना जो१ी को सफूक्त कुधार उकले श्य॥े तो उनको मतलब कैसे बोल्ड बनाया जाए इस चीज के लिए नहीं अभी लॉयर और तो ऐसे बन चुके है कि वो यानि वो रूप से तो पूरा था सहाई सा ले सकते उसमें तो कोई इस्यू नहीं है बर यह अप्रोपेट वेशन भी लगता अभी के जो चल रहा है अभी के जो सवाल है सूष्इन जी कि माता-भगीनियों पर या बच्छों पर सबसे जादा जहां कर खोते है ज्यादा होते हैं बहूटाre कुछ प्रूरोशों के नुन निभा सकती है ऐसा उनका परशमें आ है the day Сबसे पहली जो आवक्ष्टा एं वह है बोध की, संकट बोध की, शत्रु बोध की, आत्म बोध की हम कौन हैं, हमारे साथ क्या हुआ है, वो किसमे किया है ये सब जानना बहुत आविश्यक है और आज हमारी माताएं, बेहने, बच्चे इस बोध से परिचित नहीं है अगर वो आज भी स्टार प्लस पर साथ बहु का सीरियल जैसी अफीम चाट रहे हैं उनकी बात क्या करें, हमारे पुरुष आईपियल में और सिनेमा में जुटे हुए हैं ग्लैमर में जुटे हुए हैं, वाटसाइप गृप्स में लतीफे बेज रहे हैं तो उस बोध की अभाव में हम कुछ भी नहीं कर पाएंगे और अवेरनेस जो है, वो हाफ प्रिपेर्डनेस है फिर आपके पास अपना विवेक, अपने साधन, अपना सामर्थ क्या है इसका आप आखलन करते हुए अपना निर्ने ले सकते हैं लेकिन जब बोध ही नहीं है उसकी जानकारी ही नहीं है, उसके आयाम, उसकी व्यापक्ता के बारे में कोई सूचना ही नहीं है तो फिर आपको कोई चम्मच में तैयारी रखे नहीं दे पाएगा तो सबसे पहला काम है कि इसके प्रती चेतना, बोध, जानकारी, तर्क, तथ्य ये आपके पास भूम और नहीं है तो उसको जुटाने के लिए एक व्यग्रता हो उसके समवाद में शामिल होने के लिए ततपरता हो, के लिए समय निकालें, उसको प्रात्मिक्ता दें स्वयम भी परिचित हो और अपने परिवेश में अन्यो को भी इससे परिचित कराएं और विचार करें कि हमारी परिस्टितियों में हमारी ख्षमताओं के अनुसार हमारे विवेग के अनुसार हम क्या कर सकते हैं यह तैयारी अपने से पूछें अपने आसपास जो और प्रबुध्य वक्ती हैं उनको चर्चा में शामिल करके उनसे पूछें मिलकर स्थानी उसे संगठित हों अकेले अकेले नहीं कर पाईं तो यह एक प्रक्रिया बोज से शुरू होती है चैतने से शुरू होती है तो हमारी माताएं घर में बच्चों के साथ पुरुशों के साथ महिला मंदल में समाज के साथ आसफ़रोस में इसके उपर जा करें अन्य फिजूल यहां से जब शुरुवात होगी तो उसका एक domino effect होगा और उसमें से अपने आप हल निकलेंगे लेकिन यह प्रक्रिया शुरू होनी चाहिए विमर्ष शुरू होना चाहिए वो अभी नदारत है उसका नितान का भाव है यह मेरा मानना जी जी सशेल जी गितारानी जी देखिए हमारे हिंदू धर्म में जैसे देवी का स्वरूप लक्षमी भी होता है सरस्वती भी होता है माशारदा भी होता है उसी तरीके से दुर्गा भी होता है काली भी होता है चंडिका भी होता है जिन मात्र शक्ति का स्वभाव है उनको और खास करके नए एंस्टर हमारी भगिनियों को स्वसवरक्षन की कलाई छोटी छुरी का तलवार लट्थ भी सिखानी चाहिए ताकि वे स्वयम का और अपने परिवार का रक्षन कर सके उसकी भी विवस्था हो सकती है और जरूर को कश्ट कहां से मिल रहा है व्यवस्था में आपने हिंदूों ने एक जुट होकर सब्सक्राइब कर दिया ना पहले तो हमी पर दोश था कि हिंदू के पास राजनेतिक समझ नहीं है संगठित नहीं है जाचियों में बटा है इधर उधर लुभावनों में वोट दे देता है कभी शकल देखकर कभी पार्टी देखकर कभी सरनेम देखकर कभी दारू लेकर तो हिंदू के पास राजनेतिक समझ नहीं तो इसलिए तूटी फूटी लंगडी रुली सरकारें आती हैं अब जब भारत में मुसल्मान के पास वोट नहीं वीटो था ये एक धारना बन गई थी उसके वोट के बिना सरकार नहीं बन सकती वो चाहिए कि इतना ही छोटा वो वोट है कि हर पार्टी उसके सामने दंडवत है तो इस धारना को ध्वस्त करते हुए संगठे दो बार पूर्ण वहुमत का जनादेश बिना किसी मुसल्मान वोट का मुहताज हुए दिया और उसके बाद भी ठका गया तो अब उसके पास उपाय क्या है गायत्री परिवार की तरह संगठेथ होकर सुभेशाम भजन करे क्या करे जाए इधर श्री श्री जी के प्रवचन सुनने भंडारे में भोजन करने क्या करे पता है इसको संगठित नहीं है राजनितिक संगठ नहीं है अब संगठित भी हो गया राजनितिक संगठ भी दिखा दी सारे समिकरन ध्वस्त करते हुए जाती से उपर उठकर भाशा से प्रदेश के इन सब विशमताओं से उपर उठकर संगठित नहीं हो कर दो बार सक्ता परिवर्टन किया और ठगा मेंसूस कर रहा है तो उसको उसी का उपाए करना चाहिए या किसी अन्य व्याधी का के लाइए ऐसा मेराwny वरना तो रहना आप चांस्क्रृति कि संगत्ञृत्रन भी बना सकते हैं कि हूँ और अजर अंसे इनके उपाए निकलेंगे सुतिक संगाटन होने हमारे गुरु जी इसके विरुद थे उनका मन बिल्कुल नहीं था राजनेतिक संग वो तो जब संग पर प्रतिबंध लगा और राजनेतिक शेत्र में संग की आवाज रखने वाला कोई नहीं था कोई समर्थन में खड़ा होने वाला नहीं था बिलकुल अनात अनुभव कर रहे थे तो उन्होंने का नहीं राजनेतिक शेत्र में भी हमारा काम होना चाहिए तो जब व्याधी राजनेतिक है तो समाधान राजनेतिक होना चाहिए समाधान कोई और थोड़े ही होगा तो यदि व्याधी राजनेतिक नहीं है तो फिर ठीक है कोई और समाधान देख लेते हैं ऐसा मेरा मानना है हो सकता है आपका मत में ठीक से न समझा हो और मुझसे उत्तर देने में भूल भूज़ए तो जवाब आपने दिया बहुत संतोश कूने था और बहुत ही साइज था और मुझे लगता है मनोज भाई 100% सैटिस्फाइ हो गए होंगे अब हम बरत बहें के पास जाएंगे फिर आजेंदर जी के पास जाएंगे और फिर वो सकतों समापन की और जाएंगे हर्दिक जी बहुत देर से वो तबसी पुतर जी का है पुतर जी ने क्वेश्चन और अपना कोमेंट दे लिया है एक लिए शुरू से जूड़े है चुने बरत जी पी सुरू से जूड़े है और पर छोटा रखे एक तम इसको समापनी जोरी ले जा रहे है तो बरत भाई फिर राजिंगर भाई फिर मनोज भाई अथा सोचल मीडिया में एक पार्टिकुलर ऐसा गुरूप है जिसकी तरफ डॉक्टर साब ने भी सारा किया कि वो लोग जो है अभी मतलब जायसे है कि अपने सीनियर को कदर नहीं करें और जो वाके हिंदुवादी हैं उनको वो लोग टार्गेट कर रहे हैं और सिम्रली जब खलबली है बहुत जोर की तो और वो कुछ भी अनाब सनाब बोल रहे हैं या लिख रहे हैं सोचल मीडिया पर तो ऐसे लोगों कैसे काउंटर किया जाते हैं प्रसन एक और इसी में जुड़ावाई उन्हीं में से कुछ लोग ऐसे हैं स्पेस के अंदर हिंदु बन की ही आत सुचली बहुत भाई का क्वेशन है कि सोचल मीडिया में अन्य जगाव में जब से पाइटी की कोश्रा होना हो और सब शुरू हुआ है तब से लोगों का दूसरी पाइटी वालों का अब्यूजिव बिहेवियर है परसनल आटेक कर रहे हैं यहां तक कि इस ग्रूप में भ प्रत्याशिक नहीं है लेकिन हमें इसको जानते समझते हुए तैयारी के साथ इसका बहुत सहज होकर उत्तर देना है हमें क्रोधित नहीं होना है हमें अवांचनिय पतिक्रिया नहीं देनी है यह इस बात का प्रमान है कि आपके आने का असर हो रहा है यदि आपके आने से कोई फर्क नहीं पड़ता तो यह रोते गाते नहीं क्यूंकि ये असहज हो रहे हैं तो ये प्रमान है कि आपके आने से कुछ प्रभाव परिस्थितियों पर पढ़ेगा और इससे हम प्रतिक्रिया और आलोचना जो है वह प्रमान है कि आपके आने का प्रभाव अच्छा पढ़ रहा है लेकिन हम तार्किक रहें तथ्यपरक रहें और धेय निश्च रहें किसी के प्रती द्वेश न पाले नेरा इतना ही मान्दा आगे बढ़ते हैं राजिंदर सब के पास क्योंकि राजिंदर सब लंबे समझ से जोड़े हो और शमा किजेगा अज सुषिल जी के लिए स्पेशल डे था तो राजिंदर सब बुलने का समय नहीं प्राप्त हुआ इसलिए मैं शमा परती हूँ बट आप भी समझे मेरी भी चार-पांच गंटे होगे स्पेस चलाते हुए और मजबूरिया रहते हैं काफी प्रेशर में रहता हूँ क्योंकि DM भी बहुत आ रहा है कहीं WhatsApp मेसेज आ रहा है कहीं यह भी हैंडल करना पड़ रहा है और G1 के कारिया भी साथ-साथ में कर रहा हूँ तो अगर मेरी कोई और इनी कीज़ों के बाद चेब आगे बिनने का किल्च्रा शुरू हुआ तो उसके मतलब किस तरह से सचीमती का सजाव से होँगा और उसकी मैटो एक जित्रमों का जनरल पेक्ष्टी में इसे तवाल कर रहा हूँ पहले तो किसमित के पांच के लाज लोगों का सीधा सीध इस पूरे कल्चर को समाप्त कर दी अगया जिसकी चक्षा मेडिया जोगों ने कभी निंगी पेक्षा उसके बाद जिमों का डेमोग्रेटिक इंडिजन्स जो मलस्तों को चैलेंज के साथ कोस्ट के अंदर क्या हर सीथ के अंदर लरके वह साजी तीजे सामने आई उसको डि कि आखे विथ। वंटेवियों के कीज़ों को किस दे आगया बरने ऐगया कि मैं ने लिए इसकी तो पॉत बढ़े लेबल पे लोगों ने काम किया है बुःत तो इसे काम किहें इस से ऐख शर्तर वैं मैं से मुस्त उस्तीट कूजिए जानना चाहिका के यागर किस तरह से कर दो आगे क्या है आपको पूंचिस रखेंक है कि जो हिंडु बाइट कर दीया गया और आगे जाके अज़ हिंडु क्या कर दिया चएगी पैंडियों क्या कर दिया जाहिए पर इस परिस्थित को सरी करने के लिए जो देमोग्राफिय इंवेंजर हो गया है इसको पर इस जर्नल सेक्रेटेरियों की एकमसनादम भारत है तो आपकी जो वैल्यूएबल एडवाइज होगी वो भी बहुत मैटर करती इस विशे में नहीं इसी प्रश्न का मैंने अभी उत्तर दिया था विस्तार से वो जो चार बिंदू मैंने गिनाए हमें व्यवस्था से जो अपेक्षा है वो इन ही चार बिंदूं पर है तो मेरा ये मानना है कि वहाँ जो जैनोसाइड हुआ जातिये विद्वन्स हुआ उसको मान्यता मिले उसकी पुष्टी हो सरकार उसे स्विकार करे सरकार हमें माइगरंट कहती है माइगरंट याने प्रवासी याने जो अपनी इच्छा से चले आएं सरकार मानती ही नहीं है कि वहाँ हमारा जातिये विद्वन्स हुआ हमारा समूल नाश किया गया तो सबसे पहला बिंदू है कि इसकी पुष्टी हो इसको स्विकारता मिले सरकार की ओर से कैसा हुआ दूसरा बिंदू है कि उसके जो अपराधी है उन पर न्याय प्रक्रिया से दोश सिद्ध हो और उन्हें इसका दंड मिले यानि जो पीड़ित है जो इससे बचे हैं उन्हें न्याय मिले यह बहुत आवश्यक है एक बार आप अपराध स्विकार करें तो फिर अपराध के लिए न्याय की स्विक्रिया भी हो न्याय हो तीसरा है कि केवल जातिय संभार ही नहीं हुआ वहां इसके लाभारती है जो हमारे घरों, मकानों, दुकानों, खेतों, बागानों में खुश गए व्यापारों में खुश गए जब तक ये कबजा बरतरार है और ये उसका लाभ रे रहे हैं तब तक भविश्य में भी ऐसे जातिय संभार करने के लिए एक इंसेंटिव बना रहेगा तो एक ऐसा उधारन बने कि जातिय संभार फाइदे का सौदा नहीं है इसलिए वो सारी संपती इन लुटेरों से वापिस ली जाए हमारे जमीन, हमारे मकान, हमारे दुकान, हमारे बागान, हमारे खेट कम से कम जो अचल संपत्य है चल संपत्य तो वो लूट के ले गए उसकी बरामदी नहीं हो सकती तो अचल संपत्य है वो कानून बना कर वापस छीनी जाए और चौथा हम जो विस्थापित हैं निश्कासित हैं जाती है वित्वन्स के कारण हमारी पुनर स्थापना कश्मीर में हो हमें कश्मीर में हमारा हिस्सा मिले कश्मीर को दो भागों में बांटा जाए एक पीड़तों के लिए हो जहां वो जाकर पुनह एक समुदाय के रूप में अपना जीवन अस्त्युति का अपने परिवेश मान कर सकें अपने बचा सकें इन चार इसी क्रम में इन चार चर्णों में इसका निदान संभव है और इसमें एक अंतर निहित सकते ये है कि ऐसा कभी पुनह ना हो इसकी समुचित विवस्था हो जम लोटें वो इस गारंटी और इस पुखता सुरक्षा के साथ लोटें जो एक स्टेट अपने उपर रिस्पंसिबिलिटी लेता है इसको United Nations की Genocide Convention में एक शब्द दिया गया है गरिफॉलमा ये फ्रेंज शब्द है गरिफॉलमा रिफॉलमेंट याने repetition of genocide नहो रिफॉलमा नहो ये राज सुनिश्च करें तो ये एक basic primary fundamental need है इसके ऊपर और जो कुछ होना है वो अलग बात है लेकिन ये primarily किया जाए इसकी obligation है हमारी सरकार पर हमारे नेत्रत पर हमारी सरकार पर हमारे एक उत्तरदाई तो है जिम्मेवारी है और इस जिम्मेवारी से बचना एक बहुत बड़ा पाप और अपराद है जो ये विवस्था पिछले 33 वर्षों से लगातार कर रही है राजंदर जी की कॉमेंट थी कि इसके आपके बक्तर देने मंदीरों का करते हैं जो मंदीरों का विद्वन्स हुआ है उसको हम कैसे रिकर्श्रक करेंगे और वही जो हमारा उज्वल इतिहास था वो पूरा स्थापित करने का प्रयास करेंगे देखिए मैं आपको एक बात बताओं कि मंदिर जहां भक्त होता है वो वहां मंदिर बना लेता है हमारा विस्थापन हुआ निश्कासन हुआ हम जहां जहां गए हमने अपने वहां मंदिर पुनर निर्मित कर लिए है आप कश्मीर में वो मंदिर निर्मान करेंगे और उसके भक्त हो तो उन मंदिरों को क्या हश्र होगा तो मंदिर तो हम बना लेंगे जब हम वहां जाएंगे रहने तो हम उन मंदिरों का पुनर निर्मान कर लेंगे हम अपने मकान हस्पताल दुकान स्कूल गलियां बाजार बनाएंगे ना शम्शान भी बनाएंगे मंदिर भी बनाएंगे वो सब हमारे परिवेश का हिस्सा है उसको किसी ने हमें बताने की आवशक्ता नहीं है लेकिन वो सब पीछे छूट जाता है जब उसके आधार वुद्स तंभ गायब होते हैं स्टेट की गारंटी नहीं है सिक्यूरिटी नहीं है और चार्ट रहे हैं आप उन लो इधर उधर आप एक मंदिर बना देते हैं फिर सरकार का ज४न जोना बजाती है पूरे दुनिया में यह जतलाने के लिए कि स्थितियां समान नहीं होगी अब हुद्धिямogo मंदिर बन रहे हैं उन में घंटे बज रहे हैं उन में पूजह हो रही है ना है वो तो आपने किया नहीं और एक मंदिर बना कर या पंदरा अगस्त को लाल चौक से जन्मस्टमी की जहाकी निकाल कर और उसकी क्लिप पूरी दुनिया में फैला कर आप ये जतलाना चाह रहे हैं कि स्थितियां सामाने हो गई हैं तो ये एक राजनेतिक चल है आप पंदरा अगस्त को शिकारों पर तिरंगे बांध कर गलीों में डंडों पर तिरंगे टांग कर आप देश भर में एक विडियो क्लिप क्या कश्मीर में कभी ऐसा देखा था आपने गली-गली तिरंगा है जन्मस्टमी की जहाकी निकल रही है ये कहके आप एक भ्रम पैदा कर रहे हैं कि कश्मीर में पुरा प्रपंच लाता है और इसकी लाज किसी को नहीं आती इस पर किसी को शर्म नहीं आती जो यह प्रपंच का ढोल पीटते हैं इस लिए मुझे मुझे मंदिर वो प्रात्मिकता नहीं लगते मंदिर के लिए जो आधार बूत आविश रखता है वो आप कीजिए मंदिर हम खुद कर लेंगे जी उसके लिए हमें किसी की मदद की दहूरत नहीं है मंदिर हमने उन शिवरों में बना लिये थे मंदिर हमारे साथ साथ है मंदिर हम कर लेंगे सरकार को जो चार काम करने है वो यह करे दन्यवाद सुचिजी हिंदू समाज आज भी सक्षम है यह सब कार्यों करने के लिए तो आप सभी का धन्यवाद जुडने के लिए तो आज बन करते हैं फिर से सुषी जी कहीं नहीं जा रहे हैं आप इस आएंगे एक बार संपल सुपर स्थापित हो गया है और मैं उनका रिव्यू भी लूँगा कि स्पेस में उनके आने के बाद उनको कितना पसंद है नहीं आ रखे हैं और उसके साथ रईशी जुन के लिंक भी रखिए आप लोग अपना पूनता सयोग दे और हिंदू राष्ट की और अग्रेसर होने की बुमीता में आप अपना सयोग करें इसी के साथ मैं यह स्पेस में करूंगा और हार्दिक जी हम एक बार आपका भी आभार मान करना चाहते हैं कि आपने हम सबके आदर्ष सुषिल जी पंडिता को बुलाया बहुत अच्छा सेशन किया है आपको समाज की बाद जी को और एकम सनातन भारत को बहुत-बहुत शुबकामनाएं आगे में सुषिल जी को एड़ोकेट अंकुर जी को अवश्य बुलाएं आपका बहुत-बहुत आभार जेश्री रांग और लोग ज्यादा-ज्यादा जुड़े हो ज्यादा-ज्यादा हर प्लैक्फरम पे सपोर्ट करें उन ग्राउंड और सोच्छल मीडिया और जहां भी हो सकते हैं और तन्मन धंसे जैसे भी आप सहायता करपाएं वैसे आप के साथ जुड़के सहायता करें और आप सभी का धन्यवाद बहुत अच्छी ओडियंस रही बहुत अच्छे स्पीकर्स रहे बहुत अच्छे क्विश्चन्स आए और मैं मानता हूं कि सुषिल जी ने जितने भी प्रश्णों का उत्तर दिया वो बहुत ही सचोड था और हम सब भी एगरी करते हैं उनकी जवाबों से तो इसी के साथ हम विदान लेते हैं आप सभी का धन्यवाद जैशी नाम हराय महादेव जै माता जी